आगे बढ़ रहा है। आज जिन शख्सियतों के माध्यम से, जिन हस्तियों के माध्यम से ये बड़ा और भव्य मंच सजेगा, उनके मुख से निकला हुआ एक एक शब्द, उनकी मुखारबिंद से निकली हुई भाषा हम सभी के न केवल हौसला अफजाई करेगी, बल्कि समाज को एक नई दिशा और दशा देने का काम भी करेगी। पीछे लिखा हुआ है, खेत किस्मत जेली जेवर हल हथियार, कलम कंप्यूटर किताब हमारे नए औजार। हमने खेत को किस्मत माना है, जेड़ी हमारे जेवर की तरह रही है, हल हमेशा से हमारा हथियार रहा है, और आज की युवा पीढ़ी ने कलम कंप्यूटर और किताब के माध्यम से ये नए औजार हाथ में ले लिए हैं। और इन दोनों चीजों का जब मणिकांचन संयोग होगा तो ये सोने पे सुहागा जैसा होगा। इस कार्यक्रम की तैयारियों को लेकर के एक दिन जब हम लोग पूज्य स्वामी सुवेदानंद जी महाराज के पास बैठे थे, आपने एक बड़ी चिंता जाहिर की। आप जब तमाम महानुभावों का उद्बोधन इस मंच के माध्यम से सुनेंगे, हर आदमी की पीड़ा एक जैसी है, हर आदमी का दर्द एक जैसा है, हर आदमी की भाषा अलग अलग हो सकती है। आइए आज उस दर्द को दवा तक हम इस कार्यक्रम के माध्यम से पहुंचाएं। कुछ ही देर बाद में इस मंच की शोभा बढ़ाने वाले वो तमाम महानुभाव हमारे बीच मौजूद रहेंगे और उसके बाद इस कार्यक्रम का विधिवत मंगल आगाज हम करना चाहेंगे। क्योंकि यह बड़ी संख्या में युवा शक्ति मौजूद है और मैं अक्सर ये कहता हूं कि जिधर जवानी चलती है उधर जमाना चलता है। मुझे यह भी कहते हुए गर्व है कि जाट समाज की जवानी सही दिशा में चल रही है और इस कार्यक्रम के बाद उसे एक दिशा और मिलने वाली है। मित्रों, तेजाजी महाराज जब इस दुनिया को छोड़ करके गए उस समय उनकी उम्र महज उनतीस वर्ष थी। मात्र उनतीस वर्ष की उम्र में उस आदमी की सोच देखिए, न अपनी जात की न अपनी पात की, उस लाछा गुजरी की गायों को बचाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। एक मूक जानवर सांप को दिए हुए वचन को निभाने के लिए अपने जीवन की यह लीला को समाप्त करवा लिया। मुझे ऐसा लगता है कि वचन का ऐसा कोई पक्का हो सकता है तो वो किसान कौम का बेटा हो सकता है, वो जाट समाज का बेटा हो सकता है। हमें हमारे इस समाज के गौरव के ऊपर, लोक देवता तेजाजी महाराज के ऊपर, सत्य न्याय और गाय के देवता तेजाजी महाराज के ऊपर गर्व है। हमारा ऐसा भी मानना है, कार्यक्रम के बाद जब आप यहां से प्रस्थान करेंगे तो तेजाजी महाराज की एक बहुत सुंदर मूर्ति आपको मिलेगी। जब आप इस ऑडिटोरियम को छोड़ करके बाहर निकलेंगे, उस मूर्ति को आप अपने घर में रखिएगा, अपने प्रतिष्ठानों में रखिएगा, अपनी गाड़ी में रखिएगा, और जब कभी भी आपका कॉन्फिडेंस कमजोर होने लगे, जब कभी भी आपको सत्य के साथ खड़ा होने का मौका मिले, न्याय के साथ खड़ा होने का मौका मिले, वचनबद्धता के साथ खड़ा होने का मौका मिले और मन थोड़ा बहुत भी अंदर से कमजोर हो तो तेजाजी महाराज का दर्शन करके अपनी मुट्ठियां कस करके खड़े हो जाइए। ये छत्तीस कौमें आपके साथ खड़ी होने के लिए तैयार है।
हमारा सौभाग्य है कि इस कार्यक्रम के आयोजन को लेकर के जब समाज के तमाम सांसदों और विधायकों से परामर्श किया, सबकी अपनी अपनी व्यस्तताएं थी, लेकिन सभी ने कहा आगे पीछे लेट सेट कैसे भी हम पहुंचे, हम उस कार्यक्रम में हमारी उपस्थिति दर्ज करवाएंगे और पूरे दल बल के साथ करवाएंगे। पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज, जो देश की सबसे बड़ी पंचायत, दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के मंदिर, भारत की संसद में सीकर का लगातार दो बार से प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, आपका सहयोग, आपका मार्गदर्शन इस कार्यक्रम में हमें बखूबी मिला है। तेजा सेना के प्रदेश अध्यक्ष भाई श्री राम जी बिजारणिया, तेजा सेना के महामंत्री भाई सचिन जी पिलानिया सहित तेजा सेना की पूरी टीम ने संपूर्ण राजस्थान को इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए नापा था। बाहर रहना, ढाबों का खाना खाना, लेकिन इनने संकल्प लिया कि हम ये कार्यक्रम ऐतिहासिक करके रहेंगे। मैं एक बार पुनः या जितने भी महानुभाव मौजूद हैं, आप राजस्थान के अलग अलग कोनों से चल करके आए हैं, कोई रात को पहुंच गया था, कोई अल सुबह रवाना होकर के आया है। आप सभी के इस कार्यक्रम के बाद में भोजन की व्यवस्था भी रहेगी, इसलिए आप सभी से यह निवेदन भी रहेगा कि आप भोजन करके ही प्रस्थान करें। कार्यक्रम ढाई से तीन घंटे के बीच चलेगा और मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, इस मंच से होने वाला एक एक उद्बोधन और संबोधन जब आप सुनेंगे तो आपको अपनी कौम का बेटा होने पर गर्व महसूस होगा और आप एक नया संदेश इस मंच के माध्यम से लेकर के जाएंगे। लेकिन मेरा हमेशा से यह भी मानना रहा है, मुझे ध्यान है भारत के उद्योग के भीष्म पितामह धीरूभाई अंबानी को एक बार एक पत्रकार ने पूछा कि अंबानी, आपके कर्म कौशल को देखते हुए, आपकी कर्तव्य निष्ठा को देखते हुए, आपके काम करने की शैली को देखते हुए ऐसा लगता है कि आपका जीवन भागवत गीता से अभिप्रेरित है, क्या आप गीता पढ़ते हैं? मैं ध्यान चाहूंगा आप सभी का। धीरूभाई अंबानी ने कहा कि मित्र, मेरे पास इतना समय तो नहीं रहता कि मैं भागवत गीता पढ़ पाऊं, मैं भागवत गीता पढ़ता तो नहीं हूं, लेकिन मैं भागवत गीता को जीता हूं। इस कार्यक्रम का एक एक शब्द सुनने के बाद उन हिदायतों को, उन बातों को हम अपने जीवन में न केवल उतारेंगे, न केवल सुनेंगे, बल्कि गुनेंगे भी और उनको जीने की कोशिश भी करेंगे। आज से तीन साल पहले सांगलिया में जब कोरोना काल में लोगों ने यह कहा था कि सौ लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, तीन लाख लोगों का विशाल जलसा आप सब लोगों के सहकार और सहयोग से हुआ था। तो उसके बाद संपूर्ण प्रदेश नहीं, पूरे देश में और सात समंदर पार भी यह मैसेज गया था कि जाटों का युवा अगर मुट्ठियां कस करके, बाजू चढ़ा करके कमान कस ले और हमारे ये बुजुर्ग मायत अपनी धोती के पांचे टांग करके उनकी पीठ के ऊपर खड़े हो जाएं, तो दुनिया में ऐसा कोई आयोजन नहीं है जिसको जाट समाज और ये किसान को नहीं कर पाए। आज का ये आयोजन भी उसी प्रेरणा का हिस्सा है।
बहुत बार ऐसा लगता है कि हमारा युवा हमारे मायतों के चरणों में बैठ करके अगर उनकी कही हुई बातों को सुन करके समाज को अगर नई दिशा और दशा देने की ठान ले तो उसके बाद में कुछ भी नामुमकिन नहीं है। तो आइए एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत और सम्मान करना चाहूंगा, अभिनंदन करना चाहूंगा। ये कार्यक्रम सोशल मीडिया के विभिन्न प्लेटफॉर्म्स पर लाइव चल रहा है, इसलिए आप सभी से निवेदन है कि उस लाइव को भी आप शेयर करें अपने मोबाइल के माध्यम से। वीर Teja Sena Rajasthan का पेज है, ताकि ये कार्यक्रम जो लोग यहां तक व्यक्ति से पहुंच नहीं पाए वो इस कार्यक्रम का आनंद ले पाए। मैं आप सभी से निवेदन करना चाहूंगा, ये पूरा कार्यक्रम सोशल मीडिया पर लाइव चल रहा है। पुनः निवेदन दोहराना चाहूंगा, आप उस लाइव को साझा करें, शेयर करें, लाइक और कमेंट करें, ताकि हमारे दूर देहात ढाणियों में जो लोग बैठे हैं वो भी इस कार्यक्रम को देख पाएं। मैं देख पा रहा हूं कि हमारे बीच वरिष्ठ भाजपा नेता सम्माननीय रामेश्वर लाल जी रणवा तशरीफ लाए हैं। आपसे निवेदन रहेगा कि आप आगे आकर के स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें। समाज के तमाम गुडा से गुडा इंटरनेशनल स्कूल के डायरेक्टर भाई संपत जी यहाँ मौजूद हैं। संपत जी बेनीवाल, आप भी प्लीज आके आकर के बैठने का कष्ट करें। तमाम वो लोग जो समाज के लिए काम करते हैं, समाज के बारे में सोचते हैं। एक कवि ने लिखा है कि यही पशु प्रवृत्ति है कि मनुष्य आप आप ही चरे, इंसान वो है जो इंसान के लिए मरे, इंसान के लिए कुछ करे। किसी भी कौम में जन्म होना भाग्य हो सकता है, उस कौम के सिद्धांतों को जीना सौभाग्य हो सकता है, लेकिन उस काम के लिए समय निकालना, उस काम के काम को गति देना, आगे बढ़ाना महाभाग्य होता है। और मैं ये मानता हूं कि आप सभी लोग उस महाभाग्य के सौभाग्यशाली लोग आज बनने जा रहे हैं। अब एक और सांस्कृतिक प्रस्तुति हमारे होनहार नन्हे लाडले कलाकार की रहेगी और उसके बाद इस कार्यक्रम का विधिवत आगाज तेजाजी महाराज के स्टेचू के सामने दीप प्रज्वलन के माध्यम से हम करना चाहेंगे। नन्हे से कलाकार के लिए एक बार जोरदार तालियां बजाएं और तेजाजी महाराज के जोरदार जयघोष के साथ मैं उसे आमंत्रण देना चाहूं, चाहूंगा। बोलो तेजाजी महाराज की, दोनों हाथ ऊपर करके बोलो तेजाजी महाराज की, बोलो तेजाजी महाराज की, बोलो तेजाजी महाराज की। तो आइए, कलाकार मंच तक पहुंच रहे हैं।
राजस्थान सचिवालय संघ के अध्यक्ष भाई सीताराम जी चौधरी हमारे बीच तशरीफ लाए हैं। निवेदन रहेगा आगे आकर के वीआईपी दरगाह में बैठने का कष्ट करें। तो अब कुछ ही क्षणों बाद आज का ये दिव्य भव्य और गरिमामय आयोजन जयपुर के बीएम बिरला ऑडिटोरियम में शुरू होने जा रहा है। समाज के लिए एक चिंतन, समाज के लिए एक मनन, समाज के लिए एक मंथन। हमारा समाज शिक्षा की दृष्टि से कैसे आगे बढ़े, हमारा समाज आर्थिक रूप से कैसे मजबूत हो, हमारा समाज राजनीतिक दृष्टि से कैसे मजबूत हो, समाज के तमाम प्रबुद्ध लोगों के मार्गदर्शन में, उनके गाइडेंस में राष्ट्रीय तेजा संवाद का ये ऐतिहासिक जलसा कुछ ही देर बाद में हम शुरू करने जा रहे हैं। राष्ट्रीय तेजा संवाद एक चिंतन अपनों के लिए, ऊपर लिखा हुआ है, अब बनेगी बात, हम चलेंगे साथ साथ, डाले हाथों में हाथ। आइए इस कार्यक्रम के माध्यम से हम ये संकल्प लें कि हम हमारे अपनों का हाथ खींचेंगे, टांग नहीं खींचेंगे। और जिस दिन हम लोग हमारे अपनों का हाथ खींचने लग गए, टांग खींचना बंद कर दिया, उस समय आप लोगों में इतनी ताकत है। कहते हैं कि जाट की उत्पत्ति शिवजी महाराज की जटाओं से हुई है। किसी भी कौम को देवता कहने का सौभाग्य नहीं मिलता है, लेकिन आपको जाट देवता कहा जाता है क्योंकि आप न्याय के साथ रहते हैं, आप दबे कुचले पीड़ित के साथ रहते हैं। गांव में कहते हैं कि पूरे गांव में अगर एक जाट के घर में धीणा है तो छाछ पूरा गांव खाता है। इसका मतलब यह है कि हमारे में तमाम वो संभावनाएं मौजूद हैं, हमारे में तमाम वो सामर्थ्य मौजूद है, हमारे में तमाम वो सकारात्मक सोच मजबूत है जो किसी भी समाज को आगे बढ़ा सकती है। अब मैं चाहूंगा कि हमारे नन्हे कलाकार को जोरदार तालियों के साथ आमंत्रण दें। सोशल मीडिया पर आजकल इसी की चर्चा है, यही छाया रहता है। बहुत बहुत बधाइयां, शुभकामनाएं।
बहुत आभार। और इसी बीच हमारे बीच आदरणीय सुशीला रामेश्वर जी डूडी, माननीय विधायक नोखा भी पधार रही है, बहुत स्वागत। राष्ट्रीय तेजा संवाद में नन्हे कलाकार भाई प्रदीप खींचड़ आपके बीच में, जो छोटी बड़ी खाटू से आते हैं और एक बहुत ही सुंदर गीत तेजो चढ़ियो रे वारा में, तो ऐसे सूरवीर योद्धा की माँ गाथा को तुलसाराम भनगावा की सुंदर आवाज में अभिनय करेंगे भाई प्रदीप खींचड़।
एक बार जोरदार तालियां आदरणीय सुशीला रामेश्वर जी डोडी हमारे बीच तशरीफ ला चुकी हैं, जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें।
सूरो तो बारा चढ़ गयो गायारी बारा वो, अरे गायारी रगशा में चढ़ गो वार में आए। सूरो तो बारा चढ़ गयो गायारी बारा वो, अरे गायारी रगशा में चढ़ गो वार में आए। करियो रे अन्यावो परण्या करियो अन्यावो रे, अरे सासरिये आयो रे झगड़ो जेलियो आए। करियो रे अन्यावो परण्या करियो अन्यावो रे, अरे सासरिये आयो रे झगड़ो जेलियो आए। रोक्योड़ो रुक जा परण्या रोक्योड़ो रुक जा रे, अरे पर घर का झगड़ा रे माई क्यों पड़े आए। रोक्योड़ो रुक जा परण्या रोक्योड़ो रुक जा रे, अरे पर घर का झगड़ा रे माई क्यों पड़े आए। पर घर का झगड़ा रे माई क्यों पड़े आए। धर्म ये गटे मारो हिंदू धर्म गटे वो, अरे दूधड़ लोला जे है मारी मात को ये। धर्म ये गटे मारो हिंदू धर्म गटे वो, अरे दूधड़ लोला जे है मारी मात को ये। धोलिया के दागो लागे गोती के दागो वो, अरे दागो तो लागे है जाति जाट पे आए। धोलिया के दागो लागे गोती के दागो वो, अरे दागो तो लागे है जाति जाट पे आए। छोड़ो ये लगामो पे मले छोड़ो लगामो ये, अरे लीलन ने खड़ दूला मांजल रात में आए। छोड़ो ये लगामो पे मले छोड़ो लगामो ये, अरे लीलन ने खड़ दूला मांजल रात में आए। अरे लीलन ने खड़ दूला मांजल रात।
में ये। अंधेरी रात मत जावो परण्योड़ा मारावो, अरे पग पग पर बैठो है बासक कालियो ये। अंधेरी रात मत जावो परण्योड़ा मारावो, अरे पग पग पर बैठो है बासक कालियो ये। सुगन का सुना हो गया सुगन का सुनावो, अरे चुड़लो तो खण क्यों है हंसती दांत रोये। सुगन का सुना हो गया सुगन का सुनावो, अरे चुड़लो तो खण क्यों है हंसती दांत रोये। चुड़ला के चूप दिरालो चूपे दिरवालो ये, अरे दूजो तो गड़वा से हंसती दांत रोये। चुड़ला के चूप दिरालो चूपे दिरवालो ये, अरे दूजो तो गड़वा से हंसती दांत रोये। अरे दूजो तो गड़वा से हंसती दांत रोये। सासरिया को कोड गणेरो कोडी गणेरो वो, अरे सासू ने ननदल के पगा लागती ये। सासरिया को कोड गणेरो कोडी गणेरो वो, अरे सासू ने ननदल के पगा लागती ये। मनड़ा में धीरज राखो मनड़ा में धीरज वो, अरे सासू ने ननदल के पगा लाग जाए। मनड़ा में धीरज राखो मनड़ा में धीरज वो, अरे सासू ने ननदल के पगा लाग जाए। खेता में जाई जो गोरी खेता में जाई जो ये, अरे खेता में जाई जो ये पीलो जाए। खेता में जई जो गोरी खेता में जई जो ये अरे खेता में जई जो।
बहुत सुंदर, जोरदार तालियां। और इसी बीच युवा शक्ति के प्रतीक खंडेला के युवा विधायक, और कहते हैं कि पूत के पांव पालने में ही दिख जाते हैं, जब विधानसभा में पहली बार लगे तभी ये लग गया था आपकी भाषा शैली से कि लंबी रेस के घोड़े भाई सुभाष जी मील हमारे बीच तशरीफ लाए हैं। जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत और सम्मान करें। और मुख्य प्रवेश द्वार पर राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष, लक्ष्मणगढ़ से विधायक और कौम की बात दबंग और मजबूत आवाज सम्माननीय गोविंद सिंह जी डोटासरा भी हमारे बीच आ चुके हैं। एक बार जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत और सम्मान करें। तेजल सुपर डुपर एंट्री कर गई है। और मैं देख पा रहा हूं साथ में हमारे एक और दबंग शेर लाडनू के विधायक भाई मुकेश जी भाकर भी साथ में हैं। युवाओं के चहेते आप हैं, जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत करें।
विकास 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 जी विकास जी।
और भाई किशनगढ़ विधायक भाई विकास जी चौधरी भी हमारे बीच आ चुके हैं, एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत और सम्मान करें।
किशनगढ़ किशनगढ़।
और अब ये कार्यक्रम अपने प्रमाण की तरफ बढ़ने वाला है।
पूसाराम गोदारा पूसाराम जी गोदारा।
और रतनगढ़ विधायक भाई पुषाराम जी गोदारा भी हमारे बीच पधार चुके हैं, जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत और सम्मान करें। पूरा लवाजमा गोविंद जी साथ लेकर के आए हैं। बोलो तेजाजी महाराज की, बोलो तेजाजी महाराज की, बोलो तेजाजी महाराज की। आवाज दिल्ली तक जानी चाहिए। बोलो तेजाजी महाराज की, बोलो तेजाजी महाराज की। बहुत बहुत शुक्रिया, आप कृपया बैठे। और मैं सीधे निवेदन करना चाहूंगा प्रदेश कांग-, प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष गोविंद सिंह जी डोटासरा से, सीकर सांसद पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज से, पुषाराम जी गोदारा से, डॉक्टर विकास जी से, भाई मुकेश जी भाकर से आप मुख्य मंच पर आकर के स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें। भाई सुभाष जी मील से, सुशीला जी डूडी से कृपया पधारें और मुख्य मंच पर आकर के स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें। तमाम समाज का वो अग्रणी नेतृत्व आज हमारे बीच मौजूद है। अब देखो दोनों अब चलेंगे साथ साथ, डाले हाथों में हाथ। सुभाष जी मील और मुकेश जी को देख लो, दोनों एक कांग्रेस से एक बीजेपी से है, लेकिन दोनों हाथ पकड़ करके मंच के ऊपर चढ़े हैं और यही इस कार्यक्रम का प्रयोजन भी था।
हमारे बीच झोटवाड़ा से कांग्रेस प्रत्याशी रहे और अपनी अनूठी भाषा शैली के लिए पूरे प्रदेश में चर्चित भाई अभिषेक जी चौधरी भी आए हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। कृपया उनको वीआईपी दीर्घा में बिठाने का कष्ट करें। और लीजिए, अब सीधे दीप प्रज्वलन की रस्म के साथ इस कार्यक्रम का आगाज करते हैं। मैं पूरे सम्मानित मंच से आग्रह करना चाहूंगा, सम्मान्य गोविंद सिंह जी डोटासरा, सम्मान्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज, सम्मान्य सुभाष जी मील, भाई मुकेश जी भाकर, भाई विकास जी चौधरी, पुषाराम जी गोदारा और सुशीला जी डूडी से पधारें और दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का विधिवत आगाज करें। मैं निवेदन करूंगा भाई श्री राम जी बिजानिया, सचिन जी पिलानिया, सुरक्षा राम जी सुंडा से आप सहकार निभाएं। हमारे बीच लक्ष्मणगढ़ प्रधान भाई मदन जी सेवदा मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। धौद के पूर्व प्रधान ओम जी झीकर मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। हमारे बीच नवलगढ़ प्रधान और झुंझुनू जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भाई दिनेश जी सोंडा भी पधार चुके हैं, एक बार जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत और सम्मान करें। नीचे नीचे रखिए, नीचे नीचे नीचे। मोमबत्ती और वो दोनों। तो गोविंद जी की नजर बहुत तेज है, किसी की नजर नहीं पड़ी कि मोमबत्ती और माचिस का है, गोविंद जी ने एक झटके में पकड़ ली। ये नजर का ही कमाल है। कहते हैं कि सोच को बदल के देखो सितारे बदल जाएंगे, नजर को बदल के देखो नजारे बदल जाएंगे, और कश्तियां बदलने से होगा न कुछ भी हासिल, धार को बदल के देखो ये किनारे बदल जाएंगे। और ये आयोजन इन किनारों को बदलने के लिए ही है। जय हो। अंधकार को क्यों धिक्कारें, अच्छा हो एक दीप जलाएं। उसी दीप शिखा को तेजाजी महाराज के स्टेचू के सामने प्रज्वलित करके जयपुर के बीएम बिरला ऑडिटोरियम में राष्ट्रीय तेजा संवाद का आगाज समाज का तमाम वो अग्रणी नेतृत्व कर रहा है। और धीरे धीरे आप देखिएगा कि इस मंच पर वो सारे चेहरे आपको नजर आएंगे जिनके लिए हम सबकी आंखें तरस रही थी। मात्र उनतीस वर्ष की उम्र में न्याय और गाय के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले लोकदेवता सत्यवादी वीर तेजाजी महाराज के जीवन आदर्शों को जन जन तक और जन मन तक पहुंचाने के लिए आयोजित राष्ट्रीय तेजा संवाद कार्यक्रम का विधिवत आगाज। कार्यकर्ताओं से अब निवेदन रहेगा, अब जो साथी पधार रहे हैं उन्हें ऊपर बॉक्स में बिठाने का कष्ट करें, उनके लिए वीआईपी व्यवस्था की गई है। तो लीजिए आगे बढ़ते हैं।
अब आइए आगे बढ़ते हैं। इस कार्यक्रम को लेकर के जब सम्माननीय गोविंद सिंह जी डोटासरा, सम्माननीय स्वामी सुमेधानंद जी महाराज, सम्माननीय हनुमान जी बेनीवाल सहित तमाम प्रबुद्ध लोगों से, सम्माननीय हेमाराम जी चौधरी सहित जब चर्चा हुई तो सबका मन एक था, सबका मत भी एक था। और उसके बाद ये युवा शक्ति इसकी तैयारियों में जुटी और एक एक काम बहुत सलीके और करीने से किया गया। इस कार्यक्रम को लेकर के, राष्ट्रीय तेजा संवाद को लेकर के एक धमाल रिकॉर्ड की गई है, जिसको सुनने के बाद आपको यह लगेगा कि एक एक शब्द उसमें मोती की तरह पिरोया गया है। मैं आमंत्रण देना चाहूंगा डॉक्टर नेकीराम जी आर्य को, आप पधारें और इस कार्यक्रम का थीम गीत धमाल के रूप में हमारे बीच रखें। भाई डॉक्टर Nekiram जी आर्य।
Hello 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 hello.
हमारे बीच यूथ कांग्रेस अध्यक्ष भाई मुकुल जी खीचड़ पधारे हैं, बहुत बहुत स्वागत।
प्रणाम। सभी को मेरा प्रणाम, आपको भी मेरा प्रणाम, सभी को राम राम। नाम से ही जैसे हमें प्रतीत होता है, इस पावन मंच पे तेजाजी महाराज के लिए संजोया गया एक गीत, उनकी जीवनी से जुड़े हुए शब्द उस गीत में आएंगे। मैं आप सभी से निवेदन करना चाहता हूं कि राजस्थान की हृदय स्थली इस बिड़ला ऑडिटोरियम के अंदर आज हम तेजाजी महाराज के आदर्शों को इस गीत के माध्यम से जीने का प्रयास करें और उसके साथ में जुड़ने का प्रयास करें। कुछ शब्द टिपिकल हो सकते हैं, जो भी पुराने बुजुर्ग लोग हैं आशीर्वाद दें और शब्दों को समझने का प्रयास करें। ट्रैक पे ये गीत होगा और मैं पूरा प्रयास करूंगा कि तेजाजी महाराज को फागुन के इस अवसर पर इस धमाल से मैं श्रद्धांजलि अर्पित करूं। प्ले करें। आप तालियां भी साथ साथ बजा सकते हैं।
वो दूधाधारी वो माराम कोरी राते जल तपधारी वो दूधाधारी वो हाजी हाजी वो दूधाधारी वो माराम कोरी राते जल तपधारी वो दूधाधारी वो। अरे जय जग जाहर ताहर तेजा शंकर अवतारी वो दूधाधारी वो। अरे जय जग जाहर ताहर तेजा शंकर अवतारी वो दूधा।
धारी वो। हाजी हाजी वो दूधा धारी वो माराम कोरी राते जल तपधारी वो दूधा धारी वो। हाजिर नाजिर काठी वेला आछ काछरा काठा पुरा। हाजिर नाजिर काठी वेला आछ काछरा काठा पुरा। खेत खेत खेतर पाल नख देवण माठा पाठा सुरा। खेत खेत खेतर पाल नख देवण माठा पाठा सुरा। जाट टाट अधिराट ते जाली लण असवारी वो दूधा धारी वो। जाट टाट अधिराट ते जाली लण असवारी वो दूधा धारी वो। हाजी हाजी वो दूधा धारी वो माराम कोरी राते जल तपधारी वो दूधा धारी वो। कालो आछो बाछो पाछो लाछो भाण गुहारी वो। कालो आछो बाछो पाछो लाछो भाण गुहारी वो। जाए लाए सो कर्म धर्म रखो मेणा डाको मारी वो। जाए लाए सो कर्म धर्म रखो मेणा डाको मारी वो। अरे छाया भाया गाया ते जो कलयुग रो बनवारी दूधा धारी वो। अरे छाया भाया गाया ते जो कलयुग रो बनवारी दूधा धारी वो। हाजी हाजी वो दूधा धारी वो माराम कोरी राते जल तपधारी वो दूधा धारी वो। एको।
तो खुड़ को कंप्यूटर हल साथ चलाओ जी। एक तो खुड़ को कंप्यूटर हल साथ चलाओ जी। पायल मोबाइल घायल मत मन मस्ता दे जो गावो जी। पायल मोबाइल घायल मत मन मस्ता होते जो गावो जी। ए चरण चरण चल नसो छोड़ कर बणो सरकारी वो दूधाधारी वो। चरण चरण चल नसो छोड़ कर बणो सरकारी वो दूधाधारी वो। हाजी हाजी वो दूधाधारी वो माराम कोरी राते जल तपधारी वो दूधाधारी वो। हीरा फकीरा वीरा धीरा मीरा गाई जसरा गीत। हीरा फकीरा वीरा धीरा मीरा गाई जसरा गीत। सुन रे मीत सुर सुर सासती सिस कह प्यारी पे मलरी प्रीत। सुन रे मीत सुर सुर सासती सिस कह प्यारी पे मलरी प्रीत। तेजा समाद नाद अनुनाद राख्यो सारी वो दुधाधारी वो। तेजा समाद नाद अनुनाद राख्यो सारी वो दुधाधारी वो। हाजी हाजी वो दुधाधारी वो माराम कोरी राते जल तपधारी वो दुधाधारी वो। वचन बद्ध भण विष दरगास घर छोड़ा गण विष धर पास। वचन बद्ध भण विष दरगास घर छोड़ा गण विष धर पास। अमर अंबर डंबर सूरज चांद सो तेजा तेज प्रकाश। अमर अंबर डंबर सूरज चांद सो तेजा तेज प्रकाश। अरे दया राम दया खास बात ने की राम बिचारी वो दुधाधारी वो। अरे दया राम दया खास बात ने की राम बिचारी वो दूधाधारी वो। हाजी हाजी वो दूधाधारी वो माराम कोरी राते जल तपधारी वो दूधाधारी वो।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बोलो तेजाजी महाराज की।
बोलिए जय हो। बहुत बहुत आभार।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर नेकीराम जी आर्य का। और आइए हम हमारे समाज के शीर्ष नेतृत्व का स्वागत और सम्मान करें। उससे पहले हमारा सौभाग्य है कि हमारे बीच मकराना विधायक और मकराना से विधायक प्रत्याशी रही बहन सुमिता जी भींचर मौजूद है।
विधायक प्रत्याशी सुमिता
एक बार जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत और सम्मान करें। हमारे बीच आदर्श जाट महासभा राजस्थान की महिला विंग की प्रदेशाध्यक्ष सुविधा जी सीगढ़ मौजूद हैं। मैं चाहूंगा कि उनका भी एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत और सम्मान करें। कर्माबाई जाट महिला संस्थान की ओर से डॉक्टर दीपिका जी चौधरी, डायरेक्टर बचपन हॉस्पिटल हमारे बीच मौजूद हैं। जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें। राजस्थान यूनिवर्सिटी की assistant professor doctor Priya ji Dudi Karmabai Jat महिला संस्था की ओर से मौजूद हैं, कृपया स्वागत करें। लक्ष्मी जी किवाड़ा हमारे बीच मौजूद हैं, स्वागत और सम्मान करें। और सामाजिक कार्यकर्ता संगीता जी सोंडा मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। अब मैं मूल सम्मान हमारे समाज के शीर्षस्थ जनों का एक बड़ा अभिनंदन सामूहिक रूप से हम करेंगे, लेकिन उससे पहले चूंकि कार्यक्रम का अपना एक एजेंडा है, गरिमा है, इसलिए माल्यार्पण के माध्यम से पहले स्वागत और सम्मान करना चाह रहे हैं। मैं निवेदन करना चाहूंगा तमाम संरक्षक मंडल से और वीर तेजा सेना की कोर कमेटी के जो भी साथी यहाँ मौजूद हैं, भाई श्री राम जी बिजारणिया, भाई सचिन जी पिलानिया, रामचंद्र जी सुंडा के नेतृत्व में आकर के माल्यार्पण के माध्यम से मंचासीन समाज के तमाम सांसदों और विधायकों का स्वागत और सम्मान करें। भाई, भाई श्री राम जी बिजारणिया, रामचंद्र जी सुंडा, भाई सचिन जी पिलानिया, रामचंद्र जी भूकर, नरेंद्र जी बाटड़, सभी कोर कमेटी के सदस्य भाई शंकर जी जाखड़, रिचपाल जी फोगावट, हमारे बीचर साहब, हमारे संजय जी कृष्णिया, कोर कमेटी हमारे रामस्वरूप जी सेवा, कोर कमेटी के सदस्य ही पधारे प्लीज, बाकी को आगे की कड़ी में शामिल कर लेंगे। दर-, भाई धर्मेंद्र जी गिठाला, भाई शिव भगवान जी बगाड़िया, भाई कुलदीप जी, भाई अमरचंद जी धीवा, इंजीनियर भंवर सिंह जी, तमाम कोर कमेटी के सदस्य पधारें। भाई सुशील कुलेरी, भाई महेंद्र जी डोरवाल, जयपुर के बीएम बिरला ऑडिटोरियम में लोक देवता तेजाजी महाराज के जीवन आदर्शों को जन जन तक पहुंचाने के उद्देश्य से आयोजित राष्ट्रीय तेजा संवाद में समाज के शीर्षस्थ नेतृत्व का स्वागत और सम्मान तमाम कोर कमेटी के द्वारा किया जा रहा है। भाई महिपाल जी मेला प्लीज पधारें। कोर कमेटी के जितने भी सदस्य हैं आप सभी पधारें। और मेहमान तो मैं नहीं कहूंगा, आप सारे लोग मेजबान हैं, आपका स्वागत और सम्मान करें। अभी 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 सिर्फ बाकी बात करें। भाई शिवपाल जी ख्यालिया, सबसे पहले निवेदन रहेगा सभी कोर कमेटी के सदस्य पधारें और हमारे बीच मौजूद शेखावाटी जनपद में शिक्षा और संस्कारों की अलग जगाने वाले सीकर के सांसद पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज का माल्यार्पण कर स्वागत और सम्मान करें और आप जोरदार करतल ध्वनि के साथ स्वागत सम्मान की रस्म के साक्षी बने।
सबसे पहले स्वागत वैदिक आश्रम पिपराली के अध्यक्ष और भारत की संसद के माननीय सदस्य आदरणीय स्वामी सुमेधानंद सरस्वती जी का स्वागत और अभिनंदन कि वेद की ऋचाएं, पंचतंत्र की कथाएं, वेद उपनिषद पुराण यहाँ पर वीर तेजा के गायन में है। अगली कड़ी में स्वागत राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष, पूर्व शिक्षा मंत्री, लक्ष्मणगढ़ के लाडले विधायक और जिनका तेजाजी सुपर डुपर पर सबसे ज्यादा जो सॉन्ग वायरल होता है, ऐसे हमारे डोटासरा साहब का अभिनंदन। तत्पश्चात हम सबके बीच मौजूद हमारे माननीय विधायक सम्माननीय पूषाराम जी गोदारा साहब जो रतनगढ़ से विधायक हैं, मार्बल नगरी किशनगढ़ के लोकप्रिय विधायक डॉक्टर विकास चौधरी साहब, लाडनू के लोकप्रिय विधायक, दूसरी बार विधानसभा में अपनी बुलंद आवाज के साथ प्रतिनिधित्व करने वाले आदरणीय मुकेश भाकर जी और खंडेला से अपने दम पर इतिहास बदलने वाले सम्मान्य सुभाष जी मील साहब, बहुत स्वागत और अभिनंदन। और नोखा बीकानेर से महिला सशक्तिकरण की बड़ी आवाज आदरणीय श्रीमती सुशीला रामेश्वर जी डूडी का अभिनंदन, स्वागत और सत्कार।
और हमारे आराध्य लोकदेव श्री लाला बाबा धाम किवाड़ा पार श्री दादूदयाल गौशाला के संचालक श्रद्धेय संत श्री प्रकाश दास जी का भी स्वागत। श्री राम जी और उनकी टीम से निवेदन कि महाराज जी का स्वागत और अभिनंदन। साथ ही आज कांग्रेस बीजेपी विचारधारा से कहीं ऊंची जाट बलवान जय भगवान तेजाजी सत्यवादिता के आदर्शों को स्थापित करता ये फोटो <coughs> ये फोटो बहुत कुछ बयां कर रहा है कि कदम ताल की आवाज से इतिहास बदल जाएंगे, अंगारों की भाषा से भूगोल बदल जाएंगे, हवाओं से कह दो जरा अपनी औकात में रहे, हम परों से नहीं हौसलों से उड़ जाएंगे। सलाम हमारे हौसलों की उड़ान को, सलाम आपकी समझदारी, ईमानदारी, जिम्मेदारी और बहादुरी को।
बहुत बहुत शुक्रिया। अब सभी कोर कमेटी के साथियों से निवेदन रहेगा, आप स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें। आगे की जो तीन पंक्तियों में जो साथी हैं वो सब विवेक से ये ध्यान रखें कि जब भी हमारा कोई वीआईपी गेस्ट आए उस समय हमें सीट छोड़नी पड़ेगी। तो स्पेशली जो युवा हैं सब विवेक से अभी भले बैठे रहें, लेकिन जैसे ही हमारे समाज का कोई प्रतिष्ठित प्रबुद्धजन आता है तो हमारे संस्कार ये है कि उनके लिए जगह बनती है। तो आइए अब इस कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं। माल्यार्पण के माध्यम से हमारे तमाम मेहमानों का स्वागत हुआ, लेकिन शब्दों के माध्यम से Teja Sena Rajasthan को राजस्थान के चप्पे चप्पे और बच्चे बच्चे तक पहुंचाने के संकल्प के साथ रात और दिन एक करके समाज के लिए, कौम के लिए और इस संगठन के लिए काम करने वाले, इस आयोजन को लेकर के पूरे राजस्थान को न रात देखी, न दिन देखा, न सुबह देखी, न शाम देखी नापने वाले और वीर Teja Sena Rajasthan के प्रदेशाध्यक्ष मेरे छोटे भाई श्री रामजी बिजारणिया से आग्रह करना चाहूंगा कि आप पधारें और पूरी वीर Teja Sena Rajasthan की ओर से, पूरे संरक्षक मंडल की ओर से, पूरे संयोजक मंडल की ओर से, पूरी कोर कमेटी की ओर से स्वागत संबोधन राष्ट्रीय तेजा संवाद में हम सभी के बीच रखें भाई श्री रामदेव बिजारणिया, और जोरदार तालियों के साथ उनको आमंत्रण दें।
आज के इस वीर Teja Sena Rajasthan के बैनर के नीचे राष्ट्रीय तेजा संवाद 1 मार्च 2024 बिरला ऑडिटोरियम जयपुर के अंदर समाज के मंच पर मंचासीन प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और लक्ष्मणगढ़ से विधायक आदरणीय गोविंद सिंह जी डोटासरा साहब, सीकर के लोकप्रिय सांसद पूज्य स्वामी सुबोधानंद जी सरस्वती, लाडनू के लोकप्रिय विधायक और युवाओं में एक अपनी अलग पहचान रखने वाले बड़े भाई मुकेश भाकर जी, खंडेला के हमारे विधायक आदरणीय सुभाष मील साहब, नोखा से लोकप्रिय विधायक आदरणीय रामेश्वर लाल सुशीला जी डूडी साहब, रतनगढ़ के विधायक आदरणीय पूसाराम जी और किशनगढ़ विधानसभा के ऊर्जावान विधायक बड़े भाई विकास चौधरी जी, मेरे सामने उपस्थित राजस्थान के हर कोने-कोने से अपना प्रतिनिधित्व देने के लिए आए समाज के प्रबुद्धजन, नौजवान, मातृशक्ति, इस वीर तेजा सेना राजस्थान की पूरी प्रदेश की टीम, पूरी कोर कमेटी और सामने उपस्थित मेरे समाज के कर्णधारों, सबसे पहले तो आप सबका इस बात के लिए तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं कि एक छोटे से समय के अंदर इस युवाओं के इस कार्यक्रम को आपने जो तरजीह दी, हम आपका दिल से आभार व्यक्त करते हैं। समय की अपनी सीमाएं हैं और कार्यक्रम के अंदर आज हम बोलेंगे नहीं, सुनने को आए हैं, लेकिन इस मंच के माध्यम से इतना ही कहना चाहूंगा कि जिस संगठन वीर तेजा सेना राजस्थान के द्वारा यह आगाज किया गया है, मैं तो आपको इस मंच की तरफ से आश्वस्त करना चाहूंगा कि आने वाले समय के अंदर इस संगठन के अंदर किसी प्रकार की राजनीतिक ताकत न घुसने देकर पूरे देश भर के अंदर समाज को एक मजबूत संगठन देने का काम करेंगे, यह हमने लक्ष्य लिया। बड़ी खुशी होती है अपने समाज के युवाओं को जब मौका मिलता है हर क्षेत्र के अंदर, चाहे वो राजनीति का क्षेत्र हो, चाहे अपने ब्यूरोक्रेट्स हो, देश के बड़े-बड़े बिजनेसमैन भामाशाह हो, हमें उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
मैं समय का अभाव है, वरना यहां पर बहुत से मेरे ऐसे साथी हैं जिनका उदाहरण आपके सामने पेश करता, लेकिन मैं इस मंच के माध्यम से आपको कहना चाहूंगा कि इन जैसे सामाजिक कार्यक्रमों के अंदर चाहे वो किसी भी राजनीतिक पार्टी से संबंध रखने वाले लोग हों, समाज के मंच पर जब एक जाजम पे आके बैठती है, हमें बहुत बड़ी खुशी मिलती है। और आज हम खुश हैं कि हमने एक कोशिश की कि पूरे राजस्थान प्रदेश के अंदर एक मैसेज दें कि हमारा समाज एक मंच एक जाजम पे बैठ सकता है। हमारे लिए कहावतें बहुत हैं, हम उस कम्युनिटी से आते हैं जिन्होंने आज तक किसी का शोषण नहीं किया, हर वर्ग को पोषक के रूप में तैयार मिले। हम उस कम्युनिटी से, हमें गर्व है इस बात का। जिन तेजाजी महाराज ने उनतीस वर्ष की आयु के अंदर परोपकार का कार्य करते हुए पूरे देश भर के अंदर अपनी लोकप्रियता हासिल की और आज से एक हजार वर्ष पूर्व जो काम किया उनके आदर्शों पर चलने का हम साहस कर रहे हैं, इससे बड़ी हमारे लिए कोई बात नहीं हो सकती। हम नौजवान हैं, इसलिए हमारे लिए यह खुशी की बात है कि तेजाजी महाराज भी नौजवान उम्र में बहुत कुछ करके गए थे। आप सब लोग आए, इस कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई और पूरे राजस्थान प्रदेश के अंदर एक मैसेज आएगा। और मैं तो मंच के इन अतिथियों का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करूंगा कि आप हमारा मार्गदर्शन करें, आप तो हमारे कंधों पर सिर्फ हाथ रखें, इस समाज के इस संगठन को पूरे देश भर के अंदर एक नया आयाम स्थापित करने के लिए आगे लेके जा रहे हैं। हम सब लोगों को आपसे यही उम्मीद है, आप सब लोग पहुंचे। आपका पुनः पुनः आभार। जय वीर श्री तेजाजी महाराज की।
बहुत बहुत शुक्रिया। युवा शक्ति के प्रतीक, दबंग और बेबाक आवाज के धनी वीर Teja Sena Rajasthan के प्रदेशाध्यक्ष भाई श्री राम जी बिजारणिया का। इस कार्यक्रम के लिए आपने जिस तरह से पसीना बहाया है, आप ताजुब करेंगे। रात को साढ़े बारह, एक, सवा एक बजे भी आपका फोन मेरे पास आता था कि भाई साहब आंख खुली है, वो काम हो गया क्या, ये काम हो गया क्या। रात को सोते समय भी इस बात की चिंता रहती थी। और हमने सम्माननीय गोविंद सिंह जी डोटासरा को, सम्माननीय पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज को इतना परेशान किया है, दिन में दो दो तीन तीन बार ये कर लें क्या, वो कर लें क्या, ऐसे कर लें क्या, वैसे कर लें क्या। और आप ताजुब करेंगे, कल शाम को ही पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज और सम्माननीय गोविंद सिंह जी डोटासरा जयपुर इसलिए आ गए कि सुबह चल के आएंगे तो हो सकता है थोड़े बहुत लेट हो जाएं। और हमने कहा साहब हम एक बार आपके पास हमें बैठना है, बड़ा काम है, थोड़ा सा डर लग रहा है, आपके पास बैठेंगे तो मन में मजबूती आ जाएगी। मैं चाहूंगा कि एक बार जोरदार तालियां हमारे तमाम मेहमानों के लिए भी। और मैं देख पा रहा हूं कि सीकर के उप जिला प्रमुख भाई ताराचंद जी धायल भी हमारे बीच तशरीफ लाए हैं। अग्रिम अग्रिम पंक्ति में बैठे और युवा विवेक दिखाएं अपना, युवा अपना विवेक काम में लें, इनके पीछे अपन खड़े रहेंगे तो ही आगे बढ़ेंगे। हमारे बीच सम्माननीय रिशपाल जी फौजी भी मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। तो लीजिए तेजा गायन की तरफ आगे बढ़ते हैं। एकमात्र सांस्कृतिक प्रस्तुति तेजा गायन रहेगा, उसके बाद सीधे हम हमारे सम्मानित मंच का संबोधन सुनेंगे। हमारे बीच वो संत मौजूद हैं जिनके मजबूत कंठों ने युवाओं के दिलों में जगह बनाई है, जिनका गाया हुआ तेजा, जिनका गाया हुआ धना भक्त का भजन, कर्माबाई के भजन जनमन में जगह बना चुके हैं। तो मैं बड़ी श्रद्धा और सम्मान के साथ, बड़े आदर और आदब के साथ हमारे बीच मौजूद परम पूज्य प्रकाशदास जी महाराज से आग्रह करना चाहूंगा कि आप तेजा गायन हमारे बीच रखें और हम उस तेजा गायन के एक एक शब्द को बहुत शिद्दत के साथ सुने। हमारे बीच छात्र राजनीति के बाद मजबूत हस्ताक्षर भाई पारुल गोदारा, कपिल जी राव पधारे हैं। शुभम जी रेवाड़, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। कार्यकर्ताओं से एक निवेदन रहेगा कि अब जितने भी साथी आ रहे हैं उनको ऊपर बिठाने का कष्ट करें। आगे की तीन पंक्तियों में जो युवा साथी बैठे हैं, अगर उनका जमीर तो नहीं कहूंगा, विवेक गवाही दे तो वो ऊपर जाकर के बैठ सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे वीआईपीज का भी कार्यक्रम में आना बाकी है। राजस्थान के पूर्व सैनिकों का नेतृत्व करने वाले प्रदेश गौरव सेनानी एसोसिएशन के फाउंडर सत्येंद्र जी मांझू एवं सत्यवीर जी पुनिया भी हमारे बीच पधारे हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। मैं देख पा रहा हूं कम से कम 40 से 50 सरपंचगण हमारे बीच पधार चुके हैं, उनके नाम भी शीघ्र ही आपको सुनने को मिलेंगे। आइए अब तेजा गायन सुनते हैं परम पूज्य प्रकाशदास जी महाराज के मुखारबिंद से। राजस्थान विश्वविद्यालय के प्रदेश महासचिव भाई अरविंद जी झाझड़ा भी हमारे बीच तशरीफ लाए। एक बार जोरदार तालियों के साथ उनका भी स्वागत और सम्मान करें।
राम राम। श्री राम। राम।
साधुरा। गैया मेरी स्वामिनी और मैं गैयन रोदास। अब जन्म जन्म मोह दीजियो, गौ चरणन में वास। सांवरिया मारा देश में अठ मीठा बोले मोर। आप सबको बोलना है। सांवरिया मारा देश में तो मीठा बोले, ओ मीरा ने गिरधर मिलियो तो मिल गयो नंद। सांवरिया मारा देश में अठ निपजत तीन रतन, एक भक्ति दूजी शक्ति, तो तीजो है सतसंग। ओ गाजो गाजो जेठ हे अषाढ़ कंवर तेजाओ, अरे लग तोड़ो गाजो सावण भादो। एक बार हाथ उठा के तेजाजी महाराज की। हे तेजल। अरे गाजो गाजो जेठ आषाढ़ कंवर ते जाओ, ओ लग तोड़ो लाग्यो सावण भादो, हे लग तोड़ो गाजो सावण हे भादवो।
अरे अतरो तो काई सुतो सुख बर नींद रे। ओ अतरो काई सुतो सुख बर नींद रे। अरे थारा साथीड़ा बीजे बाजरो। ओ गाजो गाजो जेठ असाढ़ कंवर ते जाओ गाजो गाजो जेठ असाढ़ कंवर ते जाओ लग तोड़ो गाजो सावण हे भादवो। अरे अतरो तो झूठ मत बोले बाबत मारिए। ए अतरो तो झूठ मत बोले बाबत मारिए। मारा साथीड़ा बीजे बाजरो। अरे अतरो तो झूठ मत बोले बाबत मारियो। अरे मारा साथीड़ा खेले गोर मा। अरे गाजो गाजो जेठ असाढ़ कंवर ते जा रे। हो लग तोड़ो गाजो सावण हे भादवो।
अरे कटे तो पड़िया रास पेरण बाबजिए। अरे कटे तो बंदिया मारा बेलिया। अरे खूटा पे पड़ी थारी रात बाबल मारियो। अरे बाड़ा में बंदिया थारा बेलिया। हो गाजो गाजो जेठ असाद कंवर तेजा रे। ए लग तोड़ो गाजो सावण हे बादवो। अरे सुनते जाजी रे। कदे तो जायो कदे उपजो रे। अरे कोडे तो लियो अवतार ओ तेजल जीरा काया का राजा। अरे तन मनाऊं रे। अरे बोल सावरा रे।
अरे गाजो गाजो जेठ आषाढ़ कंवर तेजा हो। अरे लग तोड़ो गाजो सावण भादवो, हे लग तोड़ो गाजो सावण भादवो, हे लग तोड़ो गाजो सावण हे भा।
एक बार जोरदार तालियां पूज्य महाराज श्री के लिए। एक छोटे से आग्रह पर अपने व्यस्ततम समय में से समय निकाल करके आपने हमारे आग्रह को स्वीकार किया और इस कार्यक्रम में अपने मधुर कंठों के माध्यम से समा बांधने का काम आपने किया। आइए अब उद्बोधनों की श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले मैं देख पा रहा हूं कि अभी भी हमारे बीच तशरीफ लाए हैं प्रिंस एजुकेशन ऑफ सीकर के डायरेक्टर सम्माननीय जोगेंद्र जी सोंडा। एक बार जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत करें। आपके साथ ही केशवानंद शिक्षण संस्थान के director Ramniwas ji Dhaka, daffodils world school के डायरेक्टर भाई संजीव जी कुलहरी, मैट्रिक्स स्कूल एवं कोचिंग के डायरेक्टर भाई वीरेंद्र जी ढाका, टैगोर एजुकेशन ग्रुप के जगन सिंह जी चार, सीकर जिला निजी शिक्षण संस्थान संघ के अध्यक्ष मेरे गुरुवर आदरणीय बी एल रणवा सर पहले से ही मौजूद हैं। गुढ़ा में शिक्षा की अलख नहीं, यूं कहूंगा कि क्रांति लाने वाले भाई संपत जी बेनीवाल यहाँ मौजूद हैं। और चूंकि पहले भी हमने आग्रह किया था कि समाज वो आगे बढ़ता है जो राजनीतिक रूप से मजबूत हो, आर्थिक रूप से मजबूत हो और शैक्षिक दृष्टि से मजबूत हो, तो राजनीति की मजबूती तो ये सामने बैठी है, शिक्षा की सारी मजबूती मेन स्टेज के सामने बैठी है। और ये जब दोनों मजबूतियां हैं तो इसका पंडाल में बैठे हुए तमाम वो समाज के जो व्यापारीगण हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं। हमारे बीच सम्माननीय रामेश्वर लाल जी रणवा मौजूद हैं, भारतीय एजुकेशन ग्रुप की ओर से आपका भी बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं और मामला श्री कार्तिकेय जी चौधरी राजसमंद से हमारे बीच मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। अब जूनियर से सीनियरिटी के क्रम में हम सुनना चाहेंगे, लेकिन उससे पहले कार्यक्रम की भूमिका और कार्यक्रम की मूल थीम हमारे बीच महेश जी चौधरी, छात्र नेता राजस्थान विश्वविद्यालय, राजेंद्र जी गोरा, अध्यक्ष विधि कॉलेज जयपुर, अभिषेक जी चौधरी, छात्र नेता राजस्थान विश्वविद्यालय मौजूद है, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। और अब इस कार्यक्रम का आयोजन, प्रयोजन और कौन सा संदेश हम यहां से लेकर के जाएं, देश की सबसे बड़ी पंचायत, दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के मंदिर भारत की संसद में सीकर का लगातार दूसरी बार प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। पिछले 25 वर्षों से शेखावाटी के हर गांव, घर, ढाणी और गुवाड़ी तक शिक्षा और संस्कारों के अलग जगाने वाले परम पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज सांसद सीकर से आग्रह करना चाहूंगा, आप पधारें। और ये देखिए कि संस्कार कितनी बड़ी चीज है। प्रदेश के कांग्रेस की कमान संभालने वाले सम्मान्य गोविंद सिंह जी डोटासरा खड़े होकर के कह रहे हैं कि स्वामी जी जाइए और समाज के लिए समा बांध करके आइए, और यही काम आज करने के लिए हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं। पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज।
तेजाजी महाराज की, तेजाजी महाराज की। जयपुर के हृदय बिरला सभागार में आयोजित आज के इस कार्यक्रम में हमारे युवाओं की टीम वीर तेजा सेना के रूप में जो काफ़ी समय से जाट समाज में संगठन और जागृति का काम कर रही है, इस संस्था के तत्वावधान में राष्ट्रीय तेजा संवाद इस नाम से आयोजित आज के इस विशेष कार्यक्रम में मंच पर उपस्थित लक्ष्मणगढ़ के विधायक, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय श्री गोविंद सिंह डोटासरा जी, नोखा के विधायक श्रीमती सुशीला जी, लाडनू के विधायक भाई मुकेश भाखर जी, खंडेला के विधायक भाई सुभाष मील जी, रतनगढ़ के विधायक मान्य चौधरी पूसाराम जी और किशनगढ़ के विधायक आदरणीय श्री विकास चौधरी जी, और अभी जिनका बहुत ही प्रेरक गायन आपने सुना, यहाँ आशीर्वाद देने के लिए पधारे श्रद्धेय महाराज प्रकाश दास जी, मेरे सामने उपस्थित विभिन्न संस्थाओं से पधारे हुए संस्थाओं के निदेशक, अनेक संस्थाओं के संचालक, समाज के प्रबुद्ध जन, हमारी सभी माताएं बहनें और सभी युवा साथी, ये नाम क्योंकि ओंकार जी ने रखा, शायद इसी की सोच होगी। तेजा संवाद राष्ट्रीय संवाद के रूप में। पहले तो मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि नाम का बहुत बड़ा असर पड़ता है और आज इस चिंतन के करने के लिए हम सब यहां उपस्थित हुए हैं। संवाद का अर्थ क्या होता है? एक आदमी सामने से आया, उसने कहा राम राम सा, और सामने से जवाब आया कि राम राम सा। ये संवाद है। आपस में सभ्यता पूर्वक चिंतन, मनन, बैठना, बोलना, ये सब संवाद के अंग हैं। और जिस समाज में, जिस कौम में, जिस परिवार में संवाद समाप्त हो जाता है, वो समाज, वो कौम, वो संगठन कभी आगे नहीं बढ़ सकता। तो आज इन्होंने एक पहल की और पहल के रूप में अभी विधानसभा के अंदर हमारे जो युवा साथी और जितने भी विधायक चुनाव में जीत करके आए इस कौम के, उनका सम्मान करने की इनकी भावना बनी। मेरे पास सचिन, श्रीराम, ओंकार जी, रामचंद्र जी, ये सब लोग आए और मुझे आकर के कहा, स्वामी जी हम एक ऐसा कार्यक्रम करना चाहते हैं, आप हमारा मार्गदर्शन करिए। तो मैंने आपका कहा बहुत अच्छी बात है। अभिवादनशील से नित्य वृद्धोपसेवी ने चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयु विद्या यशो बलम। यदि हम समाज में यश बढ़ाना चाहते हैं, बल ताकत बढ़ाना चाहते हैं, तो हम अपने बड़ों का सम्मान करना सीखें। और तीन प्रकार से आदमी बड़ा होता है, हमारे यहां कहा गया है, ज्ञान से, पद से और आयु से। पद से आदमी बड़ा हो सकता है। आप देखते हैं किसी कार्यालय के अंदर दफ्तर में एक व्यक्ति पचास साल की उम्र है, लेकिन फोर्थ क्लास का कर्मचारी, उम्र तो पचास साल उसकी है, लेकिन उसमें बैठने वाला आईएएस जो आईपीएस अधिकारी है उसकी उम्र केवल तीस साल है, तो वो उसका सम्मान करेगा। वहां यदि कोई सिपाही खड़ा है पचास साल का तो उसको सैल्यूट करेगा, वो पद की गरिमा है।
हमारे पूज्य महाराज श्री अभी गा रहे थे, उम्र में चाहे छोटे हों लेकिन एक संत हैं, ज्ञान के प्रतीक हैं, हम चरण छूते हैं, ये ज्ञान का सम्मान है। हमारे गुरुजन कितनी संस्थाओं के संचालक, विद्वान, अध्यापक यहाँ बैठे हैं। मैं कई बार देखता हूँ कि उनके सामने जब उनके छात्र आते हैं तो उनका सिर उनके चरणों की तरफ झुकता है। ये ज्ञान का संवाद है और आयु का सम्मान। हमारे यहाँ हमारे बुजुर्ग लोग जो हैं, माता पिता, दादा दादी या समाज के और भी जितने प्रतिष्ठित बुजुर्ग आदमी हैं, उनका सम्मान करना हमारा शिष्टाचार बनता है, हमारा कर्तव्य बनता है, हमारा आभार बनता है। और जिस कौम में सम्मान की भाव होती है वो बहुत बड़ी बात होती है। क्रांतिकारी हुए रामप्रसाद बिस्मिल, उन्होंने एक बात लिखी कि जो राष्ट्र शिक्षित नहीं होगा, संस्कारित नहीं होगा, उन्होंने एक बात कही और मैं उस बात से प्रेरित हुआ। मेरे घर छोड़ने का कारण ही उनका एक कोटेशन बना। उन्होंने कहा कि शिक्षित व्यक्ति का शोषण नहीं होता और संस्कारित व्यक्ति का पतन नहीं होता, और जो कौम शिक्षित संस्कारित होगी वो न पतित होगी न उसका शोषण कर सकेगा कोई। संगठन तीसरी ताकत है। ये तीनों चीज मिल जाएंगी, संस्कार मिल जाएगा, शिक्षा मिल जाएगी और संगठन मिल जाएगा। मैं आज आपको दावे से कह सकता हूं, दुनिया की कोई ताकत नहीं जो उस कौम को झुका सके और उसको आगे कर सके। इसलिए आज यहां सभी लोग उपस्थित हैं। एक मेरा आपसे निवेदन है, मंच के साथियों से भी और सामने बैठे हैं आपसे भी, हमें अध्ययन करना चाहिए। हमारी कौम का इतिहास बहुत उज्जवल इतिहास है। मेरा सौभाग्य रहा कि मुझे पढ़ने पढ़ाने की प्रवृत्ति रही है और मुझे कोई व्यक्ति आश्रम में जब आता है तो मैं उसको पुस्तक देता हूं। अध्ययन करना चाहिए, अपने इतिहास का अध्ययन करना चाहिए। जो व्यक्ति अपने अतीत को नहीं जानता उसका वर्तमान और भविष्य अंधकार में रहता है। हम अपने अतीत को जाने, और आपका अतीत बहुत गौरवमय अतीत है। आपने मंच पर कुछ महापुरुषों के चित्र दिखाई दे रहे हैं, इनमें एक चित्र है महाराजा सूरजमल। ये वो ताकत थी, हिंदुस्तान का शायद ही कोई राजा होगा जिसने अपने जीवन में एक भी युद्ध हारा नहीं। इतना बड़ा गौरवमय इतिहास, ऐसा अतीत, ऐसा आइडियल दुनिया में किसके पास होगा? वो आपके पास है। हमारी बहनें बैठी हैं, मैं आपसे निवेदन करूंगा, जहां महाराजा सूरजमल को पढ़ते हैं, जहां हम जवाहर सिंह को पढ़ते हैं, पढ़ना चाहिए आपको, किशोरी को पढ़ना चाहिए। किशोरी कौन थी? महाराजा सूरजमल की पत्नी थी। जब दिल्ली के लाल किले पर चढ़ाई की और वो अभी एक आन बान और शान को ललकार दी, एक सम्मान के लिए बात उठी, उन्होंने चढ़ाई की, सेना अंदर घुस गई।
हाथी को आगे बढ़ाते, किले के अंदर लंबे लंबे भाले लगे हुए थे, हाथी पीछे हट जाता। महाराजा सूरजमल का बलिदान हो गया था और उस बलिदान का बदला लेने के लिए जवाहर सिंह गए थे। उस समय किशोरी जो सूरजमल जी की पत्नी थी, जवाहर सिंह की मां थी, वो हाथी पर सवार थी। उसने देखा इस तरह से लाल किला, ये लाल किला का दरवाजा टूटने वाला नहीं है। उनके भाई बलराम थे, उसने कहा बलराम अब भात भरने का समय आ गया है। रजाई ऊपर से फेंकी, बलराम ने रजाई लपेटी और लाल किले के दरवाजे पर छाती तान करके खड़ा हो गया। हाथी आगे बढ़ाया, जवाहर सिंह घबराए, लेकिन उसी समय किशोरी ने कहा तू पीछे हट, तेरे बस की बात नहीं है, मेरा भाई आज भात भरने के लिए आया है। और वो खुद हाथी के ऊपर सवार हुई, हाथी को आगे बढ़ाया और गेट को तोड़ दिया। और गेट को तोड़ने के बाद अंदर घुस गए, किले पर कब्जा कर लिया। लेकिन हमारी कई गलतियां होती हैं। हिसार के एक पत्रकार थे, उन्होंने एक लेख लिखा, जाटों की दूसरी भूल। पहली भूल महाराजा सूरज जवाहर सिंह ने की, वहां उन्होंने, वहां के ब्राह्मणों ने बहका दिया कि तुम तो यहां पर अपने मामा की बलि दे करके आए हो, तुम्हारे लिए किला शुभ नहीं है। और वो भोला किसान था, भोला जाट था, भोला राजा था, वहां उसके लाल किले के गेट को उतार लिया और एक तखत उठा लिया, डीग ला करके छोड़ दिया, किला छोड़ दिया। अगर वो किला नहीं छोड़ते तो 500 साल पहले हम आजाद हो जाते, हमारी ताकत वहां पर होती। दूसरी गलती कब थी? थी राजनीतिक गलती, जो चौधरी देवीलाल को पार्लियामेंट बोर्ड ने अपना नेता स्वीकार कर लिया और अपनी पगड़ी उतार करके कहा मैं तो विश्वनाथ प्रताप सिंह को सौंप रहा हूं। तो इस प्रकार की गलतियां हम कई बार करते हैं। तो मैं आपसे निवेदन करूंगा कि हमें सावधानी बरतने की जरूरत है। हमारा इतिहास बहुत उज्जवल है, हम आगे बढ़ सकते थे लेकिन हमें रोका गया। और कैसे रोका गया? शिक्षा के क्षेत्र में रोका गया। सर चौधरी छोटूराम ने पहली बार हिम्मत की और 1916 में रोहतक में पहली बार कोई जाट समाज का स्कूल खोला। आज वो जाट महाविद्यालय के रूप में अनेक संस्थाओं के रूप में खड़ा है। तो शिक्षा के क्षेत्र में सर छाजूराम ने उनको धन दिया। अभी विषय ओंकार जी कह रहे थे शिक्षा, धन, ये सब चीजें चाहिए, तो उन्होंने धन दिया और धन के बलबूते पर वो आगे बढ़े। इसलिए मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, अपने यहाँ धन की कमी नहीं है, धन नियोजन की जरूरत है। धन को हम किस तरह से खर्च करें इसकी आवश्यकता है। जाट को धन कमाना खूब आता है, खर्चना नहीं आता। इसलिए यदि हम अपने धन का व्यवस्था ठीक करना शुरू कर दें तो हम किसी से पीछे नहीं हो सकते। इसी तरह से मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा, हमारे समाज में बहुत बड़े बड़े भक्त हुए। तेजा जी की बात तो आप सुनते ही हैं, श्रद्धेय स्वामी ओमानंद जी महाराज, जो सोलह सत्रह भाषाओं के जानने थे। राष्ट्र पंडित की उपाधि उनको मिली। पुरातत्व में आज तक उन जैसा विद्वान नहीं हुआ। स्वामी केशवानंद जी महाराज, जिन्होंने आजादी से पहले शेखावाटी और बीकानेर स्टेट में 500 के आसपास विद्यालय खोले, तो हमारे यहाँ संतों की कमी नहीं, शिक्षाविदों की कमी नहीं, वीर महिलाओं की कमी नहीं। कमी है तो एकमात्र ये है कि चौधरी छोटूराम ने एक बात कही थी, बोले किसान मेरी दो बात मान ले, बोल ना ले सीख और दुश्मन को पहचान ले। अब हम यहां भी मार खाते हैं अभी। तो हम आपस में हमारी बोलचाल, हमारी भाषा, हम एक दूसरे का सम्मान और अपना कौन है और पराया कौन है इसकी पहचान जिस दिन कर लेंगे उस दिन आगे बढ़ते चले जाएंगे। मैं पुनः हमारे युवा साथियों को, भाई श्रीराम को, सचिन को, ओंकार और उनकी पूरी टीम, पच्चीस तीस युवाओं की टीम है, धीरे धीरे ये राज्य में भी बढ़ेंगे और सनई सनई ये लोग पूरे देश में भी पहुंचेंगे और व्यापक संगठन जब खड़ा हो जाएगा, एक ताकत खड़ी होगी, तब हमारा युवा संस्कारित होगा। मैंने उनको एक बात कही कि अपने युवाओं के संस्कारों के कैंप लगाओ, उनको शरीर से मजबूत बनाओ, उनको बलवान बनाओ। आज एजुकेशन के क्षेत्र में मैं कहना चाहूंगा कि जितनी मजबूत जाटों की संस्थाएं हैं इतनी दुनिया में किसी की भी नहीं है। आप आंकड़े उठा कर देख लें। और मुझे नहीं कहना चाहिए इस मंच से, हमारे लोग कई बार कहते हैं महाराज नजर लग जाएगी। कोटा में रोज सुसाइड की घटनाएं होती हैं, सीकर बचा हुआ है। क्यों बचा हुआ है? कि ये लोग खुद अपनी निगरानी करते हैं, खुद संस्कारित हैं, एक एक बच्चे पर नजर रखते हैं। मैं भी समय समय पर इनको प्रेरित करता रहता हूं कि अपने को देखना है कि इस चीज को, हाँ केवल मात्र आप एजुकेशन इंस्टीट्यूट चला नहीं रहे, आप निर्माण कर रहे हैं और ऐसे बच्चों का निर्माण कर रहे हैं। आज अपना क्षेत्र इस मामले में हम आगे बढ़े। हमारे बच्चे आज आर ए एस हैं, I P S हैं, आई ए एस हैं। उद्योग जगत के अंदर हमने बहुत प्रगति की है। आवश्यकता एक मंच पर आने की है। और मैं ये बच्चे उम्र में बहुत कम है, मेरे से तो तीन वन थर्ड आयु इनकी है, लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि इन्होंने आज वो करके दिखा दिया जिसकी जरूरत थी, सब लोगों को एक मंच पर बिठा दिया। आप सबसे मेरी निवेदन है, हम सब मिलकर के बैठे, मिलकर के चलें। वेद भगवान ने कहा, संगच्छ ध्वम संगवद ध्वम संगो मनांसी जानताम देवा भागम यथा पूर्वे संग जाना नाम उपासते। हम मिलकर के चलें, मिलकर के बोलें, मिलकर के बैठें, मिलकर के खाएं। जब हमारी ये भावना हो जाएगी तो फिर हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। लोग रोकने की कोशिश करेंगे, लोग आपको तोड़ने की कोशिश करेंगे, लोग आप में फूट डालने की कोशिश करेंगे, लेकिन हमारा विवाह विवेक यदि जागृत रहेगा तो हम पीछे नहीं हटेंगे। मेरी इन युवाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं और आप सभी लोग इनका उत्साहवर्धन करने के लिए, समाज की एकता दिखाने के लिए यहाँ पर आए हैं।
मैं आपका भी आभार व्यक्त करूंगा। संघे शुक्ति कलौ युगे, शक्ति कलयुग में संगठन की है। अगर संगठन किसी के पास है वो पूरी दुनिया पर राज कर सकता है, देश पर राज कर सकता है। मैं पुनः आपका आभार व्यक्त करता हूं, धन्यवाद, और आशा करूंगा कि हम इसी तरह से इकट्ठे मिलते रहेंगे, जुलते रहेंगे। बहुत बहुत आभार। भारत माता की, तेजाजी महाराज की, धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया और आभार परम पूज्य सीकर सांसद सुमेधानंद जी महाराज का। आपने अब ये कार्यक्रम किस दिशा में चलेगा उसकी भूमिका हम सभी के बीच रखी। हमें किस तरह की चर्चा और बातें इस मंच के माध्यम से करनी है उसकी भूमिका आपने हमारे बीच में रखी। और मुझे पूरा भरोसा है कि मंचासीन तमाम हमारे शीर्ष नेतृत्व को जब हम सुनेंगे तो कार्यक्रम के बाद एक बड़ा मैसेज लेकर के हम जाएंगे। मैं देख पा रहा हूं कि अभी अभी हमारे बीच तशरीफ लाए हैं बायतू से प्रत्याशी रहे भाई उमेदाराम जी बेनीवाल, एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें। देखिए, संघर्ष को हर आदमी प्यार करता है, संघर्ष को हर आदमी प्यार करता है। फतेहपुर से प्रत्याशी रहे आदरणीय बोस इंजीनियर श्रवण जी चौधरी, एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें। मकराना से प्रत्याशी रही और मकराना की वर्तमान प्रधान बहन सुमिता जी भींचर, आप तीनों से आग्रह रहेगा कृपया मुख्य मंच आकर के ज्वाइन करें, क्योंकि विधायक बनना और थोड़ा बहुत आगे पीछे रहना ये राजनीति का पार्ट है। हम तो आपको विधायक ही मानते हैं। कृपया तीनों मंच पर पधारें और स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें। उम्मीदवार जी बेनीवाल से भी निवेदन रहेगा, ऊपर आओ भी साहब। भाई अभिषेक जी चौधरी झोटवाड़ा से पार्टी के प्रत्याशी रहे, आपसे भी निवेदन रहेगा पधारें और मुख्य मंच पर स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें। हमारे बीच सीकर के उप जिला प्रमुख भाई ताराचंद जी धायल मौजूद हैं, आपसे भी निवेदन रहेगा आकर के मंच ज्वाइन करें। हमारे बीच नवलगढ़ के प्रधान और युवा शक्ति के प्रतीक झुंझुनू कांग्रेस के जिलाध्यक्ष भाई दिनेश जी चुंडा मौजूद हैं, आपसे भी निवेदन रहेगा पधारें और मुख्य मंच ज्वाइन करें। हमारे बीच लक्ष्मणगढ़ प्रधान भाई मदन जी सेवदा मौजूद हैं, आपसे भी निवेदन रहेगा पधारें और मंच ज्वाइन करें। हमारे बीच धोद प्रधान बहन सुनीता जी रणमा के ससुर और भारतीय जनता पार्टी के 2003 में धोद से प्रत्याशी रहे सम्माननीय रामेश्वर लाल जी रणमा मौजूद हैं, आपसे भी निवेदन रहेगा कृपया मुख्य मंच पर आकर के स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें।
मैं देख पा रहा हूं कि हमारे बीच दिनेश जी मांडेला, आशीष जी सुंडा, महादेव जी खदाव जोधपुर, चेतन जी चौधरी बाड़मेर, भैराराम जी बेनीवाल बाड़मेर, मानाराम जी सरपंच बाछड़ाऊ बाड़मेर। मानाराम जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरी धोती बांधने के लिए। और गड़बड़ हो रही थी बीच में धोती, आपने वहां बैठे बैठे नजर गई कि एक पल्ला खुल गया है, गड़बड़ नहीं हो जाए। मैं देख पा रहा हूं कि कल आपने शेखावाटी भास्कर और पत्रिका पढ़ा होगा, दोनों अखबार तेजामय थे, तेजाजी के रंग में रंगे हुए थे। जिन लोगों के सहकार से वो काम हो पाया, स्काईलाइन बिल्डर्स के जयपुर के डायरेक्टर मेरे भाई शंकर जी शेषमा यहाँ मौजूद है, एक बार जोरदार तालियां। देखिए तीस तीस बत्तीस बत्तीस उम्र साल की उम्र के लोग हैं, लेकिन व्यापार का बड़ा साम्राज्य आपने खड़ा कर रखा है। पूर लोगों को पूरी दुनिया में घुमाने वाले मेरे मित्र भाई सुमेर जी चौधरी रिवाइव हॉलीडे के ओनर यहाँ मौजूद है, आपके लिए भी एक बार जोरदार तालियां। हमारे बीच सीकर पीएमओ मेडिकल सुपरिटेंडेंट आजकल जिनको कहते हैं डॉक्टर महेंद्र जी खीचड़ मौजूद हैं, आपका भी एक बार जोरदार स्वागत। कल के बड़े विज्ञापन में बड़े सहयोगी रहे बालाजी एजुकेशन ग्रुप डीडवाना के डायरेक्टर मेरे सहपाठी भाई सुरेंद्र जी नेहरा मौजूद हैं, उनके लिए भी एक बार जोरदार तालियां बजाएं। हमारे बीच सीकर डीसीओ भाई बलदेव जी मोंड मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत। मैं देख पा रहा हूं सीकर विनायक हॉस्पिटल के डायरेक्टर दोनों सम्माननीय रिशपाल जी फौजी और मेरे अंकल आदरणीय रामधन जी बड़केसिया हमारे बीच मौजूद हैं, उनके लिए भी एक बार जोरदार तालियां। कल के विज्ञापन में सहकार निभाने वाले सीकर डेंटल हॉस्पिटल के डायरेक्टर भाई डॉक्टर महेंद्र दुलड़ हमारे बीच मौजूद हैं। हमारे बीच doctor Rajiv ji Dhaka senior resident SMS medical college और हॉस्पिटल जयपुर मौजूद है, आपका भी बड़ा सहयोग और बड़ा सहकार कल के विज्ञापन में रहा, आपके लिए भी एक बार जोरदार तालियां बजा करके उनका स्वागत करें। हमारे बीच शिव भगवान जी बगड़िया, रतन जी पिलानिया, कानाराम जी जाट जिला परिषद सदस्य, उर्मिला जी धायल पूर्व जिला परिषद सदस्य, सॉरी वर्तमान जिला परिषद सदस्य, ओम जी झीगर पूर्व प्रधान, रणवीर जी सेवर सरपंच लालाज, रामस्वरूप जी सरवड़ी सरपंच सरवड़ी, रामचंद्र जी भूकर सरपंच सेवा, चुनीलाल जी जानी सरपंच पेवा, रणवीर जी बिजानिया जिला परिषद सदस्य, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। और आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और मैं सबसे पहले आमंत्रण देना चाहूंगा बहुत सुंदर और सौम्य व्यक्तित्व के धनी, संघर्ष के पर्याय और बहुत कम उम्र में इस मुकाम तक पहुंचने वाले डॉक्टर विकास जी चौधरी, विधायक किशनगढ़। ईश्वर करे आप लंबी रेस के घोड़े साबित हो डॉक्टर साहब और समाज का मार्गदर्शन करते रहें। भाई डॉक्टर विकास जी चौधरी।
है समय नदी की बाट पे अक्सर लोग बह जाया करते हैं, है समय बड़ा तूफान प्रबल पर्वत भी झुक जाया करते हैं। अक्सर दुनिया के लोग समय में चक्कर खाया करते हैं, पर कुछ वीर तेजाजी महाराज जैसे होते हैं जो इतिहास बनाया करते हैं, इतिहास बन जाया करते हैं। गरिमामयी कार्यक्रम में पधारे मंचस्थ अतिथिगण, दादू वाणी को जन जन तक पहुंचाने वाले हमारे इष्ट तेजाजी महाराज के वचन और कर्तव्य निष्ठा को आगे बढ़ाने वाले परम गोभक्त प्रकाश दास जी महाराज के चरणों को वंदन करता हूं, प्रणाम करता हूं। जिनकी वाणी, जिनके फटकारे, जिनका व्यक्तित्व और हम जैसे नौजवानों को सही रास्ता दिखाने वाले राजस्थान प्रदेश के वरिष्ठ नेता सम्माननीय गोविंद जी डोटासरा साहब के चरणों को प्रणाम करता हूं। मैं उस जिले से आता हूं जहां महर्षि दयानंद सर्व सरस्वती हुआ करते थे। उनको पढ़ा है, देखा है, उनके नाम से जो विश्वविद्यालय है उसका मैं छात्र संघ का अध्यक्ष रहा हूं। लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य में महर्षि दयानंद सरस्वती को साक्षात रूप देने वाले सीकर सांसद सुभानंद सरस्वती जी के चरणों को प्रणाम करता हूं। विश्वविद्यालय में मेरे साथ रहे संघर्ष के पर्याय लाडनू से दूसरी बार विधायक भाई मुकेश जी भाकर को प्रणाम करता हूं। प्रणाम करता हूं जिनमें मेरी जैसी हुई, जिनको पाला बदलना पड़ा, लेकिन पाला बदलने के बाद भी अपने साथ एक कारवां ले जाने वाले विधायक मेरे भाई सम्मानीय सुभाष जी मील साहब, जिनके व्यक्तित्व को देखते हुए लगता है कि ये वास्तव में जाट है, ऐसे रतनगढ़ से विधायक सम्मानीय पूसाराम जी, राजस्थान में लंबे समय तक राजनीति क्षेत्र में काम करने वाले, इस राजस्थान की विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष रहे, उनके एक ऐसी समय परिस्थिति जीवन में आती है, वो हमारे बीच में नहीं है, लेकिन उनका प्रतिनिधित्व करते हुए उनके जो काम थे उन काम की वजह से उनके धर्मपत्नी यहाँ हमारे बीच में विधायक के रूप में है, मैं उनको प्रणाम करता हूं। तमाम मंचस्थ अतिथिगण, अपने अपने क्षेत्र के सारे वरिष्ठगण, इस जो राष्ट्रीय तेजा संवाद के जो सिपाही है, जिन सिपाहियों ने मुझे तेजा सेना के उन जाबाज सिपाहियों से मिलाने का काम किया है, मैं तमाम आयोजनकर्ताओं का आभार प्रकट करते हुए मैं आप सब लोगों से यही निवेदन करने आया हूं कि जीवन में सफलता और असफलता एक सिक्के के दो पहलू है। जीवन में हार जीत चलती रहती है। शिक्षा के क्षेत्र के कई लोग यहां बैठे हैं, लेकिन हम उस किसान परिवार से आते हैं जिस किसान परिवार ने देश की आजादी से लगाकर देश की सीमाओं को सुरक्षा देने के नाम पर और आज व्यापार के क्षेत्र में यदि सबसे कोई आगे है तो ये हमारा किसान परिवार आगे है। मैं अभी कुछ दिन पूर्व एक जोसफ के कार्यक्रम में था, मैंने उस समय भी ये बात कही। मैं जब अजमेर विश्वविद्यालय का अध्यक्ष हुआ करता था तो मैं एक डिबेट कार्यक्रम में हैदराबाद के उस्मानिया यूनिवर्सिटी में गया हुआ था। तो उन्होंने मुझे देख के एक प्रोफेसर ने कहा कि, कि आप जाट हो। मैंने कहा जी दिखने में तो लग रहा हूंगा। वो कहा दिखने में तो लग रहे हो, लेकिन इसका अर्थ मुझे समझाओ कि जाट क्या होता है। मैंने कहा जी अन्याय के विरुद्ध सबसे पहले जो खड़ा मिलेगा वो जाट होता है। मैंने कहा जी अपने वचनों के लिए अपने प्राण तक त्याग सके वो जाट होता है। हमारी देश की सीमाओं की सुरक्षा के करते हुए जिसके सीने में सबसे पहले गोली लगती है वो जाट होता है। जिसमें परिश्रम की प्रकाष्ठा हो, जिसमें करुणा का भाव हो, जिसमें त्याग और समर्पण हो, वो सबसे पहले किसी में झलकता हो तो वो जाट होता है। मैंने कहा जी जिसकी थाली में एक रोटी हो और यदि घर में मेहमान आ जाए और उस थाली को उस मेहमान के आगे करने की जिसमें क्षमता हो, जिसमें समर्पण का भाव हो, वो जाट होता है। लेकिन मेरे नौजवान साथियों, हमें समझना पड़ेगा, हमें समय को भांपना पड़ेगा। आपकी ऊर्जा, आपके जोश की हम कद्र करते हैं, लेकिन ये ऊर्जा और ये जोश सही दिशा में जाए, इसके लिए हम मंच पे बैठे तमाम लोगों को ये प्रयास करना चाहिए। तेईस साल की उम्र में जब भगत सिंह जी इस देश के लिए शहादत दे रहे थे, उनके शब्द मुझे एक किताब से पढ़ने को मिले कि जीवन में हर इंसान महत्वाकांक्षी होता है, जीवन में हर इंसान आशान्वित होता है, आशावादी होता है, जीवन में हर इंसान के लालसा होती है, लेकिन एक समय जब आता है जब वो उन सबको त्याग सके, ये कोई में क्षमता होती है, असली वही सफल होता है। इसलिए हमारे को भगत सिंह जी के विचारों को भी आगे बढ़ा, आगे बढ़ाना होगा। और मैं तो परम सौभाग्यशाली हूं, मैं किशनगढ़ की उस मार्बल नगरी से आता हूं जहां तेजाजी महाराज ने अपने सत्य वचनों के खातिर हजार बरस पूर्व हमारे सुरसुराज गांव में उन्होंने अपने प्राणों को त्याग दिया। मैं आप सभी तेजा सेना के तमाम सैनिकों को आह्वान करता हूं कि वहां पधारो। हम एक नेक्स्ट कार्यक्रम इस पूरी टीम के साथ वहां करना चाहते हैं और हमारे नौजवान कैसे स्किल से अपना काम करें, हमारे नौजवान कैसे व्यापार के क्षेत्र में काम करें, हमारे नौजवान कैसे हर फील्ड में आगे बढ़े, कैसे वो संयम रहे, कैसे शालीन रहे, कैसे विनम्र रहे। मुझे याद है जब मेरे गुरुजी गोपाल दास जी महाराज आज इस दुनिया में नहीं है, मैंने 2018 में एक चुनाव लड़ा विधानसभा का। सुभाष जी जिस प्लेटफॉर्म पे उस प्लेटफॉर्म से लड़ा, जहां लड़ने को मिले लड़ना चाहिए, लेकिन जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है वो आपका चरित्र है, आपकी फेस वैल्यू है। आप जहां भी रहो, यदि आपकी फेस वैल्यू है, यदि आप डट के खड़े रह सकते हो, अभी यदि आप संघर्ष करने वाले हो, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं लोग आपको आगे से बुलाएंगे। और जब मैं गोपाल दास जी महाराज के पास मेरे 2018 के चुनाव परिणाम के बाद गया तो उन्होंने मुझे दो लाइन कही, वो मुझे याद है कि तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, तू इंसान है कोई अवतार नहीं, गिर उठ चल दौड़ भाग, ये जीत संक्षिप्त है इसका कोई सार नहीं। इसलिए नौजवान साथियों, हम किसी भी फील्ड में सफल हों तो हमें ज्यादा उस जीत पे इतराना नहीं चाहिए, हमें संयमित रहना चाहिए, हमें शालीन रहना चाहिए और हमें असफलता मिले तो ज्यादा निराश नहीं होना चाहिए। ये जीवन के पहलू है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ये राष्ट्रीय तेजा संवाद कार्यक्रम इन नौजवानों को स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से आगे बढ़ाने का काम करेगा, इन नौजवानों के भविष्य की नींव को मजबूत करने का काम करेगा। मेरे यहाँ पधारे किसान परिवार के तमाम पिता तुल्य लोगों को प्रणाम करते हुए, यहाँ बेटी मातृ शक्ति जिसकी संख्या कम है, मुझे लगता है आगे इस, ये संख्या हमारी बढ़ेगी। तमाम मंचस्थ अतिथिगण और तमाम लोग जो मोती से महंगे हैं उनको प्रणाम करते हुए मैं अपने वाणी को विराम देता हूं। बोलो वीर तेजाजी महाराज की जय। जवान जय जवान। मैं पुनः वीर तेजा सेना के तमाम लोगों को धन्यवाद ज्ञापित करता हूं, मेरी तरफ से शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं कि मुझे आज इन जवानों और किसानों के कार्यक्रम में आने का मौका मिला। धन्यवाद, जय हिंद।
बहुत बहुत शुक्रिया सम्माननीय विकास जी चौधरी, विधायक किशनगढ़ का।
गोविंद सिंह जी जब विकास जी को सुन रहे थे तो हमें यह लग रहा था कि समाज का राजनीतिक भविष्य भी उज्जवल है। आप संघर्ष के पर्यायी रहे हैं और मैं अक्सर कहता हूं कि जिधर जवानी चलती है उधर जमाना चलता है, और उस कथन के आप प्रमाण हैं। खुद के ऊपर यकीन करके आदमी किस तरह से आगे बढ़ सकता है, आप उस बात के भी प्रमाण हैं। इसलिए मैं यह कहना चाहूंगा कि ख्वाबों की जमीन बंजर होने से पहले, धुआं धुआं या मंजर होने से पहले, हौसला मन का तीतर भीतर होने से पहले इस रंगीन कैनवास को रंगीन करना सीखना होगा और सबसे पहले हमें खुद पर यकीन करना सीखना होगा। अगर हमने इस कार्यक्रम के माध्यम से एक ही सबक, सबक ले लिया कि हमारा भरोसा खुद पर है, हम जहां खड़े हो जाते हैं वहां से कारवां शुरू होता है, तो हर आदमी आदरणीय विकास जी की तरह आगे बढ़ सकता है। आइए इसी श्रृंखला में हम आगे बढ़ें। उससे पहले हमारे बीच तशरीफ लाए हैं डॉक्टर भूप सिंह जी पूनिया, डॉक्टर किशोर जी रेपसवाल एडवोकेट, सुरेंद्र जी चौधरी, सुरेंद्र जी गोलिया, राजस्थान जाट तेजा फाउंडेशन, महेश जी चौधरी, छात्र नेता राजेंद्र जी गोरा, आप सभी का बहुत बहुत आभार। Pyarelal ji Khicha, director Vivekananda defence academy, Satish ji Sunda, chairman Satish gas agency, doctor Asha Lata ji Phogat, director SMS, senior doctor SMS hospital जयपुर, Bhikaram ji sarpanch, Jagdish ji sarpanch, आप सभी का बहुत बहुत आभार। और आइए आप इस श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं। मैं अगला आमंत्रण देना चाहूंगा राजस्थान की विधानसभा में खंडेला की जनता की आवाज बनकर के उभरे खंडेला विधायक बड़े भाई सुभाष जी मील को पधारें और इस शुभ अवसर पर इस युवा शक्ति का मार्गदर्शन करें। तेजाजी महाराज के जीवन मूल्यों को आत्मसात करने का आग्रह आप सभी से करेंगे। खंडेला विधायक भाई सुभाष जी मील।
राष्ट्रीय तेजा संवाद कार्यक्रम में हमारे बीच में अपनी गरिमामय उपस्थिति देते हुए कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष सम्माननीय श्री गोविंद जी डोटासरा साहब, हमारे सीकर जिले के सीकर लोकसभा के सांसद परम सम्माननीय स्वामी सुमेधानंद जी सरस्वती साहब, हम विधानसभा में हमारे साथी विधायक भाई विकास जी चौधरी साहब जो किशनगढ़ से हैं, सम्मानीय पूसाराम जी गोदारा साहब विधायक जी, सम्मानीय परम सम्मानीय श्रीमती सुशीला जी रामेश्वर जी डूडी साहब, हमारे बीच में हमारे छोटे भाई लाडनूं विधायक मुकेश भाकर जी, हमारे गुरुजी श्रवण जी चौधरी साहब, हमारे बीच में विराजमान सम्मानीय मदन जी सेवदा साहब, हमारे बीच में सुमिता जी भीचर साहब, ताराचंद जी दहल साहब, दिनेश जी सोंडा साहब, उमेद राम जी बेनीवाल साहब, रामेश्वर जी रनवा साहब और पूज्य संत परम सम्मानीय श्री प्रकाश जी दास जी महाराज साहब और इस कार्यक्रम में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका, वैसे तो बहुत सारी लंबी चौड़ी टीम है, लेकिन भाई श्री राम बिजारणे जी, सचिन पिलानिया जी, सम्माननीय ओंकार जी मोहन साहब, रामचंद्र जी और सभी इनकी टीम, सामने बैठे सभी हमारे समाज के जनप्रतिनिधिगण, नागरिकगण, जागरूक जन। सबसे पहले तो मैं एक जयकारा लगाऊंगा, बोलो तेजाजी महाराज की। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं राष्ट्रीय तेजा संवाद के सभी आयोजकों को कि आपने एक बहुत ही अच्छा कार्यक्रम बिरला ऑडिटोरियम में रखा। समाज के सभी जनप्रतिनिधियों को जो समाज में विभिन्न संस्थाओं में काम कर रहे हैं, विभिन्न क्षेत्रों में काम कर रहे हैं और अलग-अलग जगह समाज का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और समाज का एक तरीके से परचम लहरा रहे हैं, आप सबको यहां पर आमंत्रित किया और एक जगह बैठा कर हमने चिंतन का यह कार्यक्रम रखा। निश्चित रूप से आपका यह कदम बहुत ही स्वागत योग्य है। और जो सामने बैठे हैं, मैं तो व्यक्तिगत रूप से मानता हूं कि जो भी सामने जो प्रतिभाएं हमारी बैठी हैं, समाज की जो विभूतियां बैठी हैं, समाज के अंदर आपका योगदान हमसे बहुत कहीं ज्यादा है। कई बार हम तो फिर भी राजनीतिक चीजों को देख लेते हैं, लेकिन जो आप लोग जो सामने बैठे हैं, विभिन्न संस्थाओं को चला रहे हैं, वो सही तरीके में अगर देखें तो समाज को एक सही दिशा देने का काम आप सब लोग मिलकर कर रहे हैं। मेरा इस मंच के माध्यम से एक निवेदन भी है, जब भी हम कोई ऐसे कार्यक्रम करते हैं, सम्मेलन करते हैं, अधिवेशन करते हैं, तो ऐसे हर प्रोग्राम में से एक दो प्रस्ताव ऐसे पास होने चाहिए। मेरा व्यक्तिगत रूप से यह सुझाव है, ताकि उसका एक सार हो कि इसमें हमने ये दो प्रस्ताव पास किए और पूरे राज्य के अंदर, पूरे राजस्थान के अंदर एक मैसेज है कि वहां पे जो अधिवेशन हुआ, जो संवाद कार्यक्रम हुआ, उसके अंदर ये प्रस्ताव पास हुए और समाज को ये लागू करने चाहिए, क्योंकि ये हम जब शुरुआत करेंगे एक जगह से, तभी सही मायने में इसका हमें लाभ मिलेगा।
मैं मेरी तरफ से समाज के सभी विभूतियों से आश्वस्त करना चाहता हूं आप सभी को, मेरे लायक कभी भी कोई काम हो, आप अपने परिवार का एक छोटा सा सदस्य मानकर कभी भी मुझे आप फोन कर सकते हैं। मेरे घर के दरवाजे आप लोगों के लिए 24 घंटे खुले रहेंगे, आपको विश्वास दिलाता हूं। कोई उसमें राजनीतिक विचारधारा कभी आड़े नहीं आएगी, इस बात के लिए आपको आश्वस्त करता हूं। आज जिनके नाम पर हमारा ये कार्यक्रम जो तेजाजी के नाम से रखा गया है, सही मायनों में अगर हम देखें तो उनके जीवन से जो सार निकल के आता है, जो प्रेरणा हमको मिलती है, सत्य वचन और अपने प्रतिज्ञा के लिए प्राणों का भी बलिदान कर देना, या हम जिस समाज में या जिस जगह पर हम लोग अपना काम कर रहे हैं, अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, अपना जीवन जी रहे हैं, अगर उस रास्ते पर अपना बलिदान भी करना पड़े तो हमें पीछे नहीं हटना चाहिए। ये हमें प्रेरणा मिलती है। हम सब लोग अलग-अलग क्षेत्रों में काम कर रहे हैं और हमें सच्चाई के लिए अगर कोई भी कदम उठाना पड़े तो हमें कभी उसे हिचकना नहीं चाहिए। ये मेरा सौभाग्य है कि आज मुझे इस कार्यक्रम में आने का मौका मिला। थोड़े दिनों पहले एक भी और भी कार्यक्रम हुआ था जो सबका, उसमें भी मुझे आने का मौका मिला था। और एक बहुत अच्छी बात है, और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि जो नौजवान 25-25 साल के, 20-20 साल के, ये सब लोग मिलकर ये कार्यक्रम आयोजन कर रहे हैं। इससे बड़ी बात हमारे समाज के लिए कुछ हो नहीं सकती। इससे यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि हमारा समाज एक सही दिशा में जा रहा है। और एक सही भी है कि जब भी हम किसी सफर में जाते हैं या अपने जीवन का सफर तय करते हैं, चाहे समाज के तौर पे लें चाहे व्यक्तिगत तौर पे लें, हमें बीच रास्ते में रुककर एक चिंतन भी करना चाहिए कि हम जहां जिस मंजिल की ओर जा रहे हैं, कहां तक तो हम पहुंच गए हैं और क्या हम पीछे छोड़ के आ गए। तो ये एक तरह का जो पड़ाव आप लोगों ने रखा है, एक मशवरा करने का और एक आपस में बात करने का कि हमारा समाज कौन सी दिशा में जा रहा है, क्या हमें इसके लिए कदम उठाने चाहिए, तो एक बहुत अच्छा कदम आप लोगों ने उठाया है, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद करता हूं।
मैं तो ये कहता हूं कि जो सामाजिक चिंतक होते हैं, जो बुद्धिजीवी समाज के होते हैं, जैसे स्कूल कॉलेज चलाने वाले, शिक्षा संस्थान चलाने वाले, आप भी अपने सुझाव यहां पे दीजिए। हर व्यक्ति का सुझाव यहां पर महत्वपूर्ण है और निश्चित रूप से इस मंथन से अगर कोई बात निकल कर आएगी तो मैं तो आपको विश्वास दिलाता हूं कि उस प्रस्ताव को, उस बात को जितना मेरे से बन पड़ेगा, हमसे बन पड़ेगा, उसको हमारे समाज के, कौम के लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगे। इस बात के लिए आपको कहना चाहता हूं। आपने सभी आयोजक साथियों ने यहां पर बुलाया, मान सम्मान किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और सभी जो अतिथिगण यहां पर मंच पर बैठे हैं, विराजमान हैं, आपका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आपने इस संवाद के लिए समय निकाला, सभी का बहुत बहुत आभार करता हुआ मेरी बात को खत्म करूंगा। बोलो तेजाजी महाराज की।
बहुत बहुत शुक्रिया सम्माननीय सुभाष मिल साहब का। यह सच है कि इस तरह के आयोजनों का प्रयोजन तभी सार्थक हो पाता है जब हम वहां से कोई संदेश लेकर के जाएं, किसी बात का प्रस्ताव लेकर के जाएं। वो आपको कार्यक्रम के अंत में देखने को मिलेगा। जो साथी उठ कर के जा रहे हैं उनसे निवेदन रहेगा, मेरे ख्याल से आज के दिन गोविंद सिंह जी डोटासरा से ज्यादा व्यस्त कुछ नहीं है। लोकसभा, हाँ ये सच्चाई है, चुनाव सिर पर है, लेकिन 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 आपने ये कहा कि सबसे पहले आकर के बैठूंगा और सबसे लास्ट में जाऊंगा, एक एक आदमी को विदा करके जाऊंगा। यही शब्द पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज के थे कि सबसे पहले आकर के बैठूंगा, और आपने देखा कि आकर के बैठे भी हैं। इसलिए आप सभी से निवेदन रहेगा, कोई भी साथी खड़ा होकर के जाए नहीं। भोजन की व्यवस्था कार्यक्रम के बाद में है। जाते समय आपको तेजाजी महाराज का एक छोटा मेमेंटो स्टेचू दिया जाएगा, उसको आप अपने घर, प्रतिष्ठान या गाड़ी जहां भी चाहें रख सकते हैं। और मैं देख पा रहा हूं कि हमारे बीच अभी भी तशरीफ लाए हैं डोंगरगढ़ से विधायक प्रत्याशी रहे भाई डॉक्टर विवेक जी माचरा। कल के फुल पेज के विज्ञापन में सहकार निभाने वाली टीम ऑपरेशन तेजा के भाई गणेश जी महाबू, भाई देवेंद्र जी, भाई जितेंद्र जी, तारा देवी जी भाई सरपंच, सुनीता झाजड़िया जी राणासर सरपंच, सुविधा जी सीगढ़ पंचायत समिति सदस्य नवलगढ़, मानसिंह जी केरू, सुशील जी खीचड़ बुदाकाबास, राहुल जी भाकर राजस्थान विश्वविद्यालय, राहुल जी सोटवारा सरपंच, सीताराम जी चौधरी सचिवालय अध्यक्ष, महेंद्र जी जाखड़, महेंद्र जी जसरासर, सतपाल जी धीमा सरपंच गुंगारा, प्रदेश कांग्रेस कमेटी महासचिव राहुल जी भाकर, राजस्थान विश्वविद्यालय महासचिव भाई अरविंद जी झाजड़ा, दातारामगढ़ से भाई राजेंद्र जी धीजपुरा। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार। और अब मैं आपके बीच मंच पर आमंत्रण देना चाहूंगा लगातार दो बार से लाडनू की आवाज नहीं, संपूर्ण राजस्थान के आवाज, युवाओं की आवाज बनकर के, चाहे समाज का मंच हो, चाहे राजस्थान की विधानसभा हो, बिल्कुल बेबाक होकर के, बेधड़क होकर के अपनी बात रखते हैं और दम और खम के साथ रखते हैं। मैं आमंत्रण देना चाहूंगा मेरे छोटा भाई मुकेश जी भाकर को, आप पधारे और इस अवसर पर हमारा मार्गदर्शन करें। भाई मुकेश जी भाकर।
बोले तेजाजी महाराज की। आज वीर Teja Sena Rajasthan द्वारा रखे गए इस राष्ट्रीय तेजा संवाद कार्यक्रम में मंच पर विराजमान पूज्य श्री प्रकाश दास जी महाराज, कांग्रेस कमेटी के प्रदेशाध्यक्ष, पूर्व शिक्षा मंत्री रहे आदरणीय गोविंद सिंह डोटासरा साहब, मंच पर विराजमान सीकर में शिक्षा की अलख जगाने वाले वह लगातार दो बार सांसद आदरणीय सुमेधानंद जी सरस्वती साहब, रामेश्वर डूडी जी जिनके धर्मपत्नी और वर्तमान विधायक सुशीला डूडी साहब, अभी हमारे बीच पधारे राजस्थान सरकार में मंत्री आदरणीय खर्रा साहब, बड़े भाई और खंडेला से विधायक भाई सुभाष जी मेल साहब, रतनगढ़ से विधायक आदरणीय पूसाराम गोदारा जी, किशनगढ़ से विधायक भाई विकास चौधरी जी, मंच पर विराजमान समाज के विभिन्न क्षेत्रों से, राजनीतिक क्षेत्रों से पधारे सभी वरिष्ठ नेतागण, इस कार्यक्रम में मुख्य तौर पर संचालन की, इस कार्यक्रम को कराने की जिन्होंने बीड़ा उठाई, तेजा सेना के भाई श्री राम बिजानिया जी, भाई सचिन जी, भाई ओंकार जी मूंड साहब, रामचंद्र जी सरपंच साहब, समस्त वो युवा शक्ति जिन्होंने आज एक इस अनूठे कार्यक्रम की जयपुर के बीच बिरला ऑडिटोरियम में आपने इस कार्यक्रम को कराने का जो एक साहस दिखाया, जो एक काम हाथ में लिया, उसके लिए मैं वीर तेजा सेना का बहुत बहुत धन्यवाद अपनी ओर से, समस्त राजस्थान की युवा शक्ति की ओर से करना चाहता हूं। साथियों, तेजा सेना का ये दूसरा कार्यक्रम है जिसमें मुझे आने का मौका मिला। इससे पूर्व में सीकर में आप सबने एक कार्यक्रम रखा जिसमें जो स्कूलों में जो टॉपर बच्चे थे शैक्षिक दृष्टि से, उनका जो खिलाड़ी थे उनका, समाज की विभिन्न प्रतिभाओं का आपने सम्मान का कार्यक्रम रखा और उस कार्यक्रम में आपने मुझे पिछले साल आमंत्रित किया। उस मंच से भी मैंने कहा कि ना केवल ये तेजा सेना एक माहौल पूरे राजस्थान में ये बन गया कि समाज के नाम से अगर कोई संगठन बनेगा तो वो सिर्फ धरने प्रदर्शन हा उलट का काम करेगा, लेकिन आपने ये अच्छी पहल की कि पहला कार्यक्रम आपने ऐसा करा कि समाज की वो समस्त विभूतियां जिन्होंने समाज का नाम रोशन किया, अपने गांव का नाम रोशन किया, उनके सम्मान का आपने ये कार्यक्रम रखा है। और उससे ज्यादा खुशी इस बात की है कि आज दोबारा आपने ऐसे कार्यक्रम को यहां आज रखने का काम किया जिसमें सभी पार्टियों के वो लोग जो जीते हुए, जो समाज में अपना वर्चस्व रख रहे हैं, राजनीतिक क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, उनको बुलाकर उनके सम्मान का कार्यक्रम आपने रखा है। और ये एक अच्छी पहल है जिसका एक अच्छा संदेश पूरे समाज में, पूरे राजस्थान में जाएगा। आज हम सब लोग यहां बैठे हैं, समाज के बारे में, शिक्षा के बारे में मेरे से पूर्व वक्ताओं ने सब बातें रखी, लेकिन जब हम आज चिंतन के लिए यहां आए हैं तो हमें सबसे बड़े चिंतन की जरूरत आज इसलिए भी है क्योंकि कोई भी समाज जब पहल करता है तो लाखों लोग इकट्ठे हो जाते हैं। हम लोग पिछले लंबे समय से किसी एक झंडे के नीचे नहीं आ पा रहे और उसकी वजह हमारे लोग नहीं है, उसके लिए जिम्मेदार जो समाज के नेता जो लोग खड़े हैं वो लोग हैं। क्यों है? क्योंकि जब भी कोई समाज के नाम से हम लोगों को इकट्ठा करना चाहता है तो हम लोग इकट्ठे होकर एक ऊर्जा, एक आशा की किरण हम लोगों को दिखती है कि ये संगठन आज बना है और ये हमारे समाज के लिए कुछ करेगा। लेकिन जैसे ही ताकत हमारे हाथ में आती है, लोगों का भरोसा हम लोग जीतते हैं, तो एक बार समाज को कांग्रेस को बेच जाते हैं और दूसरी बार बीजेपी को बेच देते हैं। यह सबसे बड़ी विडंबना हम सब लोगों के सामने है। और फिर लोगों का यह भरोसा होता है कि भाई ये संगठन खड़ा हुआ है, थोड़े दिन चलेगा और फिर कोई ना कोई अपनी राजनीतिक इच्छा पूर्ति के लिए किसी न किसी पार्टी में वो घुस जाएंगे। तो इस बात का हम लोगों को सबसे बड़ा चिंतन करने की जरूरत है। जब ये तेजा सेना के लोग आए तो मैंने इनको कहा कि आप अपनी इस ताकत को बढ़ाओ, सबसे पहले हम लोग सब लोग आपके साथ खड़े मिलेंगे। लेकिन जो समाज आज ठगा महसूस कर रहा है, जो समाज आज ठगा महसूस कर रहा है कि ये संगठन बनेंगे, कहीं ना कहीं दूसरी पार्टियों में विलय हो जाएंगे, कहीं ना कहीं हम लोगों को बेच जाएंगे, उसका हम लोगों को विशेष ध्यान रखना है। और आज जरूरत है, क्योंकि जब भी कोई सामाजिक मुद्दा आता है तो हम लोगों के पास कोई ऐसा संगठन नहीं है जिसके भरोसे पे पूरे लोग इकट्ठे हो सके। तो आज हम लोगों को यह प्रेरणा लेकर जानी है कि हम लोग किस तरीके से भरोसा जीते हमारे लोगों का, समाज के लोगों का भरोसा किस तरीके से जीते। आज तेजाजी के नाम से इस कार्यक्रम को रखा। वीर तेजाजी महाराज को हम क्यों याद करते हैं? क्योंकि उन्होंने अपनी जबान के लिए अपनी जान दे दी। वो चाहते तो बच भी सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा कि मैंने अगर जबान दे दी तो मेरी जान से ज्यादा मेरी जबान की कीमत है। तो उस बात को हम लोगों को समझना पड़ेगा। आज हमारे इतिहास के बारे में सुमेधानंद जी ने बात कही, हमें लोगों को पढ़ाना पड़ेगा। आज वो किताबों में हम वही पढ़ रहे हैं जो पचास साल से जो पढ़ाया जा रहा है। मैंने विधानसभा में भी ये बात रखी कि महाराजा सूरजमल हम उनको पढ़ें, किशोरी देवी के बारे में बात अभी सुमेधानंद जी ने करी। तेजाजी महाराज हमारे लिए सबसे आगे हैं। इसके अलावा जो जागीरदारी प्रथा के खिलाफ नागौर में जो आंदोलन हुआ सामंतवादियों के खिलाफ, उसको हम लोगों को बताने की जरूरत है। हमें कुदन का वो किसान आंदोलन, कुदन का वो किसान आंदोलन जिसको ब्रिटिश संसद में जिसके बारे में बोला जाता है और हमारी नई पीढ़ी को उसके बारे में पता ही नहीं है। इन बातों पे हमें चिंतन करना पड़ेगा। हमें राजनीति, हम मंच पर बैठे हम राजनीतिक लोग हैं। आज समाज में ये नारा दिया जा रहा है, लोगों में ये नारा दिया जा रहा है पैंतीस बनाम एक, लेकिन हम कभी भी पैंतीस बनाम एक नहीं, छत्तीस कौम को साथ लेकर चलेंगे। और जो लोग हमें बांटना चाहते हैं उन लोगों को यह बताना पड़ेगा कि सामंतवादियों और किसानों में क्या फर्क है। सामंती जो सोच होती है वो कोई जाति विशेष नहीं, जिसकी सोच होती है वो ये चाहता है कि मैं लोगों को डराकर, उनको आपस में लड़वाकर और फिर राज करूं। और किसान कौम, किसान कौम ये चाहती है कि मैं लोगों के सुख दुख में खड़ा रहूं, उसके काम आऊं और फिर लोग हमसे जुड़े। तो इस बात को हम लोगों को फैलाना पड़ेगा। आज इतना बढ़िया कार्यक्रम आप लोगों ने कराया, जो यहां लोग बैठे हैं ज्यादातर लोग मारवाड़ और शेखावाटी से आए, बाकी और भी जगह से, लेकिन बहुतायत जो मुझे दिख रही है तो मारवाड़ के लोग हैं या शेखावाटी के लोग हैं। और वो दोनों सेक्टर जिन्होंने इस राजस्थान को दिशा दी, चाहे राजनीतिक रूप से हो चाहे किसानों को लेकर हो, मारवाड़ ने अग्रणी भूमिका निभाई। और आज पूरे राजस्थान की नजर शेखावाटी की ओर है। वो क्यों है? क्योंकि शिक्षा और आर्थिक रूप से जितना मजबूत शेखावाटी का किसान हुआ है उसको हम लोगों को समझना पड़ेगा। तो ये सब बातें आप लोगों के बीच आकर हमने इसलिए रखी है कि हम लोगों को इस बात को समझना पड़ेगा कि जैसा सुमेधानंद जी ने कहा कि कलयुग में संगठन की ही ताकत है। जो संगठित रहेंगे तो हम बचे रहेंगे और संगठित नहीं रहेंगे तो हमें कोई पूछने वाला नहीं है। यह सबसे बड़ी सीख हम सब लोगों को लेकर जानी पड़ेगी। कोई भी समाज का व्यक्ति आगे बढ़ता है तो यह समझना पड़ेगा कि हमें उसके खिलाफ, उससे नाराजगी, उससे इससे ना रखकर उसका मदद, उसको आगे बढ़ाने का काम हम सब लोगों को करना है। यही बातें आप लोगों के बीच करूंगा। सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय वीर तेजाजी महाराज, जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत शुक्रिया सम्माननीय मुकेश जी भाकर साहब का। आपका एक एक शब्द सीधा कलेजे तक इसलिए उतर रहा था क्योंकि आपकी एक एक बात प्रैक्टिकल है। मैंने कार्यक्रम के शुरुआत में कहा था कि गांव में अगर पांच जाटों के घर में धीणा है तो छाछ पूरा गांव खाता है, इसलिए हम सबको साथ लेकर के चलते हैं। आइए, अभी तक तो सम्मानित मंच हमें मजबूती दे रहा है, अब आप सभी का, आप सब की ओर से जब सम्मान करेंगे तब तक आप सबको यहां बने रहना है। कुछ संबोधन हो जाए और उसके बाद हम आपका सम्मान करेंगे। अभी जो आरएस का रिजल्ट आया था, एक दर्जन नव नियुक्त आरएस जो समाज के, उनका सम्मान हम करना चाहेंगे। समाज के कुछ भामाशाहों का सम्मान हम इस मंच के माध्यम से करना चाहेंगे। इसलिए आपसे निवेदन रहेगा कि कार्यक्रम के अंत तक आप सहकार बनाए रखें। तो आइए, अभी अभी हमारे बीच तशरीफ लाए हैं, सरकार में एक मंत्रालय ऐसा है जो काजल की कोठरी है। या तो उस मंत्रालय को मुख्यमंत्री खुद के पास रखता है या फिर उस आदमी को देता है जो उस काजल की कोठरी में से बिना कालिख लगाए बाहर आ जाए। और राजनीति में ऐसे लोग मिलना और ढूंढना दुर्लभ तो नहीं कहूंगा, लेकिन मुश्किल अवश्य है। मुझे इस मंच के माध्यम से एक कहते हुए खुशी है कि इस मंच के बीचों बीच जो एक खुददार आदमी साफे में बैठा है, जो अपनी बात का सच्चा है और हर बात बहुत ईमानदारी के साथ रहता है। इनके पिता, मैंने आपके बहुत सारे संबोधन सुने हैं, आप अक्सर बच्चों से कहते थे कि मेरे पिता विधायक रहे, मेरे पिता मंत्री रहे, मैं विधायक रह लिया। और ये देखिएगा, मन ये होता है, मैं विधायक रह लिया, पिता विधायक रह लिया, पिता मंत्री रह लिया, जमीन ही बेचनी पड़ी हमसे तो बाथरूम भी घर पर बना नहीं। ये राजनीति की ईमानदारी है और हमारा सौभाग्य है। आज देखो गोविंद जी कालजो काट ले जैसे सगळों को महाराज जी बोलबा ने खड़ा हुए सम्मान के साथ कहा, बिना कहे ही झावर सिंह जी का स्वागत। तो गांव में एक कहावत है कि गोडा पेट का नहीं लोड़े।
तो मैं तेजा सेना के प्रदेशाध्यक्ष भाई श्री राम जी बिजाणे से आग्रह करना चाहूंगा, आप पधारे और माल्यार्पण कर राजस्थान सरकार के यूडीएच मंत्री सम्माननीय झाबर सिंह जी खर्रा का स्वागत और सम्मान करें और आप जोरदार तालियों के साथ इस रस्म के साक्षी बने। जब हम आमंत्रण देने के लिए गए थे, जैसे पांचवी क्लास का बच्चा थूक अंगुली के लगा करके किताब के पेज पढ़ता है, वैसे फाइल का एक एक शब्द पढ़ रहे थे। मैंने साहब से कहा, मैंने कहा साहब अब कोई फाइल यूं ही अप्रूवल होगी नहीं, बस सिस्टम से होगी, एक एक चीज का बहुत बारीकी से देखते हैं। सम्माननीय झाबर सिंह जी खर्रा। और अब अगले उद्बोधन के लिए मैं मंच पर आमंत्रण देना चाहूंगा हमारे बीच मौजूद रतनगढ़ के विधायक और समाज के हर एक काम में बहुत मजबूती से आगे रहने वाले सम्माननीय पूसाराम जी गोदारा को आप पधारें और इस अवसर पर हमारा मार्गदर्शन करें। सम्माननीय पूसाराम जी गोदारा।
प्रदेश तेजा सेना के तत्वाधान में आयोजित राष्ट्रीय वीर तेजा संवाद कार्यक्रम में पधारे परम श्रद्धेय महाराज प्रकाश जी, परम सम्माननीय हमारे प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सम्मानित अध्यक्ष, सम्माननीय राजस्थान के किसानों की मुखर आवाज परम सम्माननीय गोविंद सिंह जी डोटासरा साहब, सम्माननीय हमारे राजस्थान की सरकार में यूडीएच मंत्री परम सम्माननीय जाबर सिंह जी खर्रा साहब, परम सम्माननीय हमारे सीकर से सांसद विद्वान सुबेनंद जी महाराज साहब, सम्माननीय साथी विधायक मुकेश भाकर जी लाडनू, किशनगढ़ विधायक विकास चौधरी जी, हमारे राजस्थान के किसानों के कद्दावर नेता रामेश्वर जी डूडी की धर्म पत्नी श्रीमती सुशीला जी, परम सम्माननीय हमारे खंडेला के विधायक सुभाष मील जी, सभी मंच पर आसीन हमारे समाज के प्रबुद्ध और कद्दावर नेता और कार्यकर्ता, सामने विराजमान सभी हमारे समाज के योद्धा, संभ्रांत गांव से लेकर जयपुर तक सभी समाज के अगुआ लोग जो सामने विराजमान है, सम्मानीय सभी सहभागी, सम्मानीय मातृशक्ति, मेरे पूर्व वक्ताओं ने बहुत शानदार तरीके से हमारे समाज को दिशा देने वाली बातें कही। निश्चित तौर से संगठन में शक्ति है और तेजा सेना जब गठित हुई तो इनका विचार हमारे पूर्व वक्ताओं ने बताया कि शायद एक हुल्लड़बाजी वाली होगी, लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहता हूं हमारे समाज के युवाओं को और आज के प्रदेश के तेजा सेना के अध्यक्ष भाई श्री राम बिजारणिया जी को कि इन्होंने प्रदेश में जो तेजा सेना का संगठन खड़ा किया है वो सभी वर्ग और जाति को किसी भी प्रकार की कठिनाई न हो, लेकिन अपने समाज के लिए ताकत के साथ समाज सुधार की तरफ, समाज को मजबूती देने के लिए और युवाओं को इतिहास, जैसे महाराजा सूरजमल जी हमारे समाज के बहुत बड़े महापुरुष हुए, वीर तेजाजी महाराज जिनका कोई सानी नहीं, वो अपने वचन कर्म से सच्चे थे। एक छोटे से काम के लिए, गुजरी की रक्षा के लिए अपने प्राण निछावर कर जो वादा किया उसको निभाकर अपने प्राण निछावर कर दिए। इससे समाज को ये संदेश जाता है कि हमारे राष्ट्रीय, हमारे प्रदेश के लोक देवता वीर तेजाजी महाराज, जिन्होंने समाज के लिए एक इतिहास बनाया और उनकी प्रदस्ता से समाज को आगे बढ़ने के लिए, संगठित होने के लिए, शिक्षित होने के लिए, चरित्रवान बनने के लिए और सम्मान के लिए प्रेरित किया। समाज की उन्नति हो, हमारे युवा है वो हमारे देश के, हमारे प्रदेश के और हमारे समाज के कर्णधार हैं और उनमें अच्छे चरित्र और गुणवान हो जिससे हमारे समाज का विकास हो, संगठन मजबूत हो, इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए।
और आप और हम सबको बिल्कुल मील साहब ने एक अच्छी बात कही कि सबके विचार आने के बाद एक इस प्रकार का प्रस्ताव पास होना चाहिए जिसका समाज के सुधार के लिए, समाज को आगे बढ़ाने के लिए और समाज की संजीदगी को कायम कर प्रगति के पथ पर आगे ले जाने की व्यवस्था कायम हो सके, क्योंकि सभी अपने अपने अलग-अलग विचार व्यक्त करते हैं और वो लोग आज हमारे समाज के बहुत से प्रबुद्ध लोग बिजनेस व्यापार में आगे हैं, हमारी राष्ट्रीय राजनीति और प्रदेश की राजनीति में पद प्रदर्शित कर रहे हैं, भले ही उनकी विचारधारा अलग-अलग हो, राजनीतिक विचारधारा अलग हो सकती है, लेकिन समाज के रक्षा के लिए, समाज के भले के लिए और समाज के संकट काल में उसको रास्ता दिखाने के लिए और एक दूसरे की मदद करने के लिए किसी भी प्रकार का कोर कसर नहीं रहे, ये भी पढ़ने को प्रतिज्ञा करनी पड़ेगी। खाली मीटिंगों से काम चलने वाला नहीं है। इसलिए संवाद का मतलब यह है कि अपना एक दूसरे से तारतम्य बना रहे, एक दूसरे के विचारों से आदान प्रदान होते रहे और जिसकी जहां आवश्यकता है वो उस, उस मौके पर सभी प्रकार के भेदभाव भुलाकर समाज को सामने रख करके आगे बढ़े। यही बात कहते हुए मैं लंबी बात नहीं कहूंगा, लेकिन तेजा सेना के पदाधिकारी व्यक्ति से हम लोगों को न्योता दिया, हम लोगों को यहाँ बुलाया और सभी अलग-अलग विचारधारा के समाज के लोग जिनको एक मंच पर लाकर इस जयपुर की राजधानी में जो एक संदेश दिया है वो समाज के लिए ऐतिहासिक होगा और आने वाले वक्त में भी आज जो भी मंथन और चिंतन का जहाँ व्यवस्था कायम हो, इसको सामने रख करके समाज की एकता के लिए, समाज की प्रगति के लिए काम करते रहे। इसी आशा विश्वास के साथ मैं पुनः तेजा सेना के सभी पदाधिकारियों को, कोर कमेटी को मेरे बुलाने के लिए और मुझे बोलने का मौका देने के लिए सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय तेजाजी महाराज।
बहुत बहुत आभार सम्माननीय पुसाराम जी गोदारा साहब का। इस कार्यक्रम की व्यवस्था में जो टीम, मैं ध्यान चाहूंगा सम्माननीय महाराज श्री सुमेधानंद जी और गोविंद जी का, सम्माननीय झाबर सिंह जी का, जो टीम व्यवस्था में लगी हुई है वो सारे समाज के वो लोग हैं जो कोई नेवी में है, कोई एयरफोर्स में है, कोई सीआरपीएफ में है, कोई दिल्ली पुलिस में है, लेकिन छुट्टी लेकर के इसलिए कि कमान हम संभाल लेंगे, किराए के भाड़े के बाउंसर बुलाने की जरूरत नहीं है। टीम ऑपरेशन तेजा ये ग्रुप है जिसमें करीब 150 से 200 यूथ जो बेल्ट की सर्विस कर रहे हैं और समाज के हर एक काम में सबसे आगे रहते हैं व्यवस्था बनाने में। उस टीम ऑपरेशन तेजा का भी बहुत बहुत स्वागत। और मुकेश जी, वो पीछे अभी मैं पानी पीने के लिए गया तो वो ये कह रहे थे कि मासा की, मैंने कहा कि भैया आपका सम्मान करवाएंगे लास्ट में, बोले सम्मान की जरूरत नहीं, हमारा तो ये काम करवा देना। मैंने कहा क्या? बोले हम सब की इच्छा है कि मुकेश जी भाकर की शादी में गोविंद जी के साथ तेजल सुपर डुपर पे डांस करें, तो उनको बुलाना पड़ेगा।
तो ये इच्छा मेरे को कार्ड भिजवा देना, मैं सबके पास भेज दूंगा। और अब नहीं, आज भी करेंगे, मैं भूमिका उसी की बना रहा हूं, ये तो बहाना है, उसी की भूमिका बन रही है। अब मैं अगला आमंत्रण देना चाहूंगा, जिस शख्स ने समाज को बहुत मजबूती से सींचा और समाज की आवाज को बहुत मजबूती के साथ उठाया, वो खुद यहां मौजूद नहीं है, लेकिन उस, उनकी मौजूदगी राजस्थान के युवाओं के दिलों में है, राजस्थान के किसानों के दिलों में है। सम्माननीय रामेश्वर जी डूडी, उनकी अर्धांगिनी और नोखा विधायक सुशीला रामेश्वर जी डूडी हमारे बीच मौजूद हैं। मैं चाहूंगा कि एक बार जोरदार तालियों के साथ उनको मंच पर आमंत्रण दें। सम्माननीय सुशीला रामेश्वर जी डूडी विधायक नोखा आए और मातृशक्ति का प्रतिनिधित्व करते हुए अपनी बात हमारे बीच रखें। कार्यक्रम के बाद भोजन की व्यवस्था है। देखिए, समटोनी के बाद परिवार के सारे लोग एक साथ बैठ करके भोजन करते हैं तो परिवार का मैसेज आता है। इसलिए आप सभी से निवेदन है, कार्यक्रम के बाद सारे साथ भोजन लेंगे और उसके बाद ही प्रस्थान करना है। सम्माननीय नोखा विधायक।
तेजाजी महाराज की जय हो। आज हमारे मंच पर बैठे हुए प्रकाशानंद जी महाराज ने बहुत ही सुंदर भजन अपनी सुरीली आवाज़ में गा कर के हमें सुनाया और वो बहुत ही आज से कितने साल पहले तेजाजी महाराज हुए थे और ऐसा लग रहा था कि वास्तव में वो भजन हम हमेशा अपने दिल में याद रखें तो आज भी हमें वही ताकत मिलेगी जो उस समय मिलती थी। और मंच पर बैठे हुए सभी महानुभावों, आदरणीय पूजनीय मेरे का मैं सम्मान करती हूँ और उनको बहुत बहुत नमन करती हूँ। हमारे सीकर से आए हुए स्वेदानंद जी महाराज और लक्ष्मणगढ़ से प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जी गो, गोविंद जी डोटासरा साहब, मुकेश जी भाकर साहब, सुबह सुभाष जी मिल साहब और विकास जी चौधरी साहब, इन सब का मैं बहुत बहुत मेरे दिल से सम्मान करती हूँ। आज सबने तेजा के प्रोग्राम संवाद का ये रखा राष्ट्रीय, इसमें सभी कार्य करने का मैं बहुत बहुत नमन करती हूँ। इतना सुंदर प्रोग्राम, आपकी साहस और ताकत, ये सब काम आपके ही हैं और आप ही इसने छोटे और मोटे सब मिलकर के आप भाई बहनों ने इस काम को किया, इसका बेड़ा उठाया और ये काम आपने बहुत मजबूती के साथ इसको किया, तभी ये काम सफल होता है। आज भी अपने किसान भाइयों के साथ वही ताकत है जो पहले थी, लेकिन इस ताकत को अपन सबल रखें और मजबूती के साथ काम लें तो वही ताकत आज मेरे भाइयों के पास है और इस काम को वे आगे इसी तरह से हमेशा आगे बढ़ाएंगे और हम सब आपके साथ हमेशा जुड़े रहेंगे, ये मैं आपको वचन देती हूँ। आपकी शक्ति हमसे ज़्यादा है, आप ही हमारे लिए सब कुछ है। आप अगर आगे बढ़ो दोगे तो हम आपके साथ तैयार रहेंगे। और मैं आपको वीर तेजाजी जो बिजारणिया साहब हैं, मेन अध्यक्ष हैं, और मेरे जो संचालन करने वाले सभी भाई बहन हैं, बहुत ही हौसले से उन्होंने काम किया। पहली बार काम करते हैं तो थोड़ा संकोच होता है, डर लगता है, और साहस बना करके काम करोगे तो आज भी मेरे ये भाई जाट जो हैं और छत्तीस कौम हैं, सबके साथ ताकत है और वो मजबूत है। और अपने इसी तरह से इसको हर साल जहां भी आपका प्रोग्राम होगा आपके लिए तैयार रहेंगे और आगे बढ़ाएंगे। सर्व सर्वप्रथम तो मैं वीर तेजाजी सेना के सभी सम्मानित पदाधिकारियों का तहे दिल से स्वागत करती हूँ और वीर तेजाजी के समर्पित तेजाजी संवाद कार्यक्रम का आपने आयोजन रखा। इस कार्यक्रम की हमें बहुत खुशी है कि आपने हमें अपने दिल से हमें बुलाया और हम यहाँ पर आपका बहुत ही मान सम्मान करने के लिए आए और आपने हमारा बहुत मान सम्मान बढ़ाया, बहुत ही हमें ऊर्जा ताकत दी और हमें बहुत हौसला बनाया। और जो आप समाज के लिए काम करने का संकल्प लेकर आए हैं, वो संकल्प भी अगर मेरी मातृ शक्ति इसमें आए तो वो संकल्प आपका दूर नहीं, आराम से हो सकता है। मातृ शक्ति बहुत बड़ी शक्ति है। घर का संचालन मातृ शक्ति ही करती है। मातृ शक्ति ही बच्चों के संस्कार देती है। वो बच्चे ही आगे बढ़ करके और देश का भविष्य बनते हैं। और उन्हीं मातृ शक्ति को मैं बहुत बहुत कहना चाहती हूँ कि बच्चों को अच्छे संस्कार दें, अच्छा व्यवहार सिखाएं। समाज में आगे बढ़ने के लिए सबसे खास होती है, मेन होती है, वो मेरी मातृ शक्ति होती है। वो मातृ शक्ति ही घर का संचालन करती है और वो तो अगर ताकत आगे बढ़े तो कोई समाज नहीं है जो उसको पीछे हटा सकता है।
और मेरी माताओं बहनों को मैं नमन करती हूँ जो आज मेरी सभा में आप सब ने बुलाया और हम सब आए और आपने हमारा बहुत मान सम्मान रखा और इसी तरह से हम आपके लिए तैयार रहेंगे। वीर तेजाजी महाराज की जय हो। धन्यवाद आपको बहुत बहुत।
बहुत बहुत आभार सम्माननीय सुशीला रामेश्वर जी डूडी का, आपने अपना अमूल्य समय हमारे लिए निकाला, हम आपके आभारी हैं। और अब महज दो उद्बोधन और बचे हैं, इसलिए कार्यक्रम नियत समय पर हम, हम समाप्त करना चाहेंगे। उसके बाद हमारे दस आर एस हैं, उनका सम्मान है, कुछ भामाशाहों का सम्मान है, सम्मानित मंच का सम्मान है। महज दो उद्बोधन हमें और सुनने हैं, लेकिन मैं देख पा रहा हूं कि मंच पर जो विधायक प्रत्याशी रहे हैं, प्रधानगण रहे हैं, उनका सम्मान भी करना चाहेंगे। मैं आमंत्रण देना चाहूँगा श्री नरेंद्र जी बाटड़ कोर कमेटी सदस्य पधारे और श्री श्रवण जी चौधरी विधायक प्रत्याशी फतेहपुर का स्वागत करें। मैं आमंत्रण देना चाहूँगा श्री रामचंद्र जी भूकर को, आप पधारें और बायतू से विधायक प्रत्याशी श्री उमेदा राम जी का माल्यार्पण कर स्वागत करें। मैं आमंत्रण देना चाहूँगा सीकर जिला कांग्रेस कमेटी की अध्यक्ष सुनीता जी गिठाला को, आप पधारें और हमारे बीच मौजूद मकराना प्रधान और मकराना से विधायक प्रत्याशी रही सुमिता जी भीचर का स्वागत करें। मैं आमंत्रण देना चाहूँगा श्री रामचंद्र जी सोंडा को पधारें और नवलगढ़ प्रधान श्री दिनेश जी सोंडा, अच्छा बाईपा में हो गए, दिनेश जी सोंडा का माल्यार्पण कर स्वागत करें। मैं आमंत्रण देना चाहूँगा श्री सचिन जी पिलानिया को पधारें और हमारे बीच मौजूद सीकर उपजिला प्रमुख श्री ताराचंद जी का धायल साहब का माल्यार्पण कर स्वागत करें। मैं आमंत्रण देना चाहूँगा मैं आमंत्रण देना चाहूँगा श्री महिपाल जी मेला को पधारें और हमारे बीच मौजूद लक्ष्मणगढ़ प्रधान मदन जी सेवदा का सम्मान करें। मैं आमंत्रण देना चाहूँगा श्री शिवपाल जी ख्यालिया को पधारें और हमारे बीच मौजूद धोद प्रधान के ससुर जी और वरिष्ठ भाजपा नेता श्री रामेश्वरलाल जी रणवा का माल्यार्पण कर स्वागत करें। राष्ट्रीय तेजा संवाद का ये दिव्य भव्य और गरिमामय समारोह इस समय अपने पूरे परवान पर है। अब बनेगी बात, हम चलेंगे साथ साथ, डाले हाथों में हाथ, इस संकल्प के साथ आज का ये राष्ट्रीय तेजा संवाद जयपुर के बीएम बिरला ऑडिटोरियम में संपन्न होने जा रहा है। हमारे बीच मौजूद हैं डॉक्टर पेमाराम जी खीचड़, हमारे बीच मौजूद हैं श्री प्रशांत जी भामू नारायणी ज्वेलर्स, हमारे बीच मौजूद हैं श्री बनवारी जी पिलानिया, आप सब, आपका बहुत बहुत स्वागत। हमारे बीच मौजूद है श्री कृष्ण जी थालोड़ सरपंच, हमारे बीच मौजूद है श्री चंद्रप्रकाश जी घिटाला राजल देसर, आप सभी का भी बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। हमारे बीच मौजूद है श्री बनवारी जी रपसवाल, आपका भी बहुत बहुत स्वागत।
राष्ट्रीय तेजा संवाद पर राधा किशन जी भाकर, अध्यापक, लेखक, नागौर के आप रहने वाले हैं, बुद्धिजीवी हैं, आप एक मेमेंटो लेकर के आए हैं, वो बाद में मंच से स्वीकार कर लिया जाएगा। और आइए अब हम सुनते हैं, दो है और दोनों एक उम्र एक है। ऐसा कहते हैं कि परिवार वो आगे बढ़ता है जिसकी रीढ़ और पीठ मजबूत हो। मुझे इस मंच के माध्यम से ये कहते हुए खुशी है कि इस किसान कौम की, इस जाट समाज की रीढ़ और पीठ आप जैसे लोग हैं, इसलिए अब हम रुकने वाले नहीं हैं, इसलिए आप तेजा सेना रुकने वाले नहीं हैं। महज 25-30, मैंने पहले भी कहा था, तेजाजी महाराज जब इस दुनिया को गायों के लिए छोड़ करके गए, उसमें उनकी उम्र थी महज 29 वर्ष। 29 वर्ष की उम्र में न अपनी जात की न अपनी पात की उस लाछा गुजरी की गायों को बचाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। दुनिया के इतिहास में इस तरह की मिसाल दूसरी नहीं मिलेगी। आइए, इतनी हमारी मजबूत रीढ़ और पीठ का आपने सुना, इनका सम्मान आप सबकी ओर से हम करना चाहेंगे, लेकिन उससे पहले अंतिम दो उद्बोधनों के रूप में मैं मंच पर आमंत्रण देना चाहूंगा। बिल्कुल खरी कहने वाले, बिल्कुल खांटी कहने वाले, बिल्कुल देसी रहने वाले, साफा भी आज भी बंधा बंधा यानी हमारी तरह अपने हाथ से बांधते हैं, हमेशा धोती में रहते हैं, हमेशा किसान कौम का जो ट्रेडिशनल कुर्ता है उसमें रहते हैं, हमेशा पैरों में जूती रखते हैं और जुबान को बहुत मजबूत रखते हैं। मैं श्रद्धा और सम्मान के साथ, बड़े आदर और अदब के साथ मंच पर आमंत्रण देना चाहूंगा राजस्थान सरकार के राज्य मंत्री, स्वतंत्र प्रभार यूडीएच मंत्री सम्माननीय झाबर सिंह जी खर्रा को पधारें। और इस शुभ अवसर, आज तो साहब जूती पुलिस करे लगे, मंत्री बने बाद में डेली करने लगा, पहले तो ऑन करता। देखो जूतियां अब भी पूरी माटी में सनी हुई है।
राष्ट्रीय तेजा सेना द्वारा आयोजित राष्ट्रीय तेजा संवाद में राजस्थान के विभिन्न ग्रामीण अंचलों से पधारे समाज के सभी सम्मान्य प्रबुद्ध वरिष्ठजन, युवा साथीगण, परम सम्मान्य मातृशक्ति और आपके बीच विशेष रूप से आमंत्रित आध्यात्मिक शक्ति के प्रतिरूप प्रकाश दास जी महाराज श्रद्धेय, हमारे बीच उपस्थित सीकर के सांसद स्वामी सुमेधानंद सरस्वती जी महाराज, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी राजस्थान प्रदेश के अध्यक्ष और लक्ष्मणगढ़ से विधायक श्रीमान गोविंद सिंह जी डोटासरा साहब, नोखा से विधायक और गत विधानसभा में 2013 से 2018 के कालखंड में नेता प्रतिपक्ष रहे श्रीमान रामेश्वर जी डूडी की अर्धांगिनी श्रीमती डूडी साहिबा, हमारे विधायक माननीय पूसाराम जी गोदारा साहब, किशनगढ़ से हमारे हैं हमारे विधायक, वैसे तो बहुत तकलीफ थी जिस दिन इनके साथ नाइंसाफी हुई, लेकिन फिर भी मैं किशनगढ़ की जनता का धन्यवाद देना चाहूँगा कि उस नाइंसाफी को इंसाफ में बदला। हमारे उनके साथ ही हमारे खंडेला से विधायक सुभाष जी मील साहब, हमारे फतेहपुर से प्रत्याशी रहे भाई श्रवण जी, उनका क्या नाम है, लाडनू से मुकेश जी बाखर साहब, हमारे मकराना से प्रत्याशी रही श्रीमती भींचर साहिबा, हमारे पार्टी के वरिष्ठ श्रीमान रामेश्वर जी रणवा साहब, हमारे सीकर जिले के उप जिला प्रमुख और किसी समय हमारे साथी रहे, लेकिन बाद में उछल कूद में मैदान से आउट हो गए, बायतू से प्रत्याशी रहे उमेदाराम जी, और हमारे दोनों प्रधान साथी, सम्मानित मंच और समाचित सदन। सबसे पहले तो मैं कई देर से सोच रहा था, इसमें कुछ संशोधन करने की आवश्यकता हमको। खेत किस्मत है, कोई दो राय नहीं है। जेली हमारा जेवर है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। हल हमारा हथियार है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। कलम, कंप्यूटर, सद शिक्षा, सद संस्कार और बोली पर संयम हमारे नए औजार। बीमारी एक ही जगह आके अटकती है। सकारात्मक बोलो, ऐसा मत बोलो कि समाज के बाकी वर्गों में उससे किसी प्रकार का हमारे प्रति प्रतिशोध का भाव पैदा हो या नाराजगी पैदा हो। खरी बोलने में कहीं कोई बुराई नहीं है और न कोई उसका बुरा मानता। हाँ, जिसका अहित हो रहा होगा वो जरूर बुरा मान सकता है। तो मैं निवेदन करना चाह रहा हूं कि वीर तेजा सेना द्वारा आयोजित आज के इस कार्यक्रम में समाज के हित में मेरे आने से पूर्व शायद बहुत कुछ मंथन हुआ होगा, लेकिन मोटा मोटी मैं तीन चार बातें आप लोगों से निवेदन करना चाहूंगा। आज की तारीख में हमारी तीन चार बहुत बड़ी कमजोरियां हैं और जब तक हम उन कमजोरियों को नियंत्रण करके, काबू में करके समाप्त नहीं करेंगे, तब तक मंथन से कोई बहुत अमृत निकलने वाला नहीं है। अमृत तब निकलेगा जब उन बुराइयों को हम खात्मा करने की ओर अग्रसर बढ़ेंगे। सबसे पहली बुराई है दिखावा। मुझे 40-50 साल हो गए इस बात को देखते हुए। कई तरह की बुराइयां इस कालखंड में आई, कुछ मिटी, कुछ नहीं पैदा कर दी गई। पिचहत्तर अस्सी के आसपास हमारे यहाँ एक नई बीमारी पैदा हुई थी। लड़की वाले ने लड़के वाले को कह दिया शादी समारोह से पहले कि सगा जत्ता साधन बारात में ले रहा हो बत्ता हजार रुपया कचौड़ा में ले जाइए। तो उस दौर में एक लड़के वाले ने कहा कि बोले भाई साहब तुमको बोलो, बोले एक सौ और एक साधन चाहिए मैंने। उस जमाने में साधन भी कम हुआ करते थे, आजकल तो आप चाहो तो एक हजार साधन एक, एक घंटे में इकट्ठे कर लो। हमने एक सौ एक साधन उसको कर दिया और वो एक सौ एक की जगह एक सौ ग्यारह साधन हो गए। एक सौ दस हुए तो फिर एक साधन और बुलाना पड़ा, एक सौ ग्यारह हो गए।
लड़की वाले ने एक लाख ग्यारह हजार रुपये कचोले में रख दिए, आ गए। दूसरे दिन बोले भाई साहब गाड़ी वालों को हिसाब भी करा जाओ। तो मैं उसके घर पे हिसाब कराने चला गया और हम एक लाख ग्यारह हजार तो लेकर आए थे और उसमें अस्सी हजार रुपये हमको घर से और मिलाने पड़े। गाड़ी वालों का हिसाब हो गया, फिर बाजा वालों का हिसाब करो, फिर दूसरे जो साधन के थे ऊँट, वो नाचने वाले ऊँट फलाना ढेकड़ा कर करा के मैंने कहा बोलो भाई साहब कहाँ रही हो? बोले भाई छोरी वाला ने भी मारे अरे बीस दूना आपा भी मर गया। तो मैंने कहा अब तो समझ में आ गई के? अरे बोले समझ में गए ठरको तो लागी गोख। तो एक तो ये ठरका सु बचवा की जरूरत, अब कितना बच पाएंगे कितना नहीं बच पाएंगे ये तो भविष्य के गर्भ में। दूसरा एक मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है, किसान और मजदूर जी मैं जाट से ऊपर, उसके दिमाग में एक रड़क नाम का कीड़ा, और उस रड़क ही रड़क में मैंने सैकड़ों परिवारों को, हजारों परिवारों को बर्बाद होते हुए देखा है। और जाट कब समझता है? जब कम से कम चार पुरुष मोटी दीवार उसके सामने नहीं आ जाए, उसके बाद वो कहता है कि भाई साहब अब कहीं भी सलटा दो काम है। मैंने कहा भाई अब कहीं हो? बोला मैं बहुत पचलियो फड़ा दीवार मेरे सु तो हाल ही कोने अब। तो एक इस रड़क नाम के कीड़े को जितनी जल्दी नियंत्रित कर लेंगे, मैं समझता हूं समाज का उतनी ही जल्दी भला होना शुरू हो जाएगा। तो दिखावा और ठरका और रड़क नाम का कीड़ा। अब तीसरा कह दूं क्या बात, कई बार सोचता हूं मैं, हम ये मानते हैं कि राजस्थान में जितनी जातियां, जितने समाज हैं, शायद जाट एकल समाज है जो सर्वाधिक आबादी वाला है। हम में दो चीजें, एक तो हमारा किशोर और युवा वर्ग का एक बड़ा हिस्सा मानता हूं मैं उसको, तो जिस रास्ते पर चल रहा है वो मैं समझता हूं किसी भी सूरत में ना परिवारों के लिए, ना समाज के लिए और ना राष्ट्र के लिए किसी भी रूप में उचित हो सकता है। एक तो उस पर नियंत्रण की आवश्यकता है। दूसरे, सामाजिक रूप से हमारे परिवार छिन्न भिन्न हो रहे हैं। अभी शायद तीन एक साल पुरानी बात हो गई, जयपुर की एक बहुत पोस्ट कॉलोनी, और उस पोस्ट कॉलोनी में एक स्ट्रीट कहते हैं, गांव में गली कहते हैं या स्ट्रीट कहते हैं, एक रोड, उसमें 20 मकान, और मकान भी इस स्थिति के थे कि कोई भी मकान 5 करोड़ से कम कीमत का नहीं था। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनकी आर्थिक स्थिति कैसी होगी। 20 में से 2 परिवार अन्य जातियों के थे, 18 परिवार जाटों के थे। मैं किसी परिवार से मिलने गया था, बैठे-बैठे बात चल गई। चली कैसे, मेरे क्षेत्र से एक फ़ोन आ गया और फ़ोन इस बात को लेकर आ गया कि साहब पति पत्नी में झगड़ा हो गया, हमने बेटी के ससुराल वालों के खिलाफ प्रताड़ना का, दहेज प्रताड़ना का मुकदमा दर्ज करवाया था, पुलिस उसमें कार्रवाई नहीं कर रही। तो मैंने कहा भाई मैं आ रहा हूँ, एक बार मिल लेना, बात करेंगे, समझाएंगे, फिर नहीं मानेंगे तो पुलिस से बात कर लेंगे। तो ये शुरुआत हुई तो बैठे बैठे बात चल गई। 18 परिवार जो हमारे समाज के बहुत संपन्न परिवार थे, सबके कोई ना कोई व्यवसाय था, उनमें 17 परिवार ऐसे निकल गए जिनमें या तो बहू ने मुकदमा कर रखा था या बेटी ने मुकदमा कर रखा था। उसके बाद मैंने कई बार इस बात को जहाँ बैठता हूँ, चर्चा परिचर्चा में बात आए तो ये भी मुझे करीब करीब ऐसे लगा कि इस प्रकार के विवादों का आंकड़ा भी तेजी से आगे बढ़ रहा है।
अब इसके पीछे क्या कारण है, क्या कारण नहीं है, कौन पक्ष गलत है, कौन पक्ष सही है, इसके बारे में भी हमें बैठकर मंथन करना चाहिए। और मैं तो ये मानता हूं कि हमारी परवरिश में कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ी रही होगी कि हम उन्हें अच्छे संस्कार नहीं दे पाए अपने बेटे बेटी या पोते पोती को, जिसकी वजह से इस प्रकार की स्थितियां उत्पन्न हो रही होंगी। तो इस बारे में भी मैं उम्मीद करूंगा कि आप निश्चित रूप से हम सब मिलकर मंथन करके और उसमें प्रयास करेंगे। तीसरा जो मैंने बताया दिखावा, कई बार अगर कोई सुधार की बात करता है, अभी पिछले दिनों कोरोना के कालखंड में जब प्रतिबंध लगा मेहमानों की संख्या पर, सैकड़ों शादियों में जाने का अवसर मिला। कहीं बारात में ग्यारह आदमी आए, कहीं बारात में इक्कीस आदमी आए, इतने ही मांडे वालों में मिले। बहुत जगह बातचीत हुई। मैंने कहा भाई बोलो कैसा लगा? बोले साहब लगे हो ना लगे हो तो पतो को नहीं, टेंट का अत्ता बचगा, हलवाई का अत्ता बचगा, बाजाला का अत्ता बचगा, और बीमा सु अत्ता रुपए की एफडी बेटी का नाम करवा दी। लेकिन कई जगह इसकी भी आलोचना बहुत हुई, काई जल्दी थी कोरोना निकले पास धड़ाका सू करता। तो भाई ई पर भी आपने थोड़ा सो विचार करना चाहिए। अगर कोई यहाँ को वो तो चलो मजबूरी मान लो, लेकिन अब भी अगर इस कालखंड में कोई इस प्रकार का प्रयास करे तो हमें उसको प्रोत्साहित करना चाहिए, तभी हम सकारात्मक रूप से आगे बढ़ पाएंगे। उम्मीद करूंगा जितना विवेक मेरे पास था उसमें से कुछ आपके समक्ष विचार प्रस्तुत किए हैं और आप गंभीरता से इन पर निश्चित रूप से मंथन करेंगे। इसी आशा और उम्मीद के साथ सभी का यथायोग्य अभिवादन। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
कहते हैं कि महानता विनम्रता के पीछे आती है। इतना सटीक संबोधन आपका रहा, लेकिन अंत में हाथ जोड़ करके कहा कि जितना मैं जानता था उतना आपको बताया। मैं तो ये कहूंगा कि आईना बनकर आ गया कोई, चेहरा अपना दिखा गया कोई, और प्यास थी हमारी चंद कतरों की और समंदर पिला गया कोई। समाज के सुधार का समंदर आपने हमारे बीच उड़ेला, हम आपके आभारी हैं। हमारे बीच रतनगढ़ विधायक इंदिरा जी खीचड़ तशरीफ लाए हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आभार। कृपया मुख्य मंच पर आकर के स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें।
आप जिलाध्यक्ष भी हैं, प्रधान हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत और सम्मान। अब एक मूल उद्बोधन और बचा हुआ है, लेकिन उससे पहले उसकी भूमिका बनानी पड़ेगी और भूमिका के लिए हमारे पास दो कलाकार हैं, तेजाजी महाराज की लीलन घोड़ी और एक नन्ना सा बाल कलाकार मौजूद है। तो वो सांस्कृतिक प्रस्तुति कौन सी होगी, आप एक आवाज में बताएं। मारी तेजल सुपर डुपर, जोरदार तालियों के साथ कलाकारों का आमंत्रण दें। और उसके बाद
और हमारे ये दोनों कलाकार भाई बनवारी लाल जी जाट जो कचौड़िया बस्सी के हैं और भाई प्रदीप खींचड़ जो छोटी बड़ी खाटू डीडवाना के हैं। पूरब और पश्चिम के बीच में आप सबके बीच तेजाजी महाराज की यशोगाथा को कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक और उत्तर से लेकर दक्षिण तक पूरी तरह पहुंचाने वाले एक बार जोरदार तालियों से अभिनंदन करें। और अभी देखो तेजल सुपर डुपर के बाद क्या-क्या ऊपर होता है, तो एक बार जोरदार अभिनंदन। म्यूजिक,
Singer Raju Rawal, DND Brothers on the track.
तालियों का भी म्यूजिक।
ए मारो तेजल सुपर डुपर बैठो लीलन गोली ऊपर जगरियो नागोरी सरदार रे। ए मारी नस नस महीने बसरियो मारी रग रग महीने बसरियो मारो खरनालिया सरकार रे। ए मारा तेजल का भला बाशक राज ए खेले ए उतर जासी जहर नाम तेजल को थू ले ले। ए तेजल गाँव गाँव पूजावे, ए तेजल गाँव गाँव पूजावे, खेड़ा खेड़ा में पूजावे, अनोखा तेजा जी का ठाट रे। ओ थाने गणी गणी खम्मर मारी हाथ जोड़ कर खम्मा मारा शुरू शुरा का नाथ।
हेलो, अब सभी से आग्रह रहेगा प्लीज आप बैठे, प्लीज बैठे,
राजी इंद्र देवता
प्लीज बैठे। बनवारी जी एक बार लास्ट में करेंगे डांस।
ओ राजी इंद्र देवता हो गयो, काली बादलियां बरसा गयो, बीरा भर गया समुद्र तलाव रे। ए गाना अलगो जापे गावे, बेटी ढोलक बजावे, ये बजनेरी बजना मायर।
Thank you, thank you,
ओ रावल गावे बजना में तेजा जी जाग जो, ओ सरणे आया ने सबने शोरा राख जो। ओ म्यूजिक डीएनडी को बाजे, ओ म्यूजिक डीएनडी को बाजे, ये नागोरी जाट नाचे तेजल थारा मेला मायर। ओ माने सोरा सोरा राकुर माने चरणा महीने राखो मारा ताहड़ जी का लाल वो। ए मारो तो रखवालो मारो तेजा जी महाराज रे, ए बिन मांग्या मन सब कुछ दी दो राखे मारी लाज।
कलाकार के अलावा बाकी लोग साइड में हो जाएं।
ए मारो तेजल सुपर डुपर बैठो लीलन गोड़ी ऊपर नागोरी सरदार रे।
सुमिता जी।
ए मारी नस नस महीने बसरियो, मारी रग रग महीने बसरियो, मारो खरनालिया सरकार रे।
Thank you, बहुत सुंदर। सभी अपनी अपनी जगह बैठे प्लीज। आप बिल्कुल कार्यक्रम का मूल अभी बाकी है, सभी अपनी अपनी जगह बैठे प्लीज। अगले एक मिनट में व्यवस्था बन जाए तब तो इस कार्यक्रम का करने का कोई औचित्य है कि हम मस्ती भी करते हैं लेकिन अनुशासन भी जानते हैं। पीछे डाइस के पीछे जितने भी साथी खड़े हैं, श्री राम जी, सचिन जी और रामचंद्र जी, तीन लोग रुकेंगे, बाकी नीचे जाकर के बैठे प्लीज। सारे साथी अपनी जगह ले लें, क्योंकि हमें हमारी समाज की बौद्धिक संपदा का भी सम्मान भी करना है।
पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज का जो जानदार और शानदार उद्बोधन के साथ जिस कार्यक्रम का आगाज हुआ था, हम ये चाहेंगे कि उसी के साथ समापन की ओर हम जाएं। अब मैं आपसे निवेदन कर दूं, महज 25 से 30 मिनट लास्ट ये कार्यक्रम और चलेगा। सम्मानीय गोविंद सिंह जी डोटासरा का उद्बोधन होगा। हमारे तीन विधायक प्रत्याशी, उनका एक एक मिनट का मैं निवेदन करना चाहूंगा विनम्रता के साथ, सिर्फ एक एक मिनट का, क्योंकि आग्रह आया है। और उसके बाद में हमारे जो आरएस हैं सात आठ वो मौजूद है, उनका सम्मान, पंद्रह बीस भामाशाह है उनका सम्मान, और उसके बाद में सम्मानित मंच का बड़ा सम्मान जिसको आप देखेंगे तो आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। उसके बाद सारे साथ भोजन करेंगे और उसके बाद प्रस्थान करेंगे। तो मैं उस शख्स को अब मंच पर आमंत्रण देना चाहूंगा। अगर मैं ये कहूं कि जिन दो लोगों की भूमिका इस कार्यक्रम को इतना सुंदर और भव्य बनाने में रही, वो दोनों पास पास, तीन लोगों की तीनों पास पास बैठे हैं, पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज, सम्मानीय गोविंद सिंह डोटासरा और सम्मानीय झाबर सिंह जी खर्रा। आपसे मिलने के बाद हम लोगों को कॉन्फिडेंस आया कि बिरला ऑडिटोरियम में कार्यक्रम किया जा सकता है। आपने कहा कि पूरे समय रहेंगे और किसको फोन करना बता देना, दिन में पांच बार भी फोन किया तो आपका रिप्लाई आया और जो काम का निवेदन हमने किया उसे आपने करके सूचित भी किया। संपूर्ण देश में अगर किसी प्रदेशाध्यक्ष की सबसे ज्यादा चर्चा है तो वो इस कौम के कोहिनूर सम्मान्य गोविंद सिंह जी डोटासरा है। और ये चर्चा इसलिए नहीं है, चर्चा इसलिए है कि काम करते हैं और दबा के करते हैं और उसके बाद उस काम को एंजॉय भी करते हैं डांस करके। मैं बड़ी श्रद्धा और सम्मान के साथ, बड़े आदर और अदब के साथ इस मंच पर आमंत्रण देना चाहूंगा सम्मानीय गोविंद जी डोटासरा, गोविंदा आलारे, सम्मानीय गोविंद सिंह जी डोटासरा।
बोलो तेजाजी महाराज की जय। सबसे पहली तो मैं आयोजकां बात को धन्यवाद देना चाहूं कि इतो शानदार अनुशासित गरिमापूर्वक कार्यक्रम थे आयोजित करे और मां लोगों ने भी बुलाया, इसके लिए थाको बहुत बहुत धन्यवाद। अपना राजस्थान का यूडीएच मंत्री परम सम्मानीय झाबर सिंह जी खर्रा साहब, सीकर सांसद परम पूज्य सुवेदानंद जी सरस्वती साहब, मंच पर बैठे हुए मेरे भाई, मेरे साथी विधायक भाई मुकेश भाकर जी,
मंच पे बैठे हुए हमारे बहुत ही वरिष्ठ किसान नेता, मेरे साथी विधायक पूसाराम जी, मेरे नेता रामेश्वर डूडी जी, जिनके नेतृत्व में मैंने सचेतक के रूप में राजस्थान की विधानसभा में काम किया आठ से तेरह में, आदरणीय सुशीला रामेश्वर डूडी जी, मेरे छोटे भाई जिनकी चर्चा पूरे राजस्थान में नहीं बल्कि राजस्थान से बाहर भी है, किशनगढ़ के नवनिर्वाचित विधायक विकास चौधरी जी, आदरणीय श्रवण चौधरी जी, मेरे प्रधान सम्मान्य मदन सेवदा जी, हमारे जिला अध्यक्ष और दिनेश सुंडा जी, हमारी बहन आदरणीय भीचर जी, मेरे कॉलेज के साथी और बहुत ही परम मित्र ताराचंद धायल जी, हमारे बहुत ही संघर्षशील, संघर्ष के प्रतीक भाई उमेदाराम बेनीवाल जी, मेरे आदरणीय बहुत ही सम्माननीय रामेश्वर जी रणवा साहब, मंच के ऊपर और कोई बैठे हो, हमारे इंद्राज खीचड़ साहब हैं, और बहुत ही एक ऊर्जा के साथ में नए सितारे खंडेला के विधायक, जिनको हम नहीं रख पाए लेकिन वो विधानसभा में आ गए। किसी भी रास्ते से आ जाओ भाई सुभाष, उस गोल चक्रीय में आ जाता है, वो नेता होता है। आप पार्टी किसी से आए लेकिन उस विधानसभा में आ गए, ये आपका वो जज्बा और जुनून था जिसने ये करके दिखाया कि मुझे आप नहीं तो ये, ये नहीं तो ये। तो मैं समझता हूं कि सब लोगों को आप सबने इतना सम्मान दिया, इतना प्यार दिया, और पहली बार किसी कार्यक्रम में इतना अनुशासन, मैं इस आपके अनुशासन को सल्यूट करता हूं, प्रणाम करता हूं। अब लास्ट में कहें भाषण ठोको, ऐसे एक से एक, एक से एक बड़ डायलॉग मार्गा, मैं क्या करूं?
अरे भाई पीसेड़न, अब पीसेड़न किया पीसा, एक बार नाज ने पीस दियो और पीसे फिर आटो उगो। अब खर्रा जी बोलगा, स्वामी जी बोलगा, तमाम नेता बोलगा, और आल तो एक गैल की पंक्ति में बैठे है ना, आने सरवण जी ने मौको दोगे तो मैं को माने सगला ने पछाड़ दी है। एक से बढ़कर एक शानदार उद्बोधन रहा, एक से बढ़कर के एक समाज के हित की सब लोगों ने बात कही। यही उद्देश्य है ऐसे कार्यक्रमों का, यही उद्देश्य है कि हम सब यूनाइट हैं, एक हैं, अनुशासित हैं और सब एक दूसरे का सम्मान करना जानते हैं। यही इसकी थीम है। जब मेरे कने श्री राम जी, बिजारनिया जी और हमारा रामचंद्र जी, सुंडा साहब, ओंकार जी, पिलानिया जी और तमाम लोग, गिठाड़ा जी, सब लोग आया, तो मैं क्यों भाई प्रोग्राम तो एक और भी हुई गया, मैं मैं तो पहली निकले पर पछ मैं सुनी के रोलो बेदो उगो। तो आपने समाज ने लोग इस दृष्टि से देखे कि आज है क्या आंकड़ो प्रोग्राम, अब तड़के छप्पा ने न्यूज जोर की मिलसी। मैं जद आया ने, मैं मुकेश जी सागे सी आया जना मैं आया ना पहली तो बस दो चार मीडिया वाला खड़िया बाकी यहाँ चिमको हुआ ऐसा के क्या आया, वो भी डाउट है कि मेसा के को नहीं आ सका। और फिर बोलिया एक माइक वालो लगाए, वो आजकल लगावे ले यहाँ घूमे बोला घूमे, अब कौन सो मन तो फिर कौन मेरे मुंडा के लगा बोले जाट के भेड़ा हो रहा आज। <laughs> मैं बिना हाथ लगा रहा मको बकस मेरा काका निठ्या सी बात करवाने बेड़ा हो यहाँ चौखी बात करांगा। तो पहलो काम, पहलो काम तो करनो है कि एज की चिमके ना अपने नाव हूं, आ की चिमक मेटबा की जरूरत है। अरे आ चिमक किया मिटेगी? खर्रा साहब बार बोलिया, मैं सौ प्रतिशत सहमत हूं कि तोल के बोलो, बहुत अच्छी बात है, तोलर बोलो पणे भी के आगे हक के लिए, समाज के हक के लिए जोर से बोलो और ताल ठोकर बोलो।
और जका बरसा से आपनो उपयोग कर रहे हैं, आपा ने एक दूसरे ने लड़ाबा को बस सावधान रहने की जरूरत है और बन खरो जवाब देने की आवश्यकता है। सबसे ज्यादा जकी कमी आज की तारीख में आपने जकी समाज में हो रही है, बा आ हो रही है कि आपा लोगों के उपयोग में आ रहा। सुभाष जी ने बुलाणु है जना के डोटासरे की रड़का काट दे, खर्रा जी ने सलटाणु है जाके डोटासरे ने पानू दे दे, ई की रड़का काट दे। थारे में दम है तो थे ही काटो ना, माने क्यों उपयोग में लियो? पार्टी विचारधारा आपकी जगह है, भी की बात करांगा, सब लोग करेंगे और करनी भी चाहिए, क्योंकि जके माध्यम से थे समाज में ऊपर उठ रहा हो, लोगों की सेवा कर रहा हो, अगर कोई पार्टी से कोई विचारधारा से बंदर थे जा रहा हो तो भी पार्टी के लिए भी विचारधारा के लिए थे बोलो, कोई आपत्ति को नहीं, पर यही उठा उठा डगड़ बगाओ डगड़ बगाओ, अरे बेटी का बापू क्यों बगावा, काई जरूरत पड़ गई आपने। आज मैं थाने कह जाऊं, आज को जो कार्यक्रम है ना, भी के बाद में कई लोगों के कान की किवाड़ी खुल जाएगी कि हम एक हो सकते हैं, एक हैं, समाज हित की बात करेंगे, 36 कौमों को साथ लेकर के चलेंगे। ये हम में जज्बा है, ये ज्ञान हम में है। हमने क्या नहीं किया बताओ ना आप। देश की आजादी में देख लो, किसान कम्युनिटी का कितना बड़ा योगदान, देश के लिए मर मिटने वाले, देश की सरहदों को सुरक्षित करने वाले, कितना बड़ा योगदान। आज हिंदुस्तान के अंदर और अपन जिस राजस्थान के निवासी हैं वहां पर अगर शिक्षा के अलग जगाने का काम किया है तो हमारे किसान कौम के नौजवान नौजवान साथियों ने किया है। मैं एक बात कहना चाहता हूं, ये श्रवण चौधरी जी जब मैं एलएलबी कर रहा था उस समय मेरे पास में आए, मेरे बुआ जी के बेटे के साथी थे, मैं नहीं जानता था। इन्होंने कहा भाई साहब थे बड़ा हो, एलएलबी कर रहा हो, कर ली है, मैंने एक बात बताओ, मेरो मन में ही आ रही है, मैं इंजीनियरिंग करी है लेकिन मैं नौकरी नहीं कर, और नौकरी लोगों ने लगाबा को धंधो करवो चाहूं, मैं क्यों ये क्या कर से हो। मेरे एक बार मन में आई गई उत्तर प्रदेश हूं फर्जी डिग्री लेसेंगे, मैं क्यों थे बताओ काई करना चाहो श्रवण जी? बोले मैं नौकरी कर लूंगा, मेरा परिवार पाल लूंगा, लेकिन मेरा एक सपना है कि मेरे किसान कौम के बच्चे और बच्चियां, बेटे और बेटियां ज्यादा से ज्यादा डॉक्टर और इंजीनियर बने। मैं नवासी से वकालत, 2005 से ही क्षेत्र में खर्रा साहब और मैं सा गई हा, ताराचंद जी भी, भी टाइम से ही लाग रहे ही। मैं एक ही बात हमेशा करता कि क्या लोगों के तकलीफ में आपा कोई काम आ सका, क्या लोगों की आपा आवाज बन सक्षम स्तर तक उठा सका, और की तरीके से आपने एक समाज में एक संदेश जावे कि मैं सब लोग बाग जका थाकी वजह से मंच के ऊपर हाँ थाकी क्या सेवा कर सका, आ एक दिमाग में रहती। मैं सोच रही हूं बैठे बैठे हो यही तो वोट दी, यही ऊंचा बैठावे, यही अपना भाषण सुने, यही ताली बजावे, यही माला गालें, यही मोमेंट तो दी, तो फिर आपनों के फर्ज बने। आ बात आपने बहुत विचार से करने की जरूरत है। जो व्यक्ति आज सम्मान देते हैं, जो व्यक्ति आज हमको इस ऊंचाइयों तक पहुंचाते हैं, सेवा का मौका देते हैं, हमारा भी तो फर्ज बनता है इन लोगों के लिए कुछ करने के लिए। उस फर्ज को हम लोग ईमानदारी के साथ में निभाएं। ये इस आज के इस पूरे कार्यक्रम का मैं समझता हूं कि अंतिम थीम होनी चाहिए कि जो समाज जिन व्यक्तियों को आशीर्वाद देकर के ऊपर बैठाता है और जो समाज में एक नया नाम देता है, प्रसिद्धि देता है, पावर देता है, वो 36 कौमों को साथ लेकर के करो, वो तो हमारा थीम संविधान है ही है। लेकिन अगर समाज के किसी व्यक्ति के साथ अन्याय होता दिखे तो हम सब एक होकर के सब चीज भूल करके आगे बढ़ें, ये हमारी बात होनी चाहिए। संयम से बोला, खरो बोला और समाज के हक के लिए जोर से बोला, और अत्य जोर से बोला कि कोई हिम्मत नहीं कर सके, कोई अन्याय करबा की, कोई अत्याचार करबा की कोई हिम्मत नहीं कर सके। अब बात करने की आवश्यकता है। शिक्षा के क्षेत्र में कोई कमी नहीं है, आपने समाज का लोग खूब आगे बढ़ रहे हैं, खूब आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन जके चीज की आवश्यकता ही वह आज ओंकार जी थे, था की टीम बिजाड़िया जी सब पूरी कर दी कि पहली लोगा में ही कि इन समाज का लोग इकट्ठा हुए तो अनुशासित को नहीं होगा। आज थे रिकॉर्ड तोड़ दियो, गिनीज बुक में नाम लिखा बड़ो सो काम कर दियो।
और महाराज श्री ने जिस प्रकार से अपना आशीर्वाद हमको दिया एक गायन के माध्यम से, मैं समझता हूं कि ये हमारी पूंजी है, इस पूंजी को हमको बचा के रखना है। हम महापुरुषों का इतिहास किस लिए पढ़ते हैं? हम महापुरुषों का इतिहास इसलिए पढ़ते हैं कि उनसे हम प्रेरणा ले सकें, उनसे सीख ले सकें, उनसे कुछ सीख सकें, उनकी अच्छी बातों को हम अपना सकें, इसीलिए तो पढ़ते हैं। कोई रात काली करबो लिखार थोड़ी ले भाई, रात काली करनी है जो किताब पढ़नी है, महापुरुषों की जीवनी पढ़नी है, तो भी पर अमल करने की आवश्यकता है। शिक्षा बार खर्रा साहब कह रहा है पांच चार एक चीज बोलियो, ए छोड़ दो, यही तो अपना आभूषण फिर पैरा ला कहीं आप <laughs> जखो गेणु आपणु है बिने छुड़ा रहा है, बात तो करड़ी कर रहा है, पर आज सरकार का मंत्री है भाई जी, माननी पड़ती है की बात। तो सब आप आपकी बात कही है, मैं थाने एक ही बात कहना चाहूं। एक तो थोड़ी सी आपने के ओ बड्डो है ओ छोटो है, मैं बड्डो हूं, मैं की को नहीं मानूं, बड़े को जो सम्मान है ना, वो बड़े को सम्मान बहुत जरूरी है। आज मैं देख रही हूं पहली बार, इसलिए मन बोलना पड़ रहा है महाराज साहब कि जो ही कोई सीनियर आदमी आ रहा था, हमारा जूनियर व्यक्ति खड़ा होकर के पीछे जा रहा था। ये बात जो जरूरी है वो जरूरी काम हो रही थी, अनुशासन जरूरी है वो जरूरी काम हो रहा है। आया हुआ एक भी व्यक्ति नहीं गया तो 101% सफल है था को कार्यक्रम। क्या अब भी आ रहा ही एक भी व्यक्ति गयो को नहीं था के कार्यक्रम में। और जका अखबार वाला, टेलीविजन वाला बारे नहीं हम पूछ रहा ने, मैं थाने लिख कर दूं कि भाई थाने बारे लाद ही को नहीं। बाने चोखी बात से कोई ज्यादा मतलब नहीं है। थे कोई फिड़को करो और बे छापे, कोई बैदो वैर बे भी मैं छापे के राष्ट्रीय तेजा संवाद यो और भी के मायने आ इया हुईर आ हुईर वो ब्यू आगे वो ब्यू पीछे, ई छाप बाकी खातर घूमे नहीं। तो बड़ो प्रोग्राम, इतो अनुशासित प्रोग्राम, इतनी डिग्नेटरी, और भी के बावजूद एक भी दिखेगा थाने कोई मीडिया वालो टेलीफोन कर बूझे ला मैं थाने लिख कर दे दूं, क्यों कोई बैदो होयोगे कोई फायदो होयोगे। तो भाई जी कोई बैदे फायदे के लिए चल में आगे।
क्या हम लोग अच्छा काम नहीं कर सकते? हम अच्छा नहीं बोल सकते? हम अनुशासित नहीं रह सकते? कर सकते हैं और कर रहे हैं, लेकिन हमारी आवाज सही जगह पहुंच नहीं रही है। और कुछ लोग किसी के बहकावे में आकर के चानण में फुद्दी पड़वा की आदत पड़ेड़ी है। चानणु है ना चानणु, तो बा फुद्दी कीड़ो है ना कीड़ो, भी कीड़े के पांख आ जाए ना, भी कीड़े के मचमचाट उठ जाए, कई बास्ते न बुझास्यूं, अरे बा बास्ते तो बुझे नहीं बुझे, भी को भोंगड़ो हो जाए। तो कम से कम बास्ते कानी फुदगले न मत जाबा दो। सोचो समझो, एक दूसरे को सम्मान करो। पार्टी की विचारधारा में टकराहट कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कम से कम सामाजिक बात हो। अभी मैं तो एक जगह हूं, काल परसों जो सबको कार्यक्रम हो, सकड़ा देख रहा कौन आवेगो, कांग्रेस आवेगी कोनी आवेगी, बीजेपी आवेगी कोनी आवेगी। कांग्रेस बीजेपी सगली थे पैदा करो और थाके कार्यक्रम में नहीं आवांगा जना माने ऊपर कौन बैठाओगे भाई। मैं एक बात कही, एक बार पहली भी कही, आज भी कह रहा हूं कि अगर कोई भी समाज, कोई भी समाज अगर कोई अच्छी बात करे तो बीच से आप ग्रहण करो, बीच से शिक्षा लो। राजपूत समाज भवानी निकेतन में एक कार्यक्रम करो, बहुत बड़ो कार्यक्रम करो, बहुत ही अनुशासित और बहुत ही गरिमापूर्वक। आज थे भी इक्विवेलेंट हो, आज कम वो की वो अनुशासन है, वो का वो संयम है, वो की वो सारी बातें हैं। तो मैंने कहा कि मैंने पांच बार देखा कि ठीक है, समाज ने अपने समाज के हिसाब से कार्यक्रम किया, लेकिन इससे भी सीखने की चीज है कि ये अनुशासित और इतने लोग आने के बावजूद भी सदैव विचारों के साथ में हर पॉलिटिकल पार्टी का प्रतिनिधि होते हुए भी उन्होंने समाज के हित में बात की, इसके अलावा कुछ नहीं किया। अगर ये चीज हम सब कर लेंगे तो मैं समझता हूं कि बहुत बड़ी बात हमारे लिए हो जाएगी। लेकिन आपने तो कहीं है कि भाई जी, हाँ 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 रड़काली तो अब खर्रा साहब कह दिया। अब मैंने एक बात बताओ, बीजेपी को डायलॉग कांग्रेस चुरा लेना तकलीफ को नहीं लगे? मैं दोबारा महाराज प्रकाश दास जी जब बोलबा लग ना मोरिया बोल गणो, मेरे तो यहाँ हुआ लगी आपाली बात। मैं, मैं ईमानदारी की बात कर रही हूं, मां ने कोनी बतायो थे मोरियो बोल जो। आपको भजन है बोलेगा, मैं क्या करूं बताओ। इसलिए ना ना आपा कोई बात को नहीं कराई है कि कोई। मैं तो जक्को महाराज बोलिया तो मां कहिए भाई मेरो भी शब्द में अब कोई सिर नहीं है, मैं को नहीं कही, मैं जानू ही को नहीं, आज पहली बार आशीर्वाद लिए। तो इसलिए ठीक है, अच्छो कार्यक्रम हुयो, जो अनुशासन, टाबरा ने पढ़ावो, कम खर्चो करवो और ज्यादा से ज्यादा लोगों के क्या काम आ सका, ये बात को एक समझ होनी चाहिए। और भी समझ से अगर आगे बढ़ांगा तो मैं समझू सब लोग संवाद करेगा। आवेगा फेज जब भी कोई समाज प्रगति करवा की बात करे तो कई ब्रेकर भी आवे, और भी ब्रेकर ने अगर अपन ढंग से पार कर लिया जना तो है आपा सफल, और भी ब्रेकर के चक्कर में बछेड़ देर रीढ़ की हड्डी ने भी तोड़ा लिया, निचली पानी में तेल की टंकी भी फोड़ा लिया, जना है अपनी असफलता। इसलिए ब्रेकर पार करना ही सबने सागे लेर चालनू है, हर समाज को सम्मान करना है, हर समाज के मायने अपनी आप चर्चा चालनी चाहिए कि नहीं ये लोग बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, जो कि आ तेजा सेना है आप बहुत शानदार काम कर रही है। आपके समाज में अलग जबा जगाबा के सागे सागे दूसरे सब समाज के लोगों ने सागे ले रहे हैं, आ अपनी क्वालिटी होनी चाहिए और अपनो मिशन होना चाहिए। क्योंकि जबकि तेजाजी के नाम से आपा मिशन चला रहे हाँ, तेजाजी तो गुजरी की गाय के लिए आपको प्राण न्योछावर करियो करियो, तो दूसरी कम्युनिटी के लिए आपको प्राण न्योछावर करियो, और वो भी भी दिन करियो जगह दिन बाकी शादी हुई ही, ठीक है ना। तो बाको जो त्याग है बत्तो तो आपा को नहीं कर सका, लेकिन भी से एक सीख और समझ ले सका कि आपा हर समाज के लिए उपयोगी सिद्ध हुआ, हर समाज के लिए मददगार हुआ, और आपने समाज ने आपने आबाली पीढ़ी ने आपा क्या मजबूत कर सका, वो मिशन आपनू रहना चाहिए। आज के कार्यक्रम में बहुत सा नब्बे परसेंट पिचानवे परसेंट युवा साथी ही, आकी बहुत बड़ी उम्मीद है, और बा उम्मीद आपने मन से है स्वामी जी। ए आ चावे कि देखो मैं थाने ता बनार बड़ा बनार ऊपर चढ़ा दिया, अब थे समाज ने आबाली पीढ़ी ने की तरीके से ऊपर ले जाबा को काम करो, बा को क्या, अ, कल्याण वे, क्या वे आगे बढ़े, क्या बा को भविष्य अच्छो वे, ई बात के लिए जके को जठे बल पड़े बठे भी न भी को योगदान देना चाहिए। मैं सीकर से आऊं, सीकर में काफी इंस्टीट्यूट ही शिक्षा की, डॉक्टर, मेडिकल। एक जमानो हो जद जिले से किसान कम्युनिटी का एक दो तीन कोई इंजीनियर या डॉक्टर बनता। आज है सरवण जी, हरिराम रणवा जी, चाहे वह गुरु कृपाला हुए, चाहे वह दूसरा बडाडर वाला हुए, चाहे वह प्रिंस वाला हुए, चाहे वह डेफोडिल वाला हुए, चाहे सारा का सारा ने मैं मैट्रिक्स वाला हुए, सब लोगों ने कहूँ समय समय पर आता गया। और अपनी कम्युनिटी के लोगों में एक गांव में एक डॉक्टर इंजीनियर को नहीं हो तो भी एक एक गांव में एक घर में पांच पांच डॉक्टर और इंजीनियर कर दिया। आपको तो बहुत बड़ो योगदान है समाज की शिक्षा के मायने, समाज ने आगे बढ़ावा में। तो आपने नेता से भी ये लोग उम्मीद करे है कि आपा क्या आन एक नई दिशा दिखावा, क्या सागे लेर चाला। इसलिए जठे जरूरत पड़े न बठे तो देखो आपकी बात करो, पण जठे जरूरत नहीं वह बठे गोफे में घाल और एक दूसरे पर बाठा मत बगाओ, क्योंकि लोग तो गोफ्यो भी देगा और बाठो भी देगा के डोटासरा तू जोर को बगा सके, और थाड़ो तो एकदम ठिड लागे, ये कोनी भाई ठिड लागे, एक लागे राग लो चार पांच एक बगावना डोटासरा कोई बेरो ही कोई पड़ा कहीं वागो। इसलिए कम से कम आपा एक दूसरे को तो लिहाज कायदो रखा कि जकी अनावश्यक बात है बा नहीं करा, जठे पार्टी की जरूरत है बठे आपा बात करा, कोई परहेज को नहीं। और जिया भी जो भी लोग जका बिजारनिया जी, ओंकार जी, रामचंद्र जी और तमाम सब लोग, सरपंच साहब और सचिन पिलानिया जी, गिठाल जी, जितने भी लोग हैं, इनको मैं एक विश्वास दिलाना चाहता हूं, जब भी इस तरीके से आप एक अच्छे कार्यक्रमों का आयोजनों, आयोजन करोगे, हम तन मन धन से आपके सब साथ में। जयपुर में जगह ले लो, बाहर तो खजानों करना ही है थारे। भाई खर्रा साहब बैठा है जयपुर में, बैठ बाकी जगह ले लो ढंगी सी, और बाकी को काम में सगड़ा जना कर लेंगा और जोरदार बैठवा की व्यवस्था हुए। ए किराए के कामा में कताक दिन चलांगा आपा।
कम से कम समाज के लोगों ने बैठ चिंतन कर। आज न्यूज बनेगी तड़के बड्डी के डोटासरो और स्वामी जी एक उगार सुभाष के भी एकदम पेचअप हो गोर बटेगा बठे यहाँ भाई जी काल आज ठे आज हाँ। पार्टी की जगह पार्टी के हाँ, बाकी सब एक हाँ, बाकी सब एक। और एक में भी एक बात मैं और कहना चाहूं, हर समाज के व्यक्ति ने हर दूसरे कोई न कोई समाज को एक बहुत अच्छो मित्र बनाना जरूरी है। आज ये बात की आवश्यकता है कि एक व्यक्ति, मैं अगर कोई दूसरी कम्युनिटी को अच्छो एमएलए मित्र बना लूंगा, मंत्री मित्र बना लूंगा या कोई और कोई मित्र बना लूंगा, तो मेरा काम या थाका काम मेरे से होने वाला नहीं होगा तो मैं भी मित्र से करा दूंगा। आपा कोई दूसरे समाजा का दुश्मन थोड़ी हाँ, बाने अठे राखो और अन्न कुएं पर राखो, ये ऐसी जचाइड़ो राखो भलाई। लेकिन भाई जी मामा भी एक कुमाण है, माने के है, नेता की बात है, मेरे पर ही लूं मैं दूसरे पर की पर लूं के पॉलिटिक्स पी है, ये पॉलिटिक्स पी के सागे पावर आवे, प्रोस्पेरिटी आवे, पॉपुलरिटी आवे और गेल को गेल बेटी को बाप भाग्यड़ो प्राउड भी आ जाए। इन चार पी के साथ प्राउड आ जाता है तो वो पावर भी खत्म, वो पॉलिटिक्स भी खत्म, वो प्रोस्पेरिटी भी खत्म, वो पॉपुलरिटी भी खत्म। और सरकारी कर्मचारी रे अधिकारी तो सेवानिवृत्ति पर छत्तोर गीता तो दे ना मानदोबा भी कौन दे। कोई नेता की कोई सेवानिवृत्ति देखी ये एक चपड़ासी की भी फोर्थ क्लास की भी सेवानिवृत्ति हुए हुए ने। हाँ तो मैं कह रही हूं ना तो, तो सेवानिवृत्ति कोनी हुए और यहाँ का यहाँ का नारा दे जको भाई जी सुनबा भी कोनी आवे। इसलिए मैं थाके ही कार्यक्रम से सीख लिए, था लोगों से सीख लिए, आयोजकों से सीख ले और संकल्प ले जावा कि सेवानिवृत्ति कार्यक्रम तो नहीं हुआ लेकिन गेलूं आके भाई यार आदमी तो ठीक ही हो। ई बात को पूरो प्रयास करांगा और मैं थाने पूरो आश्वासन दे जाऊं, जहां आपका पसीने की बूंद पड़ेगी वहां हमारा ब्लड की बूंद भी गिरेगी। तो हम लोग सब तैयार हैं, आप सब लोग आगे बढ़िए। एक भाई जी आपना आ और रहे, वो बड्डो है वो छोटो है, ऐसे कार्यक्रमों में ये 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 सब बराबर है, कोई न बड़ा है न कोई छोटा है। ये जिस दिन भाव आ जाएगा हमारा एक भी कार्यक्रम असफल नहीं होगा। हम आगे बढ़ेंगे और सब लोग हमारे उस जज्बे को, उस जुनून को, उस सोच को सलाम करेंगे और हमको साथ लेने की चेष्टा करेंगे। आज भी कई जगह प्रयास हो रहे हैं, आ नहीं कर दो और बाकी यहाँ हो जाओ, वो है ना, बिन मेटने की जरूरत है। बा बहुत खतरनाक बीमारी है, भी न बीजेपी बचे न कांग्रेस बचे न बसपा बचे। अगर बा बीमारी आपा लोगा से दूर नहीं कर पावांगा, वो संदेश अगर हमें नहीं दे पावांगा तो आपा प्रगति नहीं कर पावांगा, न आपनी कर पावांगा न अपने समाज को भलो कर पावांगा। इसलिए आपनो प्रयास है रहना चाहिए कि भाई प्रोग्राम आपा चाहे अपने हिसाब से करा, लेकिन कतई दूसरे समाज के बारे में कोई गलत बात नहीं हुए, ये बात को विशेष रूप से ध्यान रखांगा। और हर व्यक्ति आज चेष्टा करेगो कि मैं हर समाज के व्यक्ति से मेरी दोस्ती बढ़ाऊं, भी के भाईचारो बढ़ाऊं, भी के काम आऊं और जरूरत पड़े तो बिन मैं काम में लूं। जद अगर ई भाव के साथ में आपा समाज की कुरीतियां ना दूर करांगा और एक कार्यक्रम करांगा तो आपा हंड्रेड वन परसेंट सफल रहेगा। आपने में के कमी है मनिया बताओ, कोई कमी है क्या? कोई बछीड़ दे सकेगा यहाँ? तो भाई बछीड़ आपा सगड़ा ही लिए दे सका भाई जी, थे गेल ने हो लठ लिया कि मैं सेंटा हाँ, इसलिए आपा प्रगति कर सका, आगे बढ़ सका। अगर समाज साथ नहीं हुए और सब लोगों में सकारात्मक सोच नहीं हुए तो कोई भी आगे को नहीं बढ़ सके। आप सब लोग आया, आप सब लोग सम्मान करियो। अब देखो मैं थारी इतनी बढ़ाई कर दी है कि वो कार्यक्रम पूरो नहीं बजते एक ही नहीं उठा लो था ना। हाँ, आ एक आखिरी में बीमारी वही है हमारे विधानसभा के मायने ग्यारह बजे बारह बजे प्रश्न काल हुआ है और प्रश्न काल हूर भी के बाद के मायने आगे की व्यवस्था देवा ने स्पीकर खड़े हुए जना खर्रा साहब और सुभाष जी रे सगड़ा एमएलए देख रहे हैं, सागे पचास एक ऊट डाटू बारह भाग बाकी चेष्टा करें। और वो विधानसभा अध्यक्ष के बैठिए, मैं पैरों पे हूं, आसन पैरों पे हो, तो भाई जी भी है कि नौबत मत आबा दीजिए।
ए लाई आयोजक कहेगा है तो भाषण ठोक लिया, गड़ो साफ कर लियो, अरे भागा मकड़ो सम्मान को क्या हुयो। तो आपा ने सबने कार्यक्रम पूरो हुई जनगण मन बुलाओगा के जनगण मन बोला जठियादानी एक भी आदमी नहीं उठे लो। जहां भी जिस रूप में भी आपको हम लोगों की आवश्यकता हो, मैं मेरी नहीं कह रहा, हम सब आज आपके कार्यक्रम से संकल्पबद्ध होके जा रहे हैं कि जहां भी जरूरत पड़ेगी समाज को, आने वाली पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए जो भी न्यायोचित कार्य होगा, जो भी बात होगी, उसमें हम आपका साथ देंगे, आपके साथ खड़े मिलेंगे। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता था। एक एक शब्द बहुत मन के साथ आपने बोला। आपने अंत में जो बातें कही, हाँ, आसन पैरों पे है। पूज्य स्वामी सुमेधानंद जी महाराज के जिस प्रेरणाशील उद्बोधन के साथ आज के इस कार्यक्रम का आगाज हुआ, सम्माननीय गोविंद सिंह जी डोटासरा के शानदार उद्बोधन के साथ ही अंजाम की ओर पहुंच रहा है। बीच में सम्माननीय झाबर सिंह जी खरा ने नया रंग उड़ेला, हमारी युवा शक्ति ने नया रंग उड़ेला। मैं एक बात कहना चाहूंगा, जो चीज जहां से सीखने को मिले, अगर हमारे ब्राह्मण भाइयों से वेदुष से सीखने को मिलता है तो सीखना चाहिए। अगर हमारे राजपूत भाइयों से अदब सीखने को मिल रहा है, बोलना सीखने को मिल रहा है तो सीखना चाहिए। अगर हमारे दूसरे भाइयों से, बढ़िया भाइयों से हमें विनम्रता सीखने को मिल रही है तो सीखना चाहिए। ये कार्यक्रम न किसी को उठाने के लिए है, न किसी को गिराने के लिए है, न किसी को पीछे धकेलने के लिए है। ये कार्यक्रम सिर्फ और सिर्फ किसान, कौम, जाट समाज को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से निहित है। मैं अक्सर ये कहता हूं कि न किसी से ईर्ष्या, न किसी से होड़, हमारी अपनी मंजिलें, हमारी अपनी दौड़। इस कार्यक्रम की जब टैगलाइन हमने दी थी, सम्माननीय झाबर सिंह खर्रा, झाबर सिंह जी खर्रा ने उसमें संशोधन किया। जब मैंने ये लिखा था कि खेत किस्मत जेड़ी जेवर हल हथियार, कलम कंप्यूटर किताब हमारे नए औजार, उसको संशोधन करते हुए कहना चाहेंगे झाबर सिंह जी कि खेत किस्मत जेड़ी जेवर हल हथियार, कलम कंप्यूटर किताब सरोकार संस्कार हमारे नए हथियार। आइए पूरे प्रदेश की युवा शक्ति तेजाजी महाराज के जीवन दर्शन को आत्मसात करते हुए आगे बढ़े। अब एक एक मिनट के तीन उद्बोधन जो हमारे विधायक प्रत्याशी रहे हैं उनका हम सुनेंगे, उसके बाद में सम्मान और उसी के साथ पूज्य प्रकाशदास जी महाराज के अंतिम एक भजन के साथ इसका समापन। तो मैं इस श्रृंखला में एक मिनट निवेदन करना चाहूंगा, फतेहपुर से विधायक प्रत्याशी रहे आदरणीय शिक्षाविद श्रवण जी चौधरी आप पधारें और हमारा मार्गदर्शन करें।
वैसे तो भाई साहब के बोलने के बाद बचता नहीं है, परम सम्माननीय महंत स्वामी जी को प्रणाम। एक मिनट का मुझे मौका मिला तो मैं तेजाजी महाराज के जीवन को जन्म से लेके उनके निर्माण तक की बात को कह दूं। तेजाजी का रियल मान सम्मान इज्जत करनी है तो सबसे पहले तेजाजी का बचपन में शादी हो गई, यानी माँ बाप के कहने से ब्याह हो गया, तो युवा पीढ़ी को इसकी पहली पालना करनी चाहिए। माँ बाप जी की छोरो छोरी देख दी भी कह सके ब्याह कर दी, पहली प्रेरणा तो वह है। आगे चाला तेजाजी की माँ कहो के हाली के बायोड़ा मूंग मोठ निपजे तेजा रे, हाली के बायोड़ा मूंग मोठ निपजे तेजा रे, थारे तो बायोड़ा मोती नीपजे तेजा, थारे तो बायोड़ा मोती नीपजे। इसका मतलब है खेती धनी सेती जो भी धंधा व्यवसाय करते हो उस पर अपना ध्यान खुद रखो। आगे चले चरित्र की बात आती है तो चरित्र की बात आती है तो जैसा गोविंद भाई साहब ने कहा कि उस दिन शादी तेजाजी की थी, शादी तो बचपन में हो गई थी, लेकिन तेजाजी और आपकी धर्मपत्नी पेमल से आपका कोई वैवाहिक संबंध नहीं था। उस रात पहुंचे थे। आप सोचो एक पति पत्नी पहली बार मिलने जा रहे हैं और बाहर एक गुजरी ये कहती है मेरी सहायता करो। एक युवा 20-22 साल का, 28-25 साल का लड़का अपने धर्मपत्नी से पहली बार मिलने जा रहा है, उसको छोड़ के गुजरी की गाय में निकल जाता है। ये दोस्तों चरित्र की सबसे बड़ी परिभाषा होती है जो सीखे तेजाजी से। एक सर्प जो अग्नि में जल रहा था उसको बचाने का मतलब है पराया कोई आदमी पीड़ित हो उसका बचाव करें, वो सीखें तेजाजी से। फिर सर्प को वचन दिया, वचन देके वापस वहां आके अपने जीवन की कुर्बानी दी, ये सीखे तेज से। ये सारी बातें हम सीख जाते हैं तो हमारे सारे कार्यक्रम सफल हैं। मंच पे राजनीति के सब लोग बैठे हैं, मैं तो खैर अभी इसमें चार महीने से हूं, एक शिक्षा से जुड़ा व्यक्ति हूं, और शिक्षा की बात करें तो साहब बिल्कुल हम सब पांचों छह लोग यहाँ बैठे हैं, सोडा जी और सब लोग हम यहाँ बैठे हैं। शिक्षा में मैं उस सीकर से आता हूं, मुझे कहने में कोई शक नहीं है, जिन स्कूलों में आपके समाज के बच्चों का एडमिशन नहीं होता था उस शहर की शिक्षा नगरी बनाने वाले आप ही के समाज के लोग हैं। ये बात उन्नीस सौ नवासी की है। डोटासरा साहब आपने फेस भी किया होगा शायद इस चीज को, दाऊजी भाई साहब आपने जहां एडमिशन नहीं होते थे नाम देख के, आज राजस्थान उत्तर पूरी भारत में सब लोग काम कर रहे हैं। हम शिक्षा वाले आपको विश्वास दिलाते हैं कि आने वाले समय में हम लोग इस चीज को, इस शिक्षा को और ऊंचा लेके जाएंगे। आपका साथ समर्थन मिलता रहे, आगे से बना रहे। और जैसा गोविंद भाई साहब ने कहा कि भगवान कनु, गुरु कनु और माइत कनु कम नहीं मांगना चाहिए, तो आपने यूडीएच मंत्री बैठे ही, जब मैं भी और डिमांड करना चाहूंगा कि समाज के लिए कोई जमीन दान कर दो, गिफ्ट कर दो, टोकन मनी पे करा दो, ताकि आप लोग सभागार बन जा और बढ़िया काम कर सका। समय सीमा ही अतो बोल पाऊंगा उससे। राम राम प्रणाम, बोलो तेजाजी महाराज की जय।
बहुत बहुत शुक्रिया।
जूते फटे पहनकर आसमान चढ़े थे और सपने हमेशा औकात से बड़े थे। या जितने भी शिक्षाविद बैठे हैं, चाहे श्रवण जी चौधरी हो, चाहे आदरणीय जोगेंद्र जी सुंडा हो, चाहे रामदास जी ढाका हो, चाहे मेरे गुरु बेल रणवा जी हो, चाहे वीरेंद्र जी ढाका हो, आप सब लोगों ने बड़ी सोच की वजह से अपना ये मुकाम पाया है। आपको शुभकामनाएं। अब अगला निवेदन, विधानसभा चुनाव में एक शब्द चला था, बायतू की आवाज। मैं ये कहता हूं कि उमेदाराम जी, आप सिर्फ बायतू की आवाज नहीं है, आप संघर्ष की आवाज हैं, आप समाज की आवाज हैं, आप इस किसान कौम की आवाज है। पधारें और संक्षेप में अपना उद्बोधन हमारे बीच रखें।
बोलिए तेजाजी महाराज की। आज राष्ट्रीय तेजा संवाद कार्यक्रम में पधारे हुए पूज्य गुरुजी के चरणों में वंदन करते हुए हमारे राजस्थान सरकार के मंत्री खर्रा साहब, जो अभी समाज के लिए खरी खरी और मजबूत बातें अपने को बताई, उन पे सब अमल करें। और सुपर नेता प्रदेश के डोटासरा जी, जो राजनीति के हिसाब से हो या समाज के हिसाब से हो, सभी तरफ से अपने को अच्छी सुपर बातें बताई, वो सारी बातें अपने जीवन के अंदर ग्रहण करने का प्रयत्न करें। डूडी जी, फूसाराम जी, विकास जी, पूज्य गुरुजी विधायक साहब, सॉरी सांसद साहब, सुवेनानंद जी, मील साहब, बाकर साहब, सुंडा साहब और श्रवण जी, ताराचंद जी और सम्मानित मंच और पूरे प्रदेश से पधारे हुए समस्त समाज के मौजीज जिम्मेदार व्यक्तियों, युवा साथियों, मातृशक्ति, आपने हमारी तरफ से घना घना राम राम शाह। अब उद्बोधन की बात करें तो मैं इतना काबिल नहीं हूँ, सक्षम नहीं हूँ कि इनसे ऊपर कुछ बता सकूं। मैं तो इतना ही कहूँगा कि पूर्व वक्ताओं ने, जो बापजी ने, सबने अच्छी अच्छी बातें बताई, उन सभी बातों को अपने को ग्रहण करना जरूरी है। ये नहीं कि यहाँ से उपदेश सुन के निकल गए और कहने को अच्छी अच्छी बातें करते रहें, उन्हीं बातों को खुद के ऊपर लागू नहीं करेंगे तब उनका ना तो कोई सुनने का फायदा है और ना कोई यहाँ आने का फायदा है। मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ तेजवीर सेना के समस्त पदाधिकारियों को, सचिन जी, श्री राम जी और समस्त उनकी पूरी टीम की उन्होंने कड़ी मेहनत करके पूरे राजस्थान के राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए समस्त समाज के बंधुओं को एक जाजम पे बैठाया और सभी जो व्यापार जगत से जुड़े हुए हैं, चाहे सर्विस से जुड़े हुए हैं, अलग-अलग चाहे समाज सेवा से जुड़े हुए हैं, सबको एक जाजम के बैठाकर समाज के लिए चिंतन करने के लिए यहाँ एकत्रित किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। हम सबको समाज के लिए हमेशा एक रहना है, पहले अपना समाज और फिर दूसरी बातें आती है, लेकिन अपना हित बढ़ाने के लिए दूसरे का नुकसान भी नहीं करना है। और अपन सबको एक दूसरे के ऊपर संकट आता है तो सबको एकता का परिचय देना है, चाहे समाज पे संकट आए, चाहे प्रदेश पे संकट हो, चाहे देश पे संकट हो, संकट की घड़ी में सब आगे की पंक्ति के अंदर डटकर लड़ना ही हमारे समाज का इतिहास रहा है। हमारे पूर्वज उन अभावों के अंदर जिए हैं, उन परिस्थितियों के अंदर जिए हैं, तो अपन सबको वो दिन भी याद रखने हैं, उन दिनों को नहीं भूलना है जिन विकट परिस्थितियों में अपने पूर्वजों ने संघर्ष करके अपन को इस मुकाम तक पहुंचाया है। और शिक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे राजनीतिक के क्षेत्र में हो, चाहे सामाजिक क्षेत्र के अंदर हो, जो हमारे पूर्वज मार्गदर्शक रहे हैं उनका अनुभव लेकर, उनकी प्रेरणा लेकर अपने समाज को आगे तक बढ़ाना है। बाकी समय की अभाव है, आपने कुछ लिमिट दी है। मैं एक चीज अंतिम में यही कहूँगा कि आज हमारे समाज के कुछ युवा जो नशे की लत में पड़कर, नशे के कारोबार में लिप्त होकर एक अलग पहचान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको हम सबकी जवाबदारी बनती है कि उनको समाज की मुख्य धारा के अंदर लाएं, नशे पत्ते से दूर रहें। और जो शिक्षा के क्षेत्र में या चूरू, सीकर और झुंझुनू से जो अच्छी शुरुआत की, मैं बाड़मेर से आता हूं और जब मैं स्कूल जाता था या उससे पहले बाड़मेर जिले को वैसे पिछड़ा जिला मानते थे और काले पानी की सजा के रूप में यहाँ कोई बदमाशी करता था तो राजनीतिक ऐंठ निकालने के लिए उसको बाड़मेर भेजते थे। लेकिन चूरू और सीकर के झुंझुनू के जो यहाँ से टीचर बाड़मेर आए, बाड़मेर के युवाओं को नई दिशा दी, शिक्षा के क्षेत्र में जागरूक किया और आज बाड़मेर भी चूरू और सीकर के बराबर आईएएस भी दे रहा है, इंजीनियर भी दे रहा है, डॉक्टर भी दे रहा है। तो ऐसा मार्गदर्शन हमेशा हमेशा आपका हमें पूरे प्रदेश को मिलता रहे, ताकि हम शिक्षित होकर ही आगे बढ़ सकें। और उसके साथ साथ जो कृषि की बात कर रहे हैं, मैं इतना ही कहना चाहूँगा, आज चाहे आप प्रोफेशनल बिजनेस में हो, चाहे बड़ी नौकरी के अंदर हो, चाहे राजनीति के अंदर हो, पर जो अपना मूल काम है खेती, उससे उसको छोड़ना नहीं है। खेती वैसे नुकसान का काम है, ये मानते हुए भी सौ नुकसान होता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अपनी फसल और नस्ल को कभी बर्बाद नहीं होने देना है। नस्ल को सुधारने के लिए शिक्षा और फसल जो अन्नदाता है उन अन्न को पैदा करने के लिए कितना ही हमने को नुकसान हो जाए तो पूर्वज जिन परिस्थितियों से निकले हैं तो उन परिस्थितियों को अपने को भूलना नहीं है, अपने खेत से भी लगाव रखना है। और आधुनिक जो आज के ज़माने की जो ज़रूरतें हैं और आगे आने वाले समय में क्या ज़रूरतें रहेगी, उस हिसाब से, उस प्लानिंग से अपने सबको मिलकर आगे बढ़ना है। चाहे आपको बिजनेस के अंदर हो, चाहे राजनीति के अंदर हो, कभी असफलताएं आए, ठोकरें खाएं, पढ़ें, उठें और फिर तेजी से आगे बढ़ें। जब अपन आगे बढ़ते हैं, एक रास्ता क्रॉस होता है तो आगे दो तीन रास्ते नए मिलते हैं। तो कभी आप असफलता से हताश नहीं हुए, निराश नहीं हुए। एक बिजनेस आपका फेल होता है तो अलग से दोबारा चिंतन करें, मंथन करें कि मैं किस वजह से फेल हुआ हूं, दुगनी तैयारी के साथ में आगे बढ़ें। और जिस जिस सेक्टर से आप जुड़े हुए हैं उन सभी क्षेत्रों के अंदर आप सबकी जवाबदारी बनती है, हम सबकी जवाबदारी बनती है कि उस क्षेत्र के अंदर नए लोगों को अपने साथ में लाएं और आगे बढ़ाएं। आप बड़ी संख्या में यहाँ पधारे, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः सभी आयोजकों का धन्यवाद और समाज नेतागणों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। सहजता और विनम्रता के पर्याय सम्माननीय उमेदा राम जी ने कहा कि फसल और नस्ल की चिंता हमें करनी है और यही इस कार्यक्रम का उद्देश्य भी था। आइए अब अंतिम उद्बोधन के रूप में मातृशक्ति के साथ समापन की ओर बढ़ना चाहेंगे। और मैं अक्सर ये कहता हूं कि नारी नर पर कल भी भारी थी, नारी नर पर आज भी भारी है, और नर नारी का कल भी आभारी था, नर नारी का आज भी आभारी है। मकराना की प्रधान विधायक प्रत्याशी रही बहन सुमिता जी भींचर को आमंत्रण देना चाहूंगा, पधारे और अपनी बात हमारे बीच रखें। आप कर्माबाई जाट विकास संस्थान नागौर की जिलाध्यक्ष भी हैं, प्रधान हैं, विधायक प्रत्याशी रही हैं, भविष्य में विधायक भी बन ही जाएंगे।
राम राम सा, जय माँ कर्माबाई, जय वीर तेजाजी महाराज की। सम्मानित मंच के साथ में हमारे साथ पधारोड़ा आज का ये प्रोग्राम की शोभा बढ़ावाला हमारा युवा भाई, माताओं बहना, पिता तुल्य बुजुर्गा और आपने अलग अलग पार्टी का सब नेतागण, महाराज जी के चरणों में नमन। साथ में आज को आप संवाद कार्यक्रम आयोजित करवाला जका कमेटी वीर तेजा सेना इके मायने जका लोग काम कर रहे हैं बे राष्ट्रीय सेवा के साथ में छुट्टी ले रो प्रोग्राम करियो भी वास्ते मैं आपको बहुत बहुत आभार प्रकट करूं। जाट समाज आपने देखा जरे पूरा राजस्थान के मायने टू परसेंट पूरो जाट समाज है। जाट समाज के मायने हम ट्वेंटी परसेंट तो जाट समाज के मायने जी तरीका को आपा आज एकटा हूर आपा एक मंच पर बैठे हाँ भी तरीका आपा और आगे बैठ चिंतन मनन करा तो और ऊंचाई पर पहुंच सका। लेकिन आपा के मायने जी कमियां है बाने आपा ने खुद ने सोचनी पड़ी। जत्ते बदलाव आपा दूसरा पर सोचा जत्ते नहीं वेलो बदलाव की जकी सोचबा की शक्ति है बा खुद पर इम्प्लीमेंट करा। जी तरीका हूँ मैं नारी शक्ति के रूप के के सामने आई हूँ तो मैं एक जाट समाज हूँ बिलोंग करूँ और मैं भी एक पढ़ी लिखी समझो आप तो पढ़ी लिखी मारी जीवन की घनी बहना है जो कि समाज के मायने है, लेकिन वे हाल भी घूंघट प्रथा में रह रही है। कुछ एक मारी बहना है जो कि नौकरी लाग्योड़ी है, टीचर है, तो बे टीचर स्कूल जावे जते तो सलवार सूट में जावे, पाचे घर आर बे घूंघट पर्दा चला लेवे। तो ई चीज़ को जो को काम है वो एक तो मैं मंच पर आसीन मारा समाज का बड़ा नेता हूँ वो निवेदन करूँ कि समाज में आज हमारा युवा भाई सब आयोड़ा है और समाज का प्रतिष्ठित लोग भी आयोड़ा है, तो एक तो सुधार आपने छोटो सो घूंघट पर्दाड़ो करनो है। दूसरो आज ही संवाद कार्यक्रम के मायने मातृ शक्ति की थोड़ी कम क्वांटिटी है। अब की बार नेक्स्ट टाइम आप जब भी हो यान को संवाद करेला एक लाइन तो पूरी महिला शक्ति की वेली। ई चीज को मैं आप लोगों ने निवेदन करूं कि मैं मकराना विधानसभा क्षेत्र जो चुनाव लड़ी तो सब जना कही छोरी मत हिम्मत कटू आएगी, लेकिन आ हिम्मत कटू मिली, आ हिम्मत मिली अपना समाज हूँ, आ हिम्मत मिली मन मारा परिवार हूँ। ई परिवार के मायने जे तू आपने बेटी ने आगे बढ़वा की हिम्मत मिल जावे पचोर काई चाहिए। तो ई वास्ते वो निवेदन करूं कि महिलावां ने भी आगे लानी चाहिए। और जी तरीका हूँ मैं, मैं बात करूं मारी कर्माबाई जाट महिला संस्था की, माँ की संस्थापक है अलका चौधरी जी, जका थोड़ा सा स्वस्थ की वजह अटे आ कौन पाया है, लेकिन मारी बड़ी दीदी के रूप में बे माँ महिला जो हमारे साथ टीम पधारोड़ी है। कर्माबाई जाट महिला संस्था एक यान की एकमात्र रस मतलब एकमात्र ही संस्था है जो कि जाट लगावे। और आपने समाज का एक नेता हाँ जका मन क्यों कि संस्था के नाम के आगे थे जाट नहीं लगाओ ना तो रोजिन था के चंदो आवे, लेकिन मैं क्यों नहीं जाट है तो जाट ही लगावा। और वही एक असली जाटनी को काम है।
इस संस्था ने बना बड़ा जद एक बीकानेर की जाटनी आगे हो सके तो ये मकराना खीर और जयपुर की, चूरू की, सीकर की क्यों जाटनियां क्यों कोनी आगे आवे, ये सब आगे आसी। और एक संस्था को नाम दियो जो कि आज बिल्कुल रजिस्टर्ड संस्था है। और इस संस्था के मायने में सब महिलावां जुड़ और खुद को स्वयं को डेवलपमेंट के साथ साथ माँ के हर समाज की महिलाओं वास्ते एक चिड़ियों लेर और एक चुगा को जो को व्यवस्था को भगवान को रूप है बिने मैं आगे लाबा की कोशिश करी। हाँ, एक मैं अटे मारे समाज सब बड़ा भाई लोग आयोड़ा है, मारो एक निवेदन रेसी सर, थोड़ा गौर फरमाओ। एक आपने समाज में चाले आटो साटो, ई आटा साटा के मायने प्रधान बनिया ने 2020 में प्रधान बनी, जद मार्किन ग्रामीण क्षेत्र हूँ छोटी छोटी 20-25 साल की जिकी बच्चियां ही बाका फोन आबा लग गया कि मैडम ओ आटो साटो कहीं चाल गयो कि माँ की जिंदगी खराब कर दी। आप सबने मालूम है आप ये चीज़ के मायने इम्प्लीमेंट करवा की बहुत ज़्यादा जरूरत है। एक घर के मायने आटा साटो हुए, 2-3 घर बर्बाद हुए। ई वास्ते हमारा समाज का मौजूद लोगों को निवेदन है कि आटा साटा की कुप्रथा ने बंद करो। आज हमारे समाज के मायने कोई छोरिया की कमी नहीं है, कोई छोरा की कमी नहीं है, लेकिन सबने इस चीज़ ने सोचबा की जरूरत है कि आटा साटा को काम बंद करा। आज आज सब जना राष्ट्रीय तेजा संवाद के मायने सम्मिलित हुआ, दो तीन बातें आप समाज की करी और इस समाज की बातें ने आप इम्प्लीमेंट करा और खुद सुधार लेवा। एक बात जकी नशा पत्ता की आई, बहुत ही अच्छी बात है कि हमारा सब युवा भाई लोग भी अटे बैठे हैं, नशा पत्ता ने आप कम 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 कर सका, कद कम कर सका जब आप गार्जियन बनर आपका बच्चा ने संभाला, भी की देख देख रेख करा, निगरानी में रखा। आप लोगों ने मुझे बोलने का <coughs> मौका दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद। अभी ट्रेनिंग फेज से गुजर रही हैं, इसलिए समय के साथ तैयारी हो जाएगी विधानसभा तक पहुंचते पहुंचते। आइए बिना विलंब के सबसे पहले पांच छह हमारे जो अभी आरएस बने हैं भाई, उनका सम्मान होना है, कुछ भामाशाह है उनका सम्मान होना है, सम्मानित मंच का मेमेंटो देकर के सम्मान होना है और उसी के साथ कार्यक्रम का समापन करेंगे। तो मैं सम्माननीय स्वामी जी से, डोटासरा जी से, खरा जी से, सभी विधायकगणों से आग्रह करना चाहूँगा, प्लीज आप आएँ। और तेजा सेना की जो प्रदेश की टीम है, मैं नाम एक साथ सबके बोल रहा हूं, वो आकर के इधर खड़े हो जाएं और दो दो तीन तीन साथी मंच पर इसको ज्वाइन करते जाएं।
बाड़मेर से भाई चेतन चौधरी, बाड़मेर से भाई चेतन चौधरी, भेराराम बेनीवाल, सुनील चौधरी, नागौर से सहदेव ठोलिया, भेराराम बेड़ा, जोधपुर से महादेव जी खदाव, झुंझुनू से सुनील पुनिया, दर्शन थोरी, मुकेश मुंड, चूरू से बेकाराम सरपंच जी, जगदीश जी सरपंच, बीकानेर से मुकेश जी गोदारा, अलवर से परमजीत जी चौधरी, अजमेर से संदीप चौधरी, प्रतापगढ़ से दिनेश जाट, ये सारे साथी मंच के दाईं ओर आके खड़े हो जाएंगे और दो दो साथी आकर के ज्वाइन करेंगे। प्रतापगढ़ से दिनेश जाट, जैसलमेर से चेतनाम साहू, जयपुर से अनिल निठारवाल, सीकर से रामस्वरूप जाखड़, अनीस सेवदा, अभिषेक रोलानिया, राकेश भोजासर, मनोज कोड़ी, विजय सिंह गजराज, रोहित जाखड़, महेंद्र कोड़ी, अशोक गोदारा, आप सभी साथी आ जाएं। और अब मैं आमंत्रण देना चाहूंगा, हाल ही में घोषित आरएस के परिणाम में बाजी मारने वाले आरएस भाई मोहन जी चौधरी पधारें और अपना सम्मान स्वीकार करें। आपके बाद भाई रामकरण जी बिजानिया पधारें, आप हाल ही में आरएस बने हैं। भाई रजत जी चौरान पधारें, मेमेंटो पर नाम चेक कर लें, फोटो चेक कर लें। आरपीएस बने भाई अंकित जी कोड़ी पधारें, नेमाराम जी रॉयल पधारें और भाई अरुण जी चौधरी पधारें। आप सभी का पूरे वीर तेजा सेना राजस्थान की ओर से बहुत बहुत स्वागत, सम्मान, अभिनंदन। प्रदेश की जो टीम के साथी वो दो दो तीन तीन जने आकर के ज्वाइन करते जाएं। भाई रामकरण जी बिजानिया इस समय मंच पर हैं, पधारें और अपना सम्मान स्वीकार करें।
जिसका नाम निवेदन कर रहे हैं, कोई बात नहीं, आगे पीछे हो जाता। व्यवस्थित रूप से सम्मान है, अभिनंदन है, समाज की एक प्रतिबद्धता।
भाई कार्यकर्ता ध्यान रखें, पीठ देके खड़े नहीं रहे मंच के, पीठ देके खड़े नहीं रहे। अब भाई अंकित जी कोड़ी पधारें, भाई अंकित जी कोड़ी, अंकित जी कोड़ी पधारें। हाल ही में आप आरएस बने हैं, समाज का भविष्य में आप मार्गदर्शन करने वाले साबित होंगे। प्रदेश की टीम के साथ ही जुड़ते जाएं।
हे मेरी जमी अफसोस नहीं, जो तेरे लिए सौ दर्द सहे,
अब भाई अमन जी चौधरी पधारें, भाई अमन जी चौधरी।
अमन जी पहले विंग कमांडर भी रह चुके और
महफूज रहे तेरी आंख सदा।
महका करता है जीवन में यह चंदन होता है और बिरले वो होते हैं जिनका अभिनंदन होता है।
अभी आरएस भी हुए।
समाज के उन, समाज की उन बिरली प्रतिभाओं का सम्मान जिन्होंने अपने श्रम की स्याही से, अपने परिश्रम की कलम से सफलता के आकाश पर सुंदर हस्ताक्षर किए हैं।
मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू।
भाई नेवाराम जी चौधरी पधारें, आप हाल ही में आरएस बने हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत और सम्मान।
नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब सभी कार्यकर्ताओं से निवेदन है, आप स्थान ग्रहण करें, सभी कार्यकर्ता स्थान ग्रहण करें, थोड़ा मंच पर आने की जगह छोड़ें। जो कार्यकर्ता एक बार आ गए वो जाकर के बैठे। और आइए अब समाज के उन भामाशाहों का सम्मान हम करना चाहेंगे जो हर समय खुद के परिवार के बारे में, खुद के पेट के बारे में तो हर आदमी सोचता है, लेकिन समाज के बारे में जो सोचता है उसका सम्मान जरूरी है। सबसे पहले आमंत्रण देना चाहूंगा प्रिंस एजुकेशन हब सीकर के डायरेक्टर श्री जोगेंद्र जी सुंडा को पधारें और सम्मान स्वीकार करें। आपके बाद गुरुकृपा करियर इंस्टीट्यूट के Shri Pradeep ji Budania, matrix career institute के भाई वीरेंद्र जी ढाका, केशवानंद शिक्षण संस्थान के डायरेक्टर भाई रामनिवास जी ढाका, शेखावाटी एजुकेशन ग्रुप लोसल के director B L Ranwa sir, CLC के निदेशक श्रवण जी चौधरी, नवजीवन शिक्षण संस्थान के director Shankar ji Bagadia, daffodils world school के डायरेक्टर संजीव जी कुलहरी। कार्यकर्ता ध्यान रखें, अतिथियों के सामने नहीं आए, और जो एक बार आ गए हैं सम्मान में वो कार्यकर्ता जाकर के बैठे। यूरो इंटरनेशनल के भाई शिवराम जी चौधरी, ब्राइट स्कूल के सुभाष जी नेहरा, सुभाष शिक्षण संस्थान सेवद बड़ी के गंगाधर जी बधाला, श्री प्रहलाद जी कुलेरी, श्री राजेंद्र जी बिजानिया, श्री महेंद्र जी जाखड़, श्री राजेंद्र जी धीजपुरा पधारे भी सब। दातारामगढ़ की बहुत मजबूत आवाज आप हैं, समाज के बारे में बहुत सोचते हैं। श्री प्रहलाद जी गढ़वाल, श्री रामदेव जी मंडावरा सरपंच, श्री शीशराम जी बैरास, श्री रामेश्वर लाल जी रणवा भारतीय education group, Shri Surendra ji Bhaskar Kalam academy, Shri Sher Singh ji Sunda, Shri Mahipal ji Prayas coaching, Shri Sandeep ji Meel Lalasi, Shri Radheram ji Godara, Shri Surendra ji Saharan Allen career institute Sikar, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बड़ा योगदान है। और अब उन साथियों का सम्मान जिन्होंने इस कार्यक्रम की आवाज को अखबार के माध्यम से पूरे जनपद तक पहुंचाया, मैं आमंत्रण देना चाहूंगा विनायक हॉस्पिटल के डायरेक्टर श्री रामधन जी चौधरी और श्री रिचपाल जी फौजी को आप पधारें और सम्मान स्वीकार करें। सीकर डेंटल हॉस्पिटल के Shri doctor Mahendra ji Dulad, Lakshmi cloth store खूड़ के श्री गोगराज जी बिजारणिया, Sikar MS doctor Mahendra ji Khichar, doctor Rajiv ji Dhaka और डॉक्टर पेमाराम जी खीचड़। डॉक्टरों की ये त्रिवेणी जो हर समय समाज के बारे में सोचती है, तीनों की मित्रता एक मिसाल अपने आप में है और मैं भी इन वाली मंडली में ही शामिल हूं। खर्चा करवा दिया कल बढ़िया वाला। Doctor Rajiv ji Dhaka, doctor Mahendra ji Khichar, doctor Pemaram ji Khichar. Team operation Teja की सांगलिया टीम, गणेश जी भामू, जितेंद्र जी। टीम ऑपरेशन तेजा सांगलिया के जो साथी हैं जिनकी कल के विज्ञापन में सहभागिता थी, वो साथी पधारें। जो कार्यकर्ता एक बार फोटोज में आगे हैं, निवेदन रहेगा आप स्थान ग्रहण करें। और अब मंच पर आमंत्रण देना चाहूंगा जयपुर के बड़े बिल्डर्स में से शामिल स्काईलाइन बिल्डर्स के डायरेक्टर, मेरे बचपन के साथी, मित्र, सखा, भाई, कुछ भी कह लें, शंकर जी सेसमा, एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें। कल का शेखावाटी भास्कर आपके नाम था। आप ही के साथ रिवाइव हॉलीडेज के डायरेक्टर, सभी को देश और विदेश में घुमाने का जिम्मा जिनके कंधों पर है, भाई सुमेर जी चौधरी। आप ही के साथ आमंत्रित है श्री बालाजी एजुकेशन ग्रुप डीडवाना के डायरेक्टर, मेरे बचपन के सहपाठी मित्र भाई सुरेंद्र जी नेहरा, पधारें और सम्मान स्वीकार करें।
आए टीम ऑपरेशन तेजा सांगलिया।
वंदे मातरम।
महज 10 मिनट का कार्यक्रम और है, एक सुंदर प्रस्तुति के साथ। जी
वंदे मातरम।
टीम ऑपरेशन तेजा सांगलिया का सम्मान इस समय मंच पर हो रहा है और अब सभी कार्यकर्ताओं से निवेदन रहेगा, आप नीचे जाकर के स्थान ग्रहण करने का कष्ट करें। सभी कार्यकर्ता अब स्थान ग्रहण करें, सम्मान हो चुका है। सभी कार्यकर्ताओं से निवेदन रहेगा, प्लीज नीचे बैठें। Thank you. सभी साथी नीचे जाकर के स्थान ग्रहण करें, सभी का सम्मान हो चुका है। सभी साथियों से निवेदन, प्लीज आप आकर के बैठें। आप नीचे सब कुछ करवा देंगे, आप बैठें प्लीज, अव्यवस्था नहीं करें। सारे साथी नीचे बैठें। और अब वक्त है समाज के उन कोहिनूरों के सम्मान का, जो देश की सबसे बड़ी पंचायत संसद में हमारा प्रतिनिधित्व करते हैं, राजस्थान की विधानसभा में हमारा प्रतिनिधित्व करते हैं। तो आपका सम्मान, उसके बाद प्रकाश दास जी महाराज का एक भजन और उसी के साथ समापन।
आइए मैं तीन लोगों से निवेदन करूंगा, भाई श्री राम जी विजारणिया, सचिन जी पिलानिया और अवतार जी मोड़, सम्मान्य हमारे अतिथियों को मोमेंटो भेंट करें। सबसे पहले प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और लक्ष्मणगढ़ से विधायक, पूर्व शिक्षा मंत्री और आज के सुपर हीरो आदरणीय श्री गोविंद सिंह जी डोटासरा साहब, लगातार चौथी बार विधायक, किसान और जवान की हमेशा बुलंद आवाज के धनी सम्माननीय गोविंद सिंह जी डोटासरा साहब का रामचंद्र जी सुंडा साहब। और आइए वंदन अभिनंदन, ये समर्पण सम्माननीय श्री गोविंद सिंह डोटासरा को समर्पित है। अगली कड़ी में सम्मान पत्र भेंट करेंगे वीर तेजा सेना की ओर से सीकर से सांसद और वैदिक आश्रम पिपलाली के अध्यक्ष श्रद्धेय स्वामी सुमेधानंद जी सरस्वती को कि वेद की ऋचाएं, पंचतंत्र की कथाएं, वेद उपनिषद पुराण और कहीं मिलते हैं, वीर तेजा जैसा गान और उनकी सत्यवादिता हम सबके बीच में है। श्रद्धेय स्वामी सुमेधानंद जी। हमारे आज के समारोह के खास मेहमान, देसी से लेकर आधुनिकता का समावेश श्रद्धेय श्री झाबर सिंह जी खर्रा साहब, माननीय मंत्री राजस्थान सरकार, सम्माननीय श्री झाबर सिंह जी खर्रा साहब पधारे और वीर तेजा सेना की तरफ से उन्हें ये सम्मान प्रदान करें। सम्माननीय श्री खर्रा साहब किसान अन्नदाताओं के मान और सम्मान के लिए खरी खरी कहने वाले और निश्चित रूप से पाखंड से दूर वास्तविकता में जीने वाले सम्माननीय खर्रा साहब, आज के कार्यक्रम के बहुत ही महत्वपूर्ण मेहमान और बुलंद आवाज से जिन्होंने समाज की सच्चाई को हम सबके बीच में रखा, आदरणीय श्री मुकेश जी भाकर, माननीय विधायक लाडनू, जो प्रोटोकॉल के हिसाब से सबसे ज्यादा रुतबे के साथ हम सबके बीच में है और अपनी बुलंद आवाज यूनिवर्सिटी में हमारे छात्र साथी रहे, विश्वविद्यालय से लेके राजस्थान की विधानसभा तक जिनकी बुलंद आवाज को बड़े गौर करके सुना जाता है। हमारे बीच वरिष्ठ नेता सम्माननीय अच्छा डॉक्टर विकास जी चौधरी, विधायक किशनगढ़, जिन्होंने ये साबित कर दिया कि ये दरिया तेरा रत्ती भर भी एहसान नहीं है हम पर, हमने जब भी पानी पिया है इस धरती का सीना चीर कर पिया है। और ऐसे बुलंद हौसलों के धनी डॉक्टर विकास चौधरी जो एमडीएस यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट रहे और पहली बार विधानसभा में अपनी दमदार उपस्थिति दर्ज करवा रहे हैं। सम्मान्य श्री पूसाराम जी गोदारा, माननीय विधायक रतनगढ़, कई सारे संघर्ष के बाद विधानसभा की दहलीज पर पहुंचे सम्माननीय पूसाराम जी गोदारा साहब का अभिनंदन और स्वागत। हमारे बीच में है श्री सुभाष जी मेल, विधायक खंडेला विधानसभा, महिला सशक्तिकरण की पर्याय नोखा बीकानेर से माननीय विधायक श्रीमती सुशीला रामेश्वर जी डूडी, जिनका किसान कौम के प्रति समर्पण, जन सेवा का भाव और आज समाज के इतने बड़े मंच पर एक साक्षर महिला विधायक के तौर पर जिस तरीके से समझदारी, ईमानदारी, जिम्मेदारी, बहादुरी के साथ जिन्होंने वक्तव्य दिया, आदरणीय श्रीमती सुशीला रामेश्वर जी डूडी को ये सम्मान प्रतीक भेंट और बाकी लोगों को सम्मान पत्र जी।
बाकी का विधायक सम्मान विधायक बनने के बाद करेंगे ना, आज सांसदों और विधायकों का ही था तो थोड़ा जोर लगाना जी। और अब इसका प्रकाश दास जी महाराज का एक भजन, एक कर्माबाई का, एक धना भगत का, मैं चाहूंगा कि एक बार जोरदार तालियों के साथ आमंत्रण दें। और उसके बाद में ऑडिटोरियम से बाहर निकलते ही बाईं ओर भोजन की व्यवस्था है, आप सभी भोजन करके प्रस्थान करें। तेजाजी महाराज का एक एक मेमेंटो आपको गेट पर बाहर निकलेंगे उस समय मिलेगा, कार्यकर्ता ध्यान दें।
ये थाली भर कर लाई खींचड़ो, अरे ऊपर घी की बाट की। ए जीमो मारा श्याम धणी जी मावे बेटी जाट की। जीमो मारा श्याम धणी जी मावे बेटी जाट के। एक बार हाथ उठा के तेजाजी महाराज की। ओ बापो मारो गांव गयो छे, ना जाने कद आवेलो। बाबो मारो गांव गयो छे, ना जाने कद आवेलो। बाबा के भरोसे संवरा भूको ही रे जावेलो। बाबा के भरोसे संवरा भूको ही रे जा। अरे आज जिमाऊं थने खींचड़ो, अरे आज जिमाऊं थने खींचड़ो, काल राबड़ी गाट की। जिमो मारा श्याम धणी जिमावे बेटी जाट के। ए सांवरिया सेठ, ए दादू राम। अच्छा, एक प्रस्ताव लेना बाकी है, इसलिए आप सभी उस प्रस्ताव का भी इंतजार करें। प्रस्ताव लिया जा रहा है। ओ बार बार मैं मंदिर जाती, बार बार पट खोलती, कैया कोनी जी मो मोवन कड़वी कड़वी बोल। अरे थे जी मो जद में बीजे मो, थे जी मो जद में बीजी मो, मानू नाई लाठ की। जीमो मारा श्याम धणी जिमावे बेटी जाट की।
हेलो हेलो, ये कार्यकर्ताओं से निवेदन, आप मंच खाली करें। महाराज श्री इतना सुंदर गा रहे हैं, उसके बाद में प्रस्ताव लिया जाएगा। श्री रामचंद्र जी सुंडा प्रस्ताव को पढ़ेंगे, उसके बाद में धन्यवाद उद्बोधन होगा। आप सभी से निवेदन है, प्लीज मंच खाली करें।
ओ, ओ, ये देश है वीर जवानों का, अलबेलों का, मस्तानों का, मेरे देश की यारो, मेरे देश की यारो क्या कहना। ये चौड़ी छाती वीरों की, ये भोली सकले हीरो की, या गाते रांझे, या गाते रांझे मस्ती मस्ती है देखो बस्ती में। ओ, ओ, पढ़ दो भूल गई सावरिया, पढ़ दो फेर लगायो है, धाबड़िया की ओट बैठ कर श्याम खींचड़ो खायो। अरे भक्ति हो तो कर्मा जैसे, हाँ, भक्ति हो तो कर्मा जैसी, सावरियो घर आयो है। सोहन लाल लोहागर प्रभु को हरस हरस गुण गायो। ओ साचो प्रेम प्रभु में हो।